नमस्कार दोस्तों, सुप्रभातम, गुड मॉर्निंग। <laughs> भावी पीढ़ी के सुकरात और प्लेटो और अरस्तु जैसे गुरुजी को सादर प्रणाम। दोस्तों देखिए, सुबह सुबह का टाइम है, इतनी ज़्यादा पंपिंग मत कीजिए, दिक्कत हो जाएगी मेरे साथ, आपके तो कुछ नहीं बिगड़ेगा। आपके ये दो चार शब्द है ना, जान ले लेते हैं किसी की, ऐसे खतरनाक दो शब्द है। तो खैर, आपका बड़पन की आप ना सुबह जल्दी उठे। युवा पीढ़ी के लिए आज सबसे बड़ी जो अचीवमेंट का काम होता है वो है सुबह जल्दी उठना, क्योंकि पाश्चात्य प्रभाव में हम दो तीन बजे तक सोते हैं, फिर लेट तक उठते हैं। तो आप वो महान भारतीय हैं, राष्ट्रवादी भारतीय हैं जो इतनी जल्दी उठ गए हैं, वो हैं भारत माता के सच्चे सपूत। तो इन सपूतों को मेरा नमन, सत सत नमन, नमन भी नहीं, सत सत नमन। तो भाइयों और बहनों, डरने की आवश्यकता नहीं है, ये इतने खतरनाक शब्द भी नहीं है, हर बार खतरनाक नहीं होता ये। ये जिस व्यक्ति के मुंह से बोले जाते हैं उससे प्रभाव पड़ा है कि बोलता कौन है, कि विवेकानंद ने बोले हैं या मोदी जी ने बोले हैं या मैंने बोले हैं। <laughs> आज सुबह सुबह आनंद आ गया, आप सारे खूब सारे आए हैं सुनने के लिए। खैर, मुद्दे पे आते हैं और मैं आपसे चर्चा करूंगा पाश्चात्य राजनीतिक विचारक, प्रमुख पाश्चात्य राजनीतिक विचारक। कल जो एक ऑनलाइन क्लास डली विभिन्न विचारकों की, जो quick रिवीजन हुआ, उसमें आपका खूब रिस्पॉन्स आया। मुझे उम्मीद थी उससे बीस गुना ज़्यादा आया, तो इसने मुझे प्रेरित किया। आपके खूब सारे सुझाव आए। मैंने कोशिश ये की है कि उन सुझावों के अकॉर्डिंग क्या सुधार किया जा सकता है, ये भी मैंने प्रयास किया है। मैं एक आपसे थोड़ी सी ये माफ़ी मांगूंगा कि मुझे ऐसे हाथ हिला हिला के और ऐसे बनावटी सा माहौल बनाना नहीं आता, उसके लिए तो आप मुझे माफ़ करें। थोड़ा सा एक जो मेरे पढ़ाने की शैली है उसमें एक छोटा सा परिवर्तन मेरे अंदर ज़रूर आ गया है, वो ये कि आपको चूंकि रिवीजन quick करवाना पड़ता है तो मैं बहुत सारे बधेश और लोकल उदाहरण नहीं दे पाता आपको। तो आपके चेहरे के ऊपर हो सकता है मुस्कान इस quick रिवीजन के दौरान थोड़ी सी गायब रहे, आपको थोड़ा सा सीरियस होना पड़ेगा, वरना ये है कि मुद्दा अगर बढ़ गया और चुटकुले शुरू हो गए तो बातें शुरू हो गई तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगी, कंप्लीट नहीं होंगे। <laughs> तो आपके ये भी कईयों के सुझाव आए कि कक्षा है ना इतनी मज़ेदार नहीं हो रही जितनी पहले हुआ करती थी। देखिए पहले खूब टाइम हुआ करता था समझाने के लिए, खूब सारे मुद्दे हुआ करते थे और मुद्दा टाइम का था। अब चूँकि आपके पास एग्जाम है सत्रह को, आपको quick रिवीजन कराना है तो उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं। अपन खूब सारी बातें हो गई, आप सारे खूब सारे मुझसे जुड़ गए हैं, तो मुद्दे की शुरुआत करते हैं। और प्रमुख पाश्चात्य विचारकों में मैं आपको आज जॉन लॉक से शुरुआत करवाता हूँ। जॉन लॉक से शुरुआत कराऊं उससे पहले मैं आपसे एक मिनट आपका कीमती समय और लूंगा, वो इस मुद्दे के ऊपर कि जैसे आज मैंने एक सुधार तो ये किया, आप सबका जो सुझाव आया उसके बाद देखिए आप जब सुझाव देंगे ना उसी से मुझे सीखने को मिलेगा। <clears throat> मैं आपको सिखाता तो कम हूँ और आपसे सीखता ज़्यादा हूँ। और देखिए आप भी जिंदगी में यही फलसफा अपनाइए कि आप हमेशा ही विद्यार्थी बने रहें। सीखने सिखाने का ये दौर ता जिंदगी चला रहता है। आप अधिकांश मुझे पता है इस बार इतने कम कंपटीशन में और आपके हार्ड जो प्रयास किए हैं आपने, आपने मेहनत की, कठोर परिश्रम किया है, उसका परिणाम ये निकलेगा आप में अधिकांश है वो शिक्षक बन जाएंगे इस बार, आप देखेंगे। तो शिक्षक बनने का ये तात्पर्य नहीं कि आप अच्छे पहले विद्यार्थी बने रहना, जितने आप ज़्यादा अच्छे विद्यार्थी बने रहेंगे ता जिंदगी आप शिक्षक भी उतने ही अच्छे होंगे। तो मैं ये कह रहा था कि आपने मुझे खूब सारे सुझाव दिए और उन सुझावों का आज मैं कुछ अंश है वो आज मैं कुछ कर पाया हूँ, लेकिन संपूर्ण सुधार तो कभी भी लागू नहीं हो पाते, सुझाव लागू नहीं हो पाते। एक मेरी छोटी बहन है, उन्होंने भी मुझे सुझाव दिया है कि आप क्वेश्चंस भी करवाएं। तो मैं आपको ना एक जैसी टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा मैं आपको उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण कुछ चार पांच क्वेश्चन भी करवाऊंगा। साथ में मैं कोशिश करूंगा कि कथन कारण वाले कुछ क्वेश्चन हैं वो आपको उदाहरण से समझा पाऊं। एक दिन मैं फिर पूरा दस पंद्रह मिनट कथन कारण वाले क्वेश्चन के ऊपर और लूंगा। दूसरा कि ये जो जैसे ये पीपीटी, इनको पीपीटीज बोलते हैं, ये पीपीटी जब कंप्लीट हो जाएगी तो हम आपको इनकी पीडीएफ उपलब्ध करवा देंगे। अब ये पीडीएफ उपलब्ध कहाँ होती है मैं आपको बता दूं, ये दो जगह है। एक तो kalam academy के नाम से आप सर्च करेंगे तो kalam academy sikar का खुद का एक टेलीग्राम चैनल है, तो आप वहां से इसको ले सकते हैं। दूसरा आप एक मेरा खुद का टेलीग्राम चैनल है political science with doctor Beniwal, तो पॉलिटिकल पूरा लिखना है, साइंस है उसको डॉट लगाना है। इस टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। आपके अधिकांश के पास kalam academy का है, अगर नहीं है तो आप kalam academy का टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लें। kalam academy sikar के नाम से आप जैसे या kalam academy लगाएंगे तो आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएंगे। उसके ऊपर ये जितनी आज पीपीटी होगी इन सब की आपको पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। तो आप ये काम करें एक। तो मैंने कुछ सुधार किए हैं, आप जैसे जैसे आपके सुझाव आते जाएंगे मैं सुधार करता जाऊंगा। तो आज जॉन लॉक से शुरुआत करते हैं। समझौतावादी विचारकों में जॉन लॉक बड़ा महत्वपूर्ण विचारक है। समझौतावादी विचारक वो हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट वाले विचारक वो हैं जो ये कहते हैं कि जो राज्य का निर्माण है वो न तो स्वाभाविक रूप से हुआ है, प्राकृतिक रूप से हुआ है, जैसे कि यूनानी विचारक मानते थे सेक्रोट्स यानी सुकरात, प्लेटो और अरस्तु। न ही वो देवीय सत्ता से पैदा हुआ है, कोई ईश्वरीय सत्ता भी नहीं है जो देवताओं ने पैदा किया हो राज्य को या राजा को, जैसे मध्यकालीन विचारक मानते थे। इन दोनों धाराओं के विपरीत ये जो सामाजिक समझौतावादी है वो ये कहते हैं कि राज्य की उत्पत्ति है वो कृत्रिम है, राज्य एक यांत्रिक संस्था है, यंत्र की तरह इसको पैदा किया गया है। मनुष्य ने अपने फायदे के लिए कृत्रिम संस्था पैदा की, एक समुदाय पैदा किया जिसका नाम राज्य है। और ये बना कैसे? ये बना है सामाजिक समझौते से। हालांकि बाद में ये भी सामाजिक समझौते वाला है, ये फलसफा भी चला गया, ये कंसेप्ट भी चला गया और एक नया कंसेप्ट आया जिसको सब स्वीकार करते हैं कि राज्य इन सब का तीनों का परिणाम नहीं है, न ये प्राकृतिक है, स्वाभाविक है मतलब, न ही ये देवी उत्पत्ति है और न ही ये एक कृत्रिम इकाई है, बल्कि राज्य विकासात्मक है, ये विकास का परिणाम है। धीरे धीरे विभिन्न समुदायों के विकास होते होते विभिन्न चीजों के मिलते मिलते और राज्य का निर्माण हुआ है। तो हम तीन समझौतावादी करते हैं जो कहते हैं कि राज्य सामाजिक समझौते से पैदा हुआ है। ऐसे विचारकों में एक विचारक है होब्स, दूसरे हैं जॉन लॉक और तीसरे हैं जीन जैक्स रूसो। इन तीन विचारकों की हम चर्चा करते हैं। सामाजिक समझौते की चर्चा हम तब भी करते हैं जब हम किन्स की चर्चा, इसकी सॉरी कांट की चर्चा करते हैं। इमानुअल कांट जो जर्मनी के बहुत बड़े आदर्शवादी दार्शनिक थे, तो इमानुअल कांट की चर्चा करते हैं तो उनका ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते हैं। तो हम कांट के संदर्भ में भी सामाजिक समझौता पढ़ते हैं, लेकिन वो संदर्भ थोड़े अलग है। हम सामाजिक समझौते की चर्चा तब भी करते हैं जब हम जॉन रोल्स का न्याय सिद्धांत पढ़ते हैं। सामाजिक समझौता, न्याय का सामाजिक समझौता सिद्धांत किसका है, तो वो सामाजिक समझौता अलग प्रकार का, वो न्याय के संदर्भ में। और होब्स, लॉक और रूसो का जो सामाजिक समझौता है वो न्याय के संदर्भ में नहीं है, बल्कि ये राज्य की उत्पत्ति के संदर्भ में है। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण विचारक जॉन लॉक की चर्चा कर रहे हैं। देखिए, कोई एक व्यक्ति अपने विचारों से कितना बड़ा परिवर्तन कर सकता है, इसका सबसे बड़ा उदाहरण तो कार्ल मार्क्स है, लेकिन उसका एक बड़ा उदाहरण जॉन लॉक भी है। जॉन लॉक ने कैसे व्यवस्थाओं में परिवर्तन किया, जब आधुनिक युग आया तो कैसे वो पूंजीवाद का प्रवक्ता बनाया, उसने क्या क्या किया, गौरवपूर्ण क्रांति के दौरान क्या हुआ, इन सब चीजों को समेटते हुए और हम quick रिवीजन करेंगे, वो करेंगे जॉन लॉक का। जॉन लॉक ब्रिटिश था, और प्यूरिटन परिवार में पैदा हुआ। प्यूरिटन मैंने कल बताया था, ईसाइयों का वो फिक्रा, ईसाइयों का वो तबका जो अपने आप को मॉडर्न मानता है और रूढ़ियों से मुक्त मानता है और आधुनिक मानता है। ब्रिटिश लोगों में वो परंपरा प्यूरिटन कहलाती है। ये प्रोटेस्टेंट जो ईसाई हैं उन्हीं की एक परंपरा का हिस्सा है प्यूरिटन। तो ये प्यूरिटन परिवार में पैदा हुआ, यानी ये रूढ़िवादी ईसाई नहीं था बल्कि आधुनिक मॉडर्न ईसाई था। जैसे हिंदू जो धर्म में सुधार किया, जैसे आर्य समाज आया, ब्रह्म समाज आया, वैसे वहां प्यूरिटन थे। तो एक प्यूरिटन परिवार में पैदा हुआ। ये गौरवपूर्ण क्रांति का गवाह था। 1688 ब्रिटेन में एक क्रांति हुई जिसको हम गौरवपूर्ण क्रांति या रक्तहीन क्रांति कहते हैं। और ये क्रांति हुई, दो वहां गुट बने हुए थे। एक गुट का नाम था टोरी। टोरी वो थे जो राजा की सत्ता को बनाए रखना चाहते थे और सामंतवाद के समर्थक थे, और दूसरे वो थे जो विग थे। विग वो थे जो संसद के समर्थक थे, राजा की शक्तियों को सीमित करना चाहते थे और संसद की शक्तियों को बढ़ाना चाहते थे, वो विग थे। तो टोरी और विग के मध्य ये क्रांति हुई, यानी दो गुटों के मध्य। और जो जॉन लॉक था वो दरअसल विग था। विग का तात्पर्य विग परंपरा का समर्थक था जो संसद की शक्तियां बढ़ाना चाह रहे थे। और इस सोलह सौ अट्ठासी की क्रांति के बाद टोरी हार गए, राजतंत्र और सामंतवाद के समर्थक हार गए और पूंजीवाद और संसद की संप्रभुता के समर्थक हैं वो जीत गए। एक सीमित राज्य पैदा हुआ, राजा की शक्तियां घटा दी गई। तो ये गौरवपूर्ण क्रांति जॉन लॉक के समय हुई। और जॉन लॉक ने इस क्रांति के अगले ही साल एक पुस्तक लिखी, two treatise on civil government, number एक। दूसरा, इसी गौरवपूर्ण क्रांति के अगले साल एक और महत्वपूर्ण काम हुआ कि बिल ऑफ राइट्स पे हस्ताक्षर किए गए और पहली बार अधिकारों को व्यवस्थित रूप से मान्यता दी गई बिल ऑफ राइट्स के द्वारा। बिल ऑफ राइट्स का तात्पर्य अब जनता के अधिकार हो गए तो राज्य के अधिकार कम हो जाएंगे, जैसे अपने संविधान में मूल अधिकार हैं वैसे ही। तो ये गौरवपूर्ण क्रांति का गवाह था, विगदल का सदस्य था। हम इसे उदारवाद का पिता बोलते हैं। अब देखिए, ये तो उदारवाद का पिता है। अब उदारवाद को आप दो हिस्सों में कर लें। एक उदारवाद है इसको हम परंपरागत उदारवाद बोलते हैं, क्योंकि पहले तो इसका नाम उदारवाद ही था, फिर चूंकि आधुनिक आ गया तो ये लोक वाले उदारवाद को परंपरागत कहा गया। तो ये उदारवाद या परंपरागत उदारवाद का पिता है। उदारवाद वो विचारधारा है जो समाज में धीमे परिवर्तनों को स्वीकार करती है और रूढ़िवाद का विरोध करती है। तो रूढ़िवाद और अनुदारवाद के खिलाफ उदारवाद आया। सीबी मैकफर्सन की बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है। सीबी मैकफर्सन कनाडा के बहुत बड़े विद्वान हैं, एक प्रोफेसर है टोरंटो यूनिवर्सिटी में। इनकी एक पुस्तक है possessive individualism, Hobbes to Locke, स्वतःमूल व्यक्तिवादी होब्स से लेके लॉक तक। तो इस पुस्तक में सीबी मैकफर्सन ने जॉन लॉक को उदारवाद का और इनका मुखिया कहा है। जॉन लॉक को हम अनुभववाद का पिता, एम्पेरिसिज्म का पिता भी बोलते हैं। देखिए ये तो फिलोसॉफी में तो बहुत ज्यादा चलता है। अगर आप दर्शन पढ़ेंगे तो टेबुला रासा आपके थोड़े ही दिनों में याद हो जाएगा कि टेबुला रासा क्या है। टेबुला रासा होता है कोरी स्लेट। बड़ी बड़ी बातें करेंगे कि अनुभववाद है क्या। देखिए दो धाराएं हैं, अनुभववाद और तर्कबुद्धिवाद, रैशनलिज्म और एम्पेरिसिज्म। रैशनलिज्म ये कहता है कि ज्ञान पहले से ही बुद्धि में होता है, चीजें जैसी प्रत्यक्ष होती है वो ज्ञान जागृत हो जाता है। अनुभववाद ये कहता है, एम्पेरिसिज्म ये कहता है कि जन्म के समय बुद्धि में कुछ नहीं होता, वो टेबुला रासा होती है, जैसा कि जॉन लॉक कह के गया है, बहुत महत्वपूर्ण शब्द है जॉन लॉक का, वो कोरी स्लेट की तरह होती है, उसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ होता, इसमें जो कुछ लिखा जाता है वो अनुभवों से लिखा जाता है। तो आपके पास जितने ज्यादा अनुभव होंगे भांति भांति के, चाहे वो स्वाद के रूप में हो, चाहे इंद्रियों के किसी भी अंग से आपने कुछ अनुभव प्राप्त किए, तो जितने ज्यादा आपको अनुभव होगा ज्ञान उसी से होगा। तो ज्ञान का आधार अनुभव है, बुद्धि में पहले से कुछ नहीं होता, अनुभव बढ़ते जाएंगे, आपका ज्ञान बढ़ता जाएगा। तो आप कई बार कहते हैं कि देखिए जो बुद्धि आती है ना वो बिदाम खाने से आती है, और आप विश्वास नहीं करेंगे बिदाम जो सबसे ज्यादा होते हैं और ये सूखे मेवे जहां भी होते हैं वो अफगानिस्तान में होते हैं, और मारवाड़ी वो भुजिया खाते हैं। तो आप बताओ बुद्धि ज्यादा कहाँ है? तो बुद्धि <laughs> अनुभवों से आती है, बिदाम खाने से नहीं आती और सूखे मेवे खाने से नहीं आती। अगर ऐसी आती तो अफगानिस्तानी सबसे ज्यादा बुद्धिमान होते हैं आज संसार के अंदर, जबकि मारवाड़ी और गुजराती जो बनी है, जो खमन ढोकला खाते हैं, चीनी खाते हैं और भुजिए खाते हैं, वो है सबसे ज्यादा होशियार। तो, तो खैर जो भी है, मैंने कहा कि जॉन लॉक अनुभववाद का पिता है। कुल मिला के बादाम खाने से नहीं बुद्धि आती है, बचीड़ खाने से। मैंने आपसे पहले भी कई बार कहा, जितने ज्यादा बचीड़ खाओगे, जितने ज्यादा घूमोगे, भटकोगे, दुख देखोगे, बुद्धि उतनी ज्यादा आएगी। तो बुद्धि, ज्ञान सब अनुभवों से आते हैं। तो हम अनुभववाद का पिता है वो है जॉन लॉक। लॉक, बर्कले और ह्यूम, इनके लिए हम कहते हैं कि अनुभववादी विचारक है, इनका फादर है जॉन लॉक। तो ये भी पूछा जाता है उदारवाद का पिता कौन है, अनुभववाद का पिता कौन है।
सीमित सरकार व सीमित संप्रभुता का जनक। देखिए ये पूरी जो क्रांति हुई थी, गौरवपूर्ण क्रांति, इस क्रांति के बाद सीमित और सरकार का एक कंसेप्ट आया, सीमित संप्रभुता का। इससे पहले जो राजा हुआ करता था वो निरंकुश हुआ करता था। इस क्रांति के बाद राजा के पर काट दिए गए, राजा की शक्तियां कम कर दी गई, यानी राज्य की शक्तियां कम हो गई। बिल ऑफ राइट्स के बाद जनता को अधिकार मिले, और जनता को जब अधिकार मिलते हैं तो राज्य के अधिकार उतने कम हो जाते हैं, क्योंकि अधिकार या तो राज्य के पास रहेंगे और या जनता के पास रहेंगे। तो जित, जिस मात्रा में जनता को अधिकार मिले, राज्य के अधिकार उसी मात्रा में कम हो गए। तो ये सीमित सरकार व सीमित संप्रभुता का जनक है। प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत। प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत ये कहता है कि अधिकार हैं वो प्रकृति की देन है, वो ईश्वर प्रदत्त है। अधिकार किसी राज्य की देन नहीं है। चूंकि अधिकार राज्य की देन नहीं है तो राज्य अधिकारों को छीन भी नहीं सकता। और जॉन लॉक कहता है ऐसे तीन अधिकार हैं, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार। ये हमें प्रकृति ने दिए हैं, ये हमें ईश्वर प्रदत्त हैं, ये स्वाभाविक हैं। चूंकि ये अधिकार प्रकृति ने दिए तो राज्य इनमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, तो ये अधिकार अबाध है। कोई भी आपकी संपत्ति को आपकी इच्छा के बगैर छीन नहीं सकता, आप उसमें टैक्स नहीं लगा सकता। तो इनमें जो मुख्य अधिकार है वो है संपत्ति का अधिकार। और जॉन लॉक का ये बहुत एक बार पूछा हुआ है कि स्वतंत्रता को कौन सा अधिकार कहता है, तो जॉन लॉक स्वतंत्रता को सार्वभौमिक अधिकार, यूनिवर्सल राइट बोलता है। एक क्वेश्चन ये बनता है। दूसरा ये बनता है कि इन तीनों अधिकारों में वो किसको महत्वपूर्ण मानता है, तो वो संपत्ति के अधिकार को ज्यादा महत्वपूर्ण मानता है। अकेला जॉन लॉक ही नहीं, इसी प्रवृत्ति को बाद में नोजिक भी लेके आता है। तो रॉबर्ट नोजिक और जॉन लॉक दोनों संपत्ति के अधिकार को सबसे ज्यादा पवित्र अधिकार मानते हैं। इसीलिए सी बी मैकफर्सन ने, जिसे थोड़ी देर पहले हम चर्चा कर रहे थे, जिनकी पुस्तक थी possessive individualism Hobbes to Locke, कि ये बुर्जुआ तानाशाही का प्रवक्ता है। बुर्जुआ मतलब पूंजीवादी होता है बुर्जुआ, उसकी तानाशाही का प्रवक्ता है जॉन लॉक, यानी ये पूंजीवाद का समर्थक है और ये पूंजीवादी भावना का प्रतिनिधि है ये। तो ये कई बार कोटेशन पूछी जाती है कि जॉन लॉक को पूंजीवादी भावना का प्रतिनिधि या बुर्जुआ तानाशाही का प्रवक्ता किसने कहा है, तो सी बी मैकफर्सन ने कहा है। वुड ने यह कहा है कि लॉक कृषि पूंजीवाद का प्रवक्ता है। आगे देखते हैं जॉन लॉक के बारे में। तो ये क्वेश्चन बड़े-बड़े महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जिनके बारे में सीधा ही पूछा जाता है कि इनके संदर्भ बताइए आप, ये किस संदर्भ में है। तो हमने देखा कि जॉन लॉक उदारवाद का पिता है, अनुभववाद का पिता है, प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत का पिता है। और जॉन लॉक कहता है कि ये प्रवक्ता है बुर्जुआ तानाशाही का और पूंजीवादी भावना का। अब हम जिसके लिए जॉन लॉक जाने जाते हैं वो है उनका सामाजिक समझौता, सोशल कॉन्ट्रैक्ट, जिससे पैदा हुआ है राज्य। ये कहते हैं मानव का जो स्वभाव है वो बिल्कुल अलग प्रकार से चित्रित किया है, जैसा कि होब्स ने चित्रित किया है उसका उल्टा।
एक विचारक हैं लियो स्ट्रॉस और एक है रॉबर्ट कॉक्स। लियो स्ट्रॉस और रॉबर्ट कॉक्स ये ये कहते हैं, लियो स्ट्रॉस एक ब्रिटिश विचारक हैं, बहुत बड़े समकालीन परंपरावादी विचारक हैं, सॉरी यूएस के। लियो स्ट्रॉस शिकागो यूनिवर्सिटी में परंपरागत जो धारा है उसका प्रतिनिधित्व किया करते थे, जब डेविड ईस्टन व्यवहारवाद और आधुनिक धारा का प्रतिनिधित्व किया करता था। तो सॉरी मैं माफी चाहूंगा, लियो स्ट्रॉस अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय के। ये कहते हैं कि अगर आप जॉन लॉक की पुस्तकें पढ़ते हैं और इनके सामाजिक समझौते की तर्क प्रणाली देखते हैं तो ये कुछ नहीं है, ये वही होब्स वाली बातें हैं सारी की सारी, सब वही चीजें उठाई गई है। वैसे मानव स्वभाव, प्राकृतिक अवस्था, प्राकृतिक अधिकार, उसके बाद सामाजिक समझौता, उसके बाद राज्य का निर्माण। बस किया क्या है कि होब्स की जो शब्दावली है उसको चीनी में लपेट दिया है जॉन लॉक ने। यह कहना है लियो स्ट्रॉस का और रॉबर्ट कॉक्स का। चीनी में लपेटने का तात्पर्य है कि मधुर भाषा में पुनर्कथन किया गया है। मधुर भाषा के पुनर्कथन का तात्पर्य है कि होब्स की भाषा का उसको मधुर करके और वही बातें वापस बोल दी गई है। तो जहां होब्स ने मानव स्वभाव का सकारा नकारात्मक चित्रण किया था, जॉन लॉक ने उसका सकारात्मक कर दिया। होब्स ने कहा था व्यक्ति बुरा होता है, स्वार्थी होता है, शक्ति प्रेमी होता है, और जॉन लॉक कह रहे नहीं वो तो अच्छा होता है, सहयोगी होता है, बंधुत्व वाला होता है, वो तो एक दूसरे से प्रेम करने वाले होते हैं। तो बस इतना ही किया है। फिर हम देखते हैं कि प्राकृतिक अवस्था कैसी है, तो बिल्कुल उल्टी है, जैसी जो होब्स की उसे उल्टी है। ये शांति, सद्भावना, परस्पर सहायता और रक्षा की अवस्था है, यानी एक बहुत ही अच्छी व्यवस्था है ये प्राकृतिक अवस्था। वो अवस्था जब राज्य का निर्माण नहीं हुआ था, उससे पहले की अवस्था को हम प्राकृतिक अवस्था कहते हैं। यहां स्वतंत्रता और समानता की अवस्था है। स्वतंत्रता का तात्पर्य है क्योंकि राज्य की सत्ता नहीं है तो किसी के ऊपर किसी का कोई नियंत्रण नहीं है। दूसरी है समानता। किस अर्थ में समानता? तो यह मुद्दा आर्थिक समानता का नहीं है। यहां इसका तात्पर्य है कि राज्य में सभी व्यक्तियों को समान रूप से अधिकार मिले हुए हैं। तो अधिकारों के मामले में वहां समानता है, राज्य है नहीं, समाज अब बिल्कुल खुला है, सभी को समान अधिकार मिले हुए हैं, तो समानता है अधिकारों के संदर्भ में। ये राज्य पूर्व अवस्था तो है लेकिन समाज पूर्व नहीं है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। होब्स की जो प्राकृतिक अवस्था थी वो राज्य पूर्व और समाज पूर्व दोनों ही थी। देखिए यहां सब कुछ है, यानी समाज है। समाज का तात्पर्य, समाज एक बड़ी इकाई होती है। समाज के अंदर शिक्षा भी आती है, समाज में बाजार भी आता है, समाज में राजनीतिक इकाइयां भी आती है। तो समाज तो एक बड़ी इकाई है, हम ये कह रहे हैं ये है समाज। इसका एक पार्ट है वो है शिक्षा व्यवस्था, इसका एक पार्ट है वो है धर्म, इसका एक पार्ट है वो है राजनीति, इसका एक पार्ट है वो है बाजार। तो शिक्षा व्यवस्था, धर्म, राजनीति, बाजार, परिवार, ये सारे मिलते हैं तो समाज बनता है। तो देखिए इसमें सिर्फ राजनीति गायब है, प्राकृतिक अवस्था में जो लोग की प्राकृतिक, बाकी चीजें तो है, वहां अच्छी शिक्षा व्यवस्था है, वहां लोग पढ़े लिखे हैं, सुसंस्कृत है, उनकी खुद की एक संस्कृति है, वहां बाजार है, वहां लेन देन है, वहां अर्थव्यवस्था है, वहां धर्म है, लेकिन है क्या नहीं, राज्य का निर्माण नहीं हुआ है। होब्स कहता है दोनों निर्माण राज्य का भी नहीं हुआ और समाज का, दोनों का नहीं हुआ है। क्योंकि लोग कहते हैं नहीं नहीं समाज तो है लेकिन राज्य नहीं है। तो अब हम कहते हैं कि राज्य पूर्व अवस्था तो है ही पर समाज पूर्व नहीं है, समाज बना हुआ है, राज्य नहीं बना हुआ। तो फिर इस प्राकृतिक अवस्था में क्या है, तो फिर सामाजिक समझौता क्यों करना पड़ता है, इतनी अच्छी अवस्था है, प्राकृतिक अवस्था, तो क्यों करें हम राज्य का निर्माण। तो जॉन लॉक ये कहता है कि कई बार संपत्ति के संदर्भ में असमानताएं पैदा हो जाती है। जब संपत्ति की असमानताएं पैदा होती है देखिए तो लोग झगड़ते हैं, झगड़ते हैं तो उन झगड़े का निपटारा करने के लिए वहां कोई ऐसी सत्ता नहीं है जो कानूनों का निर्माण कर सके, जो कानूनों का क्रियान्वयन कर सके और निर्णय कर सके। यानी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका जैसी संस्थाएं नहीं है जो संपत्ति संबंधी झगड़ों का निपटारा कर सके, शांति बनाए रख सके। तो इसके लिए फिर संपत्ति वितरण की असमानताओं से जो विवाद उत्पन्न होते हैं उनको समाप्त करने के लिए फिर राज्य का निर्माण किया जाता है और सामाजिक समझौता किया जाता है। तो जॉन लॉक कहता है दो समझौते हुए हैं। पहला समझौता है उसके तहत सिविल सोसाइटी यानी राज्य का निर्माण किया जाता है, यानी सारे लोग मिलके और एक राज्य का निर्माण कर लेते हैं कि हम इस भूभाग के अंदर हम सब आपस में रहेंगे, मिलके रहेंगे। तो एक जनता और भूमि यानी जनपद का निर्माण हो गया, जहां जनता रहती है, भूमि है उनके पास, एक सिविल सोसाइटी बना ली गई है, यानी राज्य की स्थापना हो गई है। द्वितीय अवस्था में जब अब राज्य बन गया कि हम सब सभी लोग ये निर्णय कर लेते हैं हम साथ रहेंगे, तो फिर एक अगला होता है कि ट्रस्ट के रूप में फिर वो लोग सरकार की स्थापना करते हैं। अब देखिए सरकार की स्थापना ये पूछा जाता है कि किस रूप में की गई है, तो क्या ट्रस्ट के रूप में की गई है। ट्रस्ट वो इकाई होती है जिसके ऊपर हम विश्वास करते हैं। ट्रस्ट विश्वास से बना है, ट्रस्ट का तात्पर्य विश्वास या न्यासिता, तो जि, जिसमें हम विश्वास कर सकें। तो ट्रस्ट के रूप में सरकार की स्थापना की जाती है। तो और सरकार का कर्तव्य क्या है, क्यों ट्रस्ट बनाया गया है कि नागरिकों के प्राकृतिक अधिकारों की क्या की जाए, रक्षा की जाए, क्योंकि लोग एक दूसरे की संपत्ति छीन रहे हैं, झगड़े हो रहे हैं समाज के अंदर, तो उसके लिए सामाजिक समझौता करके पहले राज्य बनाया और फिर राज्य के अंदर एक सरकार बनाई, क्योंकि राज्य स्वयं कोई कार्य करने वाली इकाई नहीं है, काम जो करती है वो तो सरकार करती है सारे के सारे। तो एक ट्रस्ट के रूप में सरकार की स्थापना की गई और सरकार को ट्रस्ट के रूप में क्या सौंपा गया कि ये आपका काम है प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करना। देखिए सरकार बन गई है, उसका कोई अधिकार नहीं है, सिर्फ उसके कर्तव्य हैं कि वो लोगों के जो प्राकृतिक अधिकार हैं, जीवन, स्वतंत्रता, संपत्ति, उन सब की रक्षा करेगी।
तो सरकार और राज्य ये अधिकार देते नहीं, अधिकार तो पहले ही है, इनका निर्माण तो किया गया है अधिकारों की रक्षा के लिए। ये दूसरा समझौता ये हुआ कि इसमें ट्रस्ट के रूप में सरकार की स्थापना हुई। तो क्या समझौता भंग किया जा सकता है क्या? मुद्दा ये है। देखिए, होब्स का समझौता भंग नहीं किया जा सकता, क्योंकि होब्स ने एक ही समझौता किया है। जैसे आप समझौता भंग करेंगे तो वापस प्राकृतिक अवस्था में चले जाएंगे जहां किसी का भी जीवन सुरक्षित नहीं है और कोई भी व्यक्ति अपना जीवन वापस ऐसी मत्स्य न्याय वाली अवस्था में नहीं ले जाना चाहता। तो लोग क्या कहते हैं सामाजिक समझौते के बारे में? लोग कहते हैं समझौता भंग हो सकता है, क्योंकि समझौता एक नहीं है बल्कि समझौते कितने हैं? दो हैं। इसमें हाँ बहस की जा सकती है कि समझौता एक है या समझौते दो हैं, इसमें ये अगर अलग बहस का मुद्दा है। तो ये क्रांति का अधिकार है। क्रांति का अधिकार का तात्पर्य ये नहीं है रेडिकल क्रांति नहीं है कार्ल मार्क्स वाली खूनी क्रांति। इसका तात्पर्य है कि आप बदलाव कर सकते हैं, लेकिन बदलाव होगा किसमें? क्योंकि राज्य भंग नहीं होगा, भंग होगी वो सरकार होगी। और हम भी देखते हैं कि हम भी पांच साल बाद हमारी सरकारें बदल देते हैं। हालांकि मोदी जी के आने के बाद आप नहीं कह सकते ये बात कि आप बदल देंगे। तो मैं ये कह रहा था कि सरकारें बदल दी जाती है पांच साल बाद, यानी ये बदलेगा कौन? देखिए, सरकार बदलने के लिए जरूरी है कि सरकार बनेगी वो सहमति से बनेगी, और सहमति का तात्पर्य सिर गिने जाएंगे लोकतंत्र के अंदर। तो कौन से लोग समझौता भंग कर सकते हैं? बहुसंख्यक लोग। यहाँ समझौता भंग करने का तात्पर्य सरकार बदलना, तो सरकार बदल दी जाएगी। हम बदलते हैं ना, क्रांति करते हैं, क्रांति का तात्पर्य सरकार बदलना। हाँ, होते शांतिपूर्वक तरीके से हो सकता है, बहुसंख्यक लोग नया समझौता करके नई सरकार बना लेते हैं वोटों के माध्यम से। तो बिल्कुल क्रांति का अधिकार दिया गया है, लेकिन क्रांति का अधिकार है किसको, ये ध्यान रखें आप। ये क्वेश्चन आता है कि वो सिर्फ बहुसंख्यक लोगों को है। आप अगर मोदी जी की सत्ता को बदलना चाहते हैं तो कम संख्या के लोग नहीं बदल सकते। बदलने के लिए ज्यादा संख्या में जिस पार्टी को वोट आएंगे वो अपने आप मोदी जी को सत्ता से बाहर कर देगी। ये उदाहरण से समझाया, देखिए आप अन्यथा नहीं लेंगे, राष्ट्रवादी आप हैं जो भी, मैं तो बता रहा हूं कि बहुसंख्यक का तात्पर्य क्या होता है। समझौता, तो ये समझौता है कैसा? देखिए समझौता दार्शनिक और ऐतिहासिक दोनों है, ये है क्वेश्चन वाली बात। होब्स का समझौता वो दार्शनिक तो था। दार्शनिक का तात्पर्य है कि आपको अपनी तर्क प्रणाली को साबित करने के लिए कल्पना की है। तो दार्शनिक रूप से तो कोई चीज सत्य हो सकती है, ईश्वर भी सत्य है, आत्मा भी सत्य है, ये पंच महाभूत भी सत्य है, लेकिन वास्तव में तो ऐसी चीजें दिखाई नहीं देती हमें। तो हम कहते हैं वो दार्शनिक तो है, लेकिन क्या वो ऐतिहासिक है क्या? क्या इतिहास के किसी पल में ऐसा समझौता हुआ था क्या? तो जॉन लॉक कहता है हाँ ऐसा हुआ था, एक मैफ्लावर समझौता हुआ था, जब लोग एक मैफ्लावर जहाज में सवार होके और ब्रिटिश लोग तात्कालिक ब्रिटिश राजा के अत्याचारों से तंग होके और भाग रहे थे अमेरिका, तब उन लोगों ने ये समझौता किया था, मेफ्लावर समझौता। और उस समझौते ने सबने ये कहा था कि हम एक ऐसे राज्य का निर्माण करेंगे, वहां ट्रस्ट के रूप में सरकार बनाएंगे जो हम सबके प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करेगी। तो ये था मेफ्लावर समझौता। तब हम कहते हैं कि जॉन लॉक का समझौता दार्शनिक भी है और इतिहास के एक पल में हुआ भी है, 1620 का मेफ्लावर समझौता। तो कई बार पूछते हैं मेफ्लावर समझौता ये क्या है, तो ये लोक से संबंधित ऐतिहासिक एक समझौता है जिसके द्वारा राज्य का निर्माण हुआ। अब हम ऐसे चार पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे जॉन लॉक के बारे में। जॉन लॉक के बारे में क्वेश्चन मैं आपको समझाने से पहले मैं आपको एक दो एक चीजें और बता दूं। जॉन लॉक का एक सिद्धांत है संपत्ति के संदर्भ में, संपत्ति का श्रम सिद्धांत। ऐसा ही एक सिद्धांत है डेविड रिकार्डो का। रिकार्डो है डेविड रिकार्डो, वो ब्रिटिश अर्थशास्त्री है डेविड रिकार्डो का, वो है मूल्य का श्रम सिद्धांत। और तीसरा सिद्धांत है वो है मार्क्स का, वो है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। देखिए तीन सिद्धांत है। संपत्ति का श्रम सिद्धांत जॉन लॉक का, कि आप उसी संपत्ति के मालिक होंगे जिसमें आपने अपना क्या मिलाया है, श्रम मिलाया है। आप जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे, जितने ज्यादा योग्य होंगे, उतनी संपत्ति आपकी होगी, राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता। तो जो लोग ने अहस्तक्षेपकारी राज्य का, रात्रि प्रेरित राज्य का समर्थन किया कि वो आपकी सिर्फ रक्षा करेगा और मामलों में, संपत्ति के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। तो जॉन लॉक का राज्य वो अहस्तक्षेपकारी है, लेसिस फेयर स्टेट है जो आपकी संपत्ति में हस्तक्षेप नहीं करता। रिकार्डो का है मूल्य का श्रम सिद्धांत। इसका तात्पर्य है कि किसी भी वस्तु में जो मूल्य पैदा होता है, कोई भी चीज को जो वैल्यूएबल बनाता है। देखिए आपको चीजें दिखाई नहीं रही, मेरे पास ये पेन है, एक प्लास्टिक है, इस प्लास्टिक की कोई वैल्यू नहीं थी, इसको पेन का रूप दे दिया तो इससे उसकी वैल्यू हो गई, इसका मूल्य पैदा हो गई, पहले से ज्यादा वैल्यूएबल हो गई, काम में आने लायक हो गई। तो ये वैल्यू पैदा कौन करता है? ये श्रम पैदा करता है। चलिए आप मिट्टी लीजिए, मिट्टी की वैसे कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन एक कुम्हार क्या करता है, उसमें अपना पसीना और श्रम मिला के उसको घड़े में बना के और देखिए कितना उपयोगी बना देता है, कितना मूल्यवान बना देता है। यह है मूल्य का श्रम सिद्धांत। तो पूंजी और साहस और भूमि, इनकी बजाय महत्वपूर्ण क्या है? श्रम ज्यादा महत्वपूर्ण है। और मार्क्स कहता है, मार्क्स का है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत।
कि ये जो पूंजीपति होते हैं ये इस श्रम का जो वास्तविक हिस्सा है वो हड़प जाते हैं। मूल्य पैदा तो जो करता है वो श्रमिक करता है, वो पसीने से करता है अपना, कुम्हार हो, सुथार हो, ये सारे चीजों को, दर्जी हो, टेलर हो, ये सारे क्या करते हैं, ये वैल्यूएबल बनाते हैं चीजों को। लेकिन ये वैल्यूएबल होने के बाद उसका प्रॉफिट कौन खा जाता है, वो खा जाता है पूंजीपति। तो ये है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। तो कई बार पूछ लेते हैं संपत्ति का श्रम सिद्धांत किसका, लॉक का, मूल्य का श्रम सिद्धांत रिकार्डो का, और अतिरिक्त मूल्य सरप्लस वैल्यू की जो थ्योरी है वो है कार्ल मार्क्स की। अब हम क्वेश्चन कर लेते हैं, चार पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो जॉन लॉक के ऊपर कहीं न कहीं पूछे जा सकते हैं, पूछे गए हैं या उम्मीद करें कि इस बार आ जाए। सीबी मैकफरसन ने किन विचारकों को अपनी पुस्तक में पजेसिव इंडिविजुअलिज्म में स्वत्वमूलक व्यक्तिवादी व पूंजीवाद के समर्थक कहा है? अभी मैं आपको पुस्तक करवा के हटाऊं, मुझे लग रहा है कि आप में अधिकांश इसका उत्तर जानते हैं। पजेसिव इंडिविजुअलिज्म डॉट आप देख लीजिए ए होब्स व लॉक, ठीक है, इस पुस्तक का पूरा नाम ये है। दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, आप देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक का लेखक जॉन लॉक नहीं है? तो देखिए लेटर ऑन टॉलरेंस उन्होंने लिखी है, two treatise on civil government उनकी पुस्तक है, an essay concerning the true original extent and end of civil government और एलिमेंट्स ऑफ लॉ, ये चार पुस्तकें हैं। देखते हैं आपका जवाब। अधिकांश ने ये वाला जवाब दिया है जो सही है। देखिए ये आप अच्छी तरह से ध्यान रखें, an essay concerning the true original extent and end of civil government, ये इस पुस्तक का जो two treatise on civil government है इसका वास्तविक नाम ये वाला है। तो कई बार ये पूछ लेते हैं कि ये जो पुस्तक है वो किसकी है, तो ये इसका बी का पूरा नाम ये है, तो ये ध्यान रखें आप। तो ये है जॉन लॉक का के ऊपर एक और क्वेश्चन और देखते हैं, लोक से संबंधित नहीं है, ये तो आप सारे ही बता देंगे। अनुभववाद का पिता है, उदारवाद का भी पिता है, प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत का भी जनक है। जनक काय का नहीं है, लोक कल्याणकारी राज्य का। देखिए जॉन लॉक है वो लोक कल्याणकारी राज्य का नहीं, बल्कि ये रात्रि प्रहरी राज्य का जनक। रात्रि प्रहरी राज्य वो है जो सिर्फ सुरक्षा करता है, कल्याण नहीं करता। ये है अहस्तक्षेपकारी राज्य है, लेसेज फेयर स्टेट। अहस्तक्षेप का राज्य वो होता है जो आपके संपत्ति संबंधी मामलों में हस्तक्षेप नहीं करता। तो इन राज्यों का तो समर्थक है, लेकिन लोक कल्याणकारी राज्य के समर्थक नहीं है।
जॉन लॉक ने तीन अंग बताए सरकार के, कौन सा नहीं है? तो देखिए मजेदार उसने बताया है, आप ध्यान रखें। वो कहता है कि न्यायपालिका है ना, ये कार्यपालिका का पार्ट है। तो उसने तीन अंग बताए हैं, विधायिका, कार्यपालिका और संघीय शक्ति, यानी विदेश मामलों को जो नियंत्रित करती है वो वाली एक और डिपार्टमेंट होगा। तो सरकार के तीन अंग है, विधायिका, कार्यपालिका और संघीय शक्ति, जो जॉन लॉक ने बताए। हम तो तीन ये करते हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका नहीं। उन्होंने कहा न्यायपालिका तो क्योंकि आप हम भी देखते हैं कि ये ब्रिटेन में इसी का पार्ट था, अब अलग किया गया इसको तो, और ये इसका भी पार्ट था, तो खैर ये न्यायपालिका इसका जो सही उत्तर है। अब आ गया कथन कारण वाला कि जॉन लॉक ने जीवन स्वतंत्रता और शक्ति अधिकारों को प्राकृतिक अधिकार के रूप में वर्णित किया है। बिल्कुल बात सही है, ये तीन प्राकृतिक अधिकार बताए हैं। पीटर लोसलेट के अनुसार लोक न तो विग परंपरा का प्रवक्ता था और न ही 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति का समर्थक। देखिए बातें दोनों ही सही है, लेकिन ये तो मुद्दा ही अलग है। पीटर लोसलेट, पीटर लोसलेट एक अमेरिकन विचारक है जिसने पहली बार खोजबीन करके ये बताया कि जो ये पुस्तक है two treatise on civil government, देखिए बड़ी मजेदार चर्चा है, पीटर लोसलेट के संदर्भ में कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि अधिकांश विद्वान ये कहते हैं कि ये जो टू ट्रीटीज नागरिक समाज के ऊपर और नागरिक सरकार के ऊपर जो दो समझौतों की चर्चा करता है, जो एक महत्वपूर्ण पुस्तक है जॉन लॉक की two treatise on civil government, कि ये अधिकांश लोग कहते हैं कि ये गौरवपूर्ण क्रांति का औचित्य सिद्ध करने के लिए, कि गौरवपूर्ण क्रांति सही थी इसको साबित करने के लिए लिखी गई है। लेकिन पीटर लोसलेट एक ऐसा विद्वान है जिसने रिसर्च करके ये बताया कि नहीं, ये पुस्तक लिख तो बहुत पहले गई थी, ये सोलह सौ नवासी नब्बे में नहीं लिखी गई, बल्कि लिखी तो इससे पहले गई थी, सात आठ दस साल पहले लिख ली गई थी, छपाई ये बाद में गई थी, क्योंकि इससे पहले वहां राजा था, उसे डरता था लोग। तो लोग ने जब गौरवपूर्ण क्रांति हो गई और राजा हट गया उसके बाद इसको छपवाया, तो ये उसके गौरवपूर्ण क्रांति तो हुई नहीं थी, तो उससे पहले लिख दी थी, तो उसका औचित्य कैसे सिद्ध कर रही है ये? छपवाया बाद में था, ये अलग मुद्दा है। तो पीटर लोसलेट वो विचारक है कि लोग न तो विग परंपरा का प्रवक्ता था और न ही सोलह सौ अट्ठासी की गौरवपूर्ण क्रांति का समर्थक था, और न ही इसने जो पुस्तक लिखी है two treatises of civil government वो गौरवपूर्ण क्रांति का औचित्य सिद्ध करने के लिए लिखी है। तो मैंने आपको पहले तो ये दो वाक्य समझाया, बहुत ही महत्वपूर्ण। तो देखिए ये तो प्राकृतिक अधिकारों का अगर यहाँ व्याख्या होती कि प्राकृतिक अधिकार ये होते हैं वो होते हैं, तो, तो हम कहते कि व्याख्या कर रहा है। तो देखिए कथन तो दोनों सही है, लेकिन ये दोनों के संदर्भ भी अलग अलग है। ये तो कुछ और कह रहा है, ये कुछ और कह रहा है, तो है तो दोनों सही, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है, तो इसका उत्तर बी है। तो आपने मनोयोग पूर्वक जॉन लॉक के बारे में पढ़ा, एक महान उदारवादी के बारे में पढ़ा। Thank you, आपका तहे दिल से धन्यवाद कि आपने इसको पढ़ा।
मेरे साथ जुड़े रहे आप लगातार। अब मैं आपसे एक और मजेदार विचारक की चर्चा करूंगा और वो विचारक हैं J J Rousseau, Jean Jacques Rousseau. देखिए, अगर आपको प्रेरित होना है तो आप एक काम करें, दो व्यक्तियों की जीवनी जरूर पढ़ें। एक आप पढ़ें जे जे रूसो की और दूसरी पढ़ें कार्ल मार्क्स की। मुझे जे जे रूसो की जो जीवनी है बहुत ज्यादा प्रेरित करती है। ये आपको जीवन जीने के अलग ही तरीके बताती है, आपकी सोच को बिल्कुल अलग दिशा में ले जाती है। मुझे अच्छी तरह पता था, लगभग आठ साल पहले की बात है, और मैं उन दिनों जॉन लॉक की जीवनी पढ़ रहा था और मेरा किसी कारणवश से जाना हुआ मेरे डिपार्टमेंट में, जब मैं स्कूल एजुकेशन में था। तो मैं कोई उस टाइम एडीओ कोई पोस्ट हुआ करती थी, मुझे पता नहीं वो पोस्ट होती है या नहीं होती, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एजुकेशन के संदर्भ में एडीईओ। तो उनके पास बैठा था, तो वो दो व्यक्ति बैठे हुए थे और वो अपनी संतानों की चर्चा कर रहे थे और चर्चा ये कर रहे थे उसको क्या करवाना है और उसको ये करवा देंगे, वो तो कहते हैं मैं तो ये करूंगा, तो मैंने उसका नहीं नहीं बेटा तेरे को तो ये करना है। कुल मिला के वो दो बाप थे जो अपनी बापगिरी झाड़ रहे थे वहां और अपनी संतानों को अपने अकॉर्डिंग बनाने की कुछ ना कुछ कोशिश कर रहे थे। जैसे हर एक बाप में ही होता है कि उसने बापगिरी झाड़ी नहीं तो का बाप है। तो तब मैंने देखा कि, कि ये जरूरी होती है कि अत्यावश्यक होती है, तो मैंने देखा नहीं, रूसो की कोई बापगिरी नहीं थी। रूसो का बाप एक अपराधी टाइप का व्यक्ति था, एक नंबर का शराबी था, और रूसो ने कभी भी औपचारिक शिक्षा भी नहीं ली विद्यालयों में जाके, और यूनिवर्सिटीज की कोई डिग्री नहीं है, ये मेरी तरह कोई पीएचडी डॉक्टरेट नहीं है, आपकी तरह भी कोई पीएचडी है, नेट जेआरएफ का स्टूडेंट नहीं किया हुआ इसने, भटक भटक के सारा कुछ सीख गया। तो कई बार तो मैं ये सोचता हूँ कि जो प्रतिभाएं होती है ना वो प्राकृतिक होती है, हालांकि तैयार भी की जाती है, अगर मैंने से तैयार भी हो सकती है। मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मैं ये नहीं कहता मैं प्रतिभा हूँ, मैं कहता हूँ अगर प्रयास करें तो आप भी इस ऐसे कैमरे के सामने आ सकते हैं जैसे मैं आपके सामने हूँ। हाँ, पहले मैं खेत में काम किया करता था तो मैं जानता भी नहीं था इन चीज़ों को आज से तीन चार साल पहले, तो अब मैं आप जानने लगा हूँ। तो मैं कहता हूँ हम प्रयासों से पहुंच सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो जे जे रूसो का जीवन ऐसा ही था, कभी भी औपचारिक रूप से विद्यालय में नहीं गया, फिर भी इतना महान विचारक बन गया और इतना महान हो गया कि जो सत्रह सौ नवासी की फ्रांस की क्रांति है उसका प्रणेता कहा जाता है कि वो जे जे रूसो के विचारों के वजह से हुई थी फ्रांस की क्रांति। कितनी बड़ी रेडिकल क्रांति थी जिसने कितना महान परिवर्तन किया था और संसार के लोगों को एक नई राह दिखाई थी। तो ऐसा महान व्यक्ति था जे जे रूसो, जो पैदा तो हुआ था स्विट्जरलैंड जिनेवा में, लेकिन अत्याचारों से बचने के लिए अपने बाप और अपने मालिक जो कि उससे नींव खुदवाया करता था, ये भाग गया था फ्रांस। फिर इसका आगामी जीवन फ्रांस में बीता।
इसको राष्ट्रीय असेंबली का पागल सुकरात कहा है एडमंड बर्क ने, क्योंकि आप देखेंगे कि इसकी बात औरों से बिल्कुल ही अलग है, बिल्कुल ही नई बातें करता है। हम आगे देखेंगे बिल्कुल वास्तव में क्या ये पागल सुकरात की तरह पागल है क्या, क्योंकि सुकरात भी बने बनाए और स्थापित नियमों को नहीं मानता था, बल्कि वो ये कहता था कि अगर हम तर्क से अच्छे सत्य को प्राप्त करें तो वैसे ही सत्य को हम समाज में लागू करें। तो जो परंपराएं थी और परंपराएं कुपरंपराएं जिनको लोग अच्छी परंपराएं मानते थे, सुकरात उनके ऊपर क्वेश्चन चिन्ह प्रश्नवाचक लगाया करता था। वैसा ही प्रश्नवाचक स्थापित परंपराओं के ऊपर जे जे रूसो लगाता है। तो इसीलिए एडमंड बर्क जो कि एक बहुत बड़ा परंपरावादी है, रूढ़िवादी है, अनुदारवादी है, जो ब्रिटेन का है, हम कहते हैं कि रूढ़िवाद का पिता कौन है तो एडमंड बर्क है वो, जो कि ब्रिटिश संसद का सदस्य भी हुआ करता था। तो इसने जे जे रूसो को राष्ट्रीय असेंबली का पागल सुकरात कहा है। तो कई बार ये पूछ लिया जाता है। प्रमुख रचनाएं ये जरूर करके जाएं आप। और कई बार तो रूसो की जो रचनाएं हैं उनको तरतीब से लगाना आता है कि ये कौन से सन में आई, या आप इनको ना क्रम से लगाइए कि किस किस सन में ये छपी थी। तो ये ध्यान रखें आप। अंबेडकर की पुस्तकें, कार्ल मार्क्स की पुस्तकें और जे जे रूसो की पुस्तकें, इनको काल क्रमानुसार जरूर याद करें। तीन विचारकों की मैं फिर बता रहा हूं, जे जे रूसो, कार्ल मार्क्स और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, इन तीनों की पुस्तकों को। तो प्रमुख रचनाएं हैं। इन्होंने पहला जो लेख लिखा था वो था discourse on the moral effect of arts and science. ये इसको फर्स्ट डिस्कोर्स बोलते हैं, कई बार ये भी बोलते हैं फर्स्ट डिस्कोर्स, पहला डिस्कोर्स। दूसरा है ये सेकंड डिस्कोर्स है, इतना ही लेके कि सीधा ही डिस्कोर्स होता है किसी भी मुद्दे का विवेचन करना। तो discourse on the moral effect of art and science, या सीधा ही बोलते हैं डिस्कोर्स ऑन या फर्स्ट डिस्कोर्स। इसमें विज्ञान और कला और विज्ञान ने मनुष्य की नैतिकता के ऊपर क्या प्रभाव डाला, उसके चरित्र के ऊपर, इसका विवेचना की गई है। दूसरी विवेचना है जो सेकंड डिस्कोर्स है वो है द ओरिजिन ऑफ इनइक्वालिटी। ये दो लेख हैं इसके बहुत ही महत्वपूर्ण, जो सत्रह सौ चौपन में आया था दूसरा, और पहला आया था ये आया था सत्रह सौ उनचास में। इसमें एक इनइक्वालिटी कैसे पैदा हुई, संसार में असमानता कैसी आई, इसके बारे में वर्णन है। फिर इनकी पुस्तक है सोशल कॉन्ट्रैक्ट सत्रह सौ बासठ। देखिए तीन पुस्तकों को आप जरूर याद रखें। एक तो लेवियाथन कब आई, दूसरा two treatise on civil government कब आई लोक वाली, और तीसरा है जे जे रूसो की सोशल कॉन्ट्रैक्ट कब आई, तो ये सत्रह सौ बासठ में आई। फिर एमाइली है एजुकेशन के ऊपर लिखी गई है सत्रह सौ बासठ में। इसमें उन्होंने कहा है रिटर्न टू नेचर, प्रकृति की ओर लौटो। यहां प्रकृति की ओर लौटने का तात्पर्य अपने जो स्वभाव है, व्यवहारिक स्वभाव है। हम कैसे होते हैं कि हम बिल्कुल विश्वास में पशुओं की तरह होते हैं, ज्यादा तर्क बुद्धि लगाते हैं तब दिक्कत आती है।
तो आप रिटर्न टू नेचर का तात्पर्य जंगल में लौटना नहीं है, बल्कि आप सादगी की तरफ लौटना है, अच्छाई की तरफ लौटना है, भोलेपन की ओर लौटना है, सलाखियां वलाखियां सब छोड़नी है, वो है रिटर्न टू नेचर। ये एमआईएलई में लिखा है कि बच्चों को रिटर्न टू नेचर की शिक्षा दो, आप उनको प्रकृति के सानिध्य में लेके जाओ और जैसा वो व्यवहार करते हैं उनको वैसा ही रखिए। आप आप बाप बन के उनको मत देखिए, उनको छोड़िए, थोड़ा स्वतंत्र कीजिए और बच्चों को अपने अकॉर्डिंग क्रिएटिविटी और कार्य करने दीजिए, उनके मस्तिष्क को मुक्त कीजिए, आप अपने हिसाब से उनको बांधिए मत। ये कहना है रूसो का। हम इनकी पहला ही डिस्कोर्स करते हैं, एकेडमी ऑफ डिजाइन, इसके लिए लिखा था और ये पुरस्कृत हुआ था। ये पहला लेख discourse on arts and science कह देते हैं, फर्स्ट डिस्कोर्स कह देते हैं, discourse on moral effect of arts and science. नैतिक चरित्र को कैसा कर दिया है कला और विज्ञान के विकास ने। तो रूसो का इस संदर्भ में एक बहुत ही महत्वपूर्ण वाक्य है, वो है तर्क के प्रति विद्रोह। ये नहीं हम कह रहे हैं कि रूसो ने इसके द्वारा तर्क के प्रति विद्रोह कर दिया, और ये दरअसल इतिहास की व्याख्या है। नंबर एक इस लेख के अंदर जो पुरस्कृत हुआ था। दूसरा, इसमें आधुनिकतावाद की आलोचना की गई है। पुनर्जागरण के बाद, धर्म सुधार के बाद जो आधुनिकता आई उसकी आलोचना की है। आधुनिकता कह लीजिए, आधुनिकवाद तो क्या आधुनिकता कह लीजिए, उदाधुनिकता और उत्तराधुनिकता, तो हम आधुनिकता की आलोचना की गई है। अभी आधुनिकता क्या है कि आधुनिकता में विज्ञान आ गया है, तर्क आ गया है, कलाएं आ गई है, पूंजी आ गई है, संपत्ति आ गई है, वैभव आ गया है। इन सब का परिणाम क्या निकला है कि व्यक्ति जितना ज्यादा तार्किक होता है वो उतना ही ज्यादा खतरनाक होता है। जितनी ज्यादा कलाएं सीखेगा, जितनी ज्यादा उसको साइंस आएगी, वो उतना ही खतरनाक होगा। तो तर्क के प्रति विद्रोह किया गया है कि तार्किक जो मनुष्य है वो खतरनाक होता है। इसमें तीन राज्यों की चर्चा की गई है। मैं वैसे बता रहा हूं और भी राज्यों की बड़ी बड़ी चर्चाएं समझने के लिए कि रूसो कहता है आप एथेंस को देखिए, आप रोम को देखिए, ये बर्बाद क्यों हुए? एथेंस और रोम, एथेंस का राज्य, नगर राज्य कितना समृद्ध हुआ करता था, इनके पास कितना शोभा थी, वैभव, संपत्ति, ज्ञान, क्या नहीं था, दर्शन। देखिए आज भी हम प्लेटो, अरस्तु, सुकरात किन किन को पढ़ते हैं, हेरोडोटस, यूक्लिड, ये सारे वहीं के हैं, थ्यूसिडाइस, ये सारे। तो ये बर्बाद क्यों हुए कि जब तक ये सीधे साधे थे, जैसे रूसो कह रहा है कि जब रोम के लोग घोड़ों पे चलते थे, गणराज्य का विस्तार कर रहे थे, खाते थे, पीते थे, लड़ाई करते थे, झगड़ते थे और मुक्त दर इसके ऊपर मतलब मुक्त रूप से रहा करते थे। तब तक रोम विकास कर रहा था। धीरे धीरे रोमन्स के पास पैसा आया, वैभव आया, एथेंस की तरह संपत्ति आई, ज्ञान आया, विज्ञान आया। वैसे ही ये देश बर्बाद हो गया, रोमन गणराज्य बर्बाद हो गया। वैसे ही स्पार्टा के तो, तो एथेंस बर्बाद हो गया। तो अच्छा राज्य कौन सा है? तो वो कैसा है अच्छा राज्य स्पार्टा। एथेंस और स्पार्टा दो नगर राज्य थे, और जब ये पैदा हुआ था प्लेटो, उसमें इन दोनों के मध्य संघर्ष चल रहा था। इन दोनों की शासन पद्धति और जीवन पद्धति में दिन रात का अंतर था। एथेंस वासी थे, ये दर्शन पे बल दिया करते थे, ज्ञान और विज्ञान के ऊपर और तर्क के ऊपर बल दिया करते थे। सुकरात को हम देखते हैं, प्लेटो को हम देखते हैं। स्पार्टा वासी ऐसे कुछ नहीं किया करते थे, खाओ पियो मौज करो। सुबह उठ गए, औरतों और पुरुषों में कोई भेद नहीं था, कोई किसी का पति पत्नी वाला सिस्टम नहीं था, पत्नियों का, औरतों का, पुरुषों का साम्यवाद चला करता था, बच्चों का सामूहिक लालन पालन होता था, किसी से साथ कोई भेदभाव नहीं था, सारे समान थे। स्पार्टावासी सुबह खड़े होते, औरतें पुरुष सब सुबह सुबह दौड़ लगाते, फिर मलयुद्ध करते, फिर तलवारबाजी करते, फिर घुड़सवारी करते, फिर बॉक्सिंग करते, फिर खाते पीते और सो जाते। फिर ये भी नहीं है कि कहाँ सोना है, किसके साथ सोना है, नहीं, जो भी पुरुष है, जो भी स्त्री है, कोई किसी का पति पत्नी नहीं है, तो ये तो साम्यवाद था वहां पत्नियों का। तो संपत्ति किसी के पास नहीं है, संपत्ति है वो भी सबका साझा उपयोग कर रहे हैं, उसका भी साझा ही खा रहे हैं। ऐसा था स्पार्टा का जीवन। और इसी स्पार्टा ने फिर हराया था एथेंस को, और ये बर्बाद हो गया था अपनी ज्ञान विज्ञान और कलाओं की वजह से। तो फिर क्या होता क्या है, रूसो क्या कह रहे हैं, फिर हमें क्या करें, क्या हम स्पार्टावासी हो जाएं? तो कहते थे कि आनंद तो उसी में स्पार्टावासी होने में ही है। आज तो अगर चर्चा का टाइम नहीं है, वरना मैं आपसे लगभग आधे घंटे की एक चर्चा करता। एक युवाल नोआ हरारी है, पुस्त एग्जाम होते ही और सत्रह तारीख को आपका एग्जाम कंप्लीट हो गया, जब भी एग्जाम कंप्लीट हो आपका, चाहे वो नेट का हो, कॉलेज लेक्चर का या स्कूल लेक्चर का, पीजीटी टीजीटी का, तो आप एक काम करें, आप जस्ट अगले दिन कहीं से भी ऑनलाइन ऑर्डर कर दें। युवाल नोआ हरारी की एक बुक है सेपियंस। सेपियंस मानव प्रजाति को कहा जाता है, हम कैसे आए, यहाँ तक कैसे पहुंचे, इन सब के संदर्भ में आप दो चार पेज रोज पढ़ना और उनकी मनन करना और व्याख्या करने की कोशिश करना। उसको वो पढ़ने के लिए नहीं है, बल्कि वो मनन और मनन के लिए है। उसके कुछ नोट्स भी लेना आप, आपको आनंद आ जाएगा। वो भी रूसो को फॉलो करता है। रूसो कह रहा है कि विज्ञान क्या है, कि विज्ञान निष्क्रिय जिज्ञासा है और कुछ नहीं है।
चंद्रमा ऐसा क्यों है, चंद्रमा पे गड्ढे क्यों है, चंद्रमा पे ऑक्सीजन क्यों है, सूर्य पे हाइड्रोजन क्यों है? देखिए, आज से 500 साल पहले हम ये कहा करते थे, ईसाई ये कहा करते थे, हम तो नहीं कहा करते, हम तो आज से 2000 साल से ये कह रहे हैं, जब आर्यभट्ट आया था या 1500 साल पहले जब भी आर्यभट्ट आया था, तब से हम तो ये कह रहे हैं कि सूर्य रुका हुआ है और धरती चक्कर लगा रही है। ईसाई धर्म ये का जो है वो वो ये कहते हैं कि रुकी हुई पृथ्वी है, सूर्य उसके चक्कर लगा रहा है, सूर्य पूर्व में उदित होता है और पश्चिम में जाके छुपता है। बाद में गैलीलियो और कोपरनिकस वगैरह लोगों ने ये बताया कि नहीं नहीं ऐसा नहीं, तो उस, आप उल्टा सोच रहे हैं। तो एक बार उनका विरोध भी हुआ था। तब क्या फर्क पड़ गया जीवन में, तो ये कह रहा हूं, चाहे रुकी हुई पृथ्वी है या रुका हुआ सूर्य है, इसे अपने जीवन पे प्रभाव क्या पड़ता है। चंद्रमा पे गड्ढे हैं, हमारे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ गया अगर आपने पता कर लिया। आपने पता किया कि सबसे बड़ा जो तारा है वो प्लूटो है, अब बताओ आपके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ गया। या मैंने आपको ये याद करवा दिया कि जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो नाप के देखी गई तो माउंट एवरेस्ट है। आप यहाँ दोरों में रह रहे हो या मेरे जैसे लोग हैं वो गांव में बैठे हैं, उनको क्या मतलब कोई सी चोटी ऊपर, उनके क्या प्रभाव पड़ गया जीवन के ऊपर। तो ये कहते हैं विज्ञान सिर्फ निष्क्रिय जिज्ञासा है कि वहां क्या है देखे तो आए, उससे क्या हो जाएगा। दर्शन बौद्धिक आडंबर है। ये बड़ी मजेदार बात है। आप वास्तव में पता करना है तो आप कई बार इनका नहीं, जो कथावाचक नहीं है, कुछ महाराज है उनको सुनना आप। ये जो भगवे पहनते हैं, मैं कथावाचकों की चर्चा नहीं कर रहा, जो मोटे मोटे मुंह वाले तिलक लगा के आते हैं, कुछ जो संत है उनकी चर्चाएं सुनना। वो आत्मा और परमात्मा के ऊपर इतनी टिपिकल चर्चाएं करते हैं, आप पूछिए मत। आप छोड़िए, आप तो शंकर का अद्वैतवाद पढ़िए, आत्मा है परमात्मा है, ये आपस में मिले हुए हैं, ये क्या है। फिर दूसरा कहते हैं नहीं नहीं आत्मा और परमात्मा अलग, ये तो द्वैत है। दूसरा कहते हैं नहीं द्वैता द्वैत है। तो ये शंकराचार्य और उसके बाद की जितनी भी परंपराएं हैं उसमें देखिए फालतू के शब्दों का आडंबर एक खड़ा किया गया है। मैं नहीं कह रहा, रूसो कह रहा है वो, देखिए राष्ट्रवादियों ये आप सुनो, आप रूसो कह रहा है कि इसमें शब्द जाल है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। रूसो का ये कहना है, पूरा दर्शन आप पढ़ के देखिए, आप फिलोसफी पढ़िए ना, आप वेस्टर्न फिलोसफी पढ़िए और प्लेटो को पढ़िए, फॉर्म्स है, मैटर है, अरस्तु को पढ़िए, उपादान कारण है, मटेरियल कोज है, एफिशिएंट कोज है, फॉर्मल कोज है, फाइनल कोज है, क्या फर्क पड़ गया। ये बौद्धिक आडंबर और कुछ भी नहीं है जो दर्शन है। ये भारी भारती की शब्दावली है, भारी भारी। और ये सुख सुविधाएं क्या है जो हमने, हमारा घर है, हमारे पास गाड़ियां हैं, ये है, ज्वेलरी है, ऊंचे हील के सैंडल हैं, चलिए तो हथियार के रूप में काम आते हैं, तो पहने आप सारी बहनें। तो ये सब क्या है? तो ये चमकीले रंगीन फीते हैं जिन्होंने हमारी आंखों के आगे पट्टी बांध ली है। कल ही मैं किसी से चर्चा कर रहा था कि हमारे समाज की वो बंधु बता रहे थे कि एक मीटिंग हुई और उस मीटिंग में एक बहुत बड़ा व्यक्ति आया।
वो व्यक्ति पैंसठ साल का हो गया है और वो अरबपति नहीं खरबपति है वो व्यक्ति, और वो कह रहा है कि आज सब कुछ है मेरे पास, यहां तक कि मेरे पोते और पड़पोते तक सेट है, इतना संपत्ति है, सबको अपने अपने व्यवसाय है, फैक्ट्रियां हैं सबकी, लेकिन मैं हम साथ नहीं बैठते। तो मेरे बुखार हो जाए तो मुझे कोई पूछने वाला नहीं है। मुद्दा ये नहीं, मैं हॉस्पिटल में तो फोर्टिस में और किसी में विदेश भी जा सकता हूं, लेकिन जब तक औलाद नहीं पूछे, घर वाले नहीं पूछे, तो उस घर है नहीं है, बाकी सब कुछ है। तो ये सुख सुविधाएं वैभव क्या है? ये रंगीन चमकीले रंगीन फीते हैं और कुछ भी नहीं है। खैर ऐसी चर्चाएं चल रही थी, आप इनमें नहीं उलझे। मैं तो ये कह रहा हूँ, ये पूछा जाता है कि किसने कहा कि विज्ञान निष्क्रिय जिज्ञासा है, दर्शन बौद्धिक आडंबर है, ये सुख सुविधाएं चमकीले रंगीन फीते हैं, ये सब रूसों ने कहा है। तो रूसों ने तर्क के प्रति विद्रोह कर दिया कि आगे देखें ये कहता क्या है कि चिंतनशील पशु एक पतित पशु है, यानी चिंतनशील जो व्यक्ति है वो गया गुजरा होता है। चिंतनशील का तात्पर्य है विवेकशील, और जब व्यक्ति विवेकशील होता है, चिंतनशील होता है, तो विवेकशील व्यक्ति वो होता है जो खुद का स्वार्थ पहले जानता है। अच्छा, आप आए और मैं अत्यंत भूखा हूं और मेरे पास खाने के लिए एक रोटी है, और आप आए कि यार मैं भी भूखा हूं और मैंने आपको वो रोटी दे दी, तो इसका मतलब मैं विवेकशील नहीं हूं। विवेकशील व्यक्ति वो होता है जो अपना स्वार्थ जानता है। तो व्यक्ति जब चिंतनशील होता है, विवेकशील होता है, तो वो पशु हो जाता है। पशु सिर्फ अपने बारे में सोचता है, दूसरों के बारे में नहीं सोचता कभी भी। तो जैसे जैसे व्यक्ति में चिंतन आया, कला आई, विज्ञान आई, तो व्यक्ति स्वार्थी होता गया, वो संपत्ति प्रेमी होता गया, वो आडंबरी होता गया, वो वैभव के चक्कर में फंस गया और शक्ति प्रेमी हो गया और भ्रष्ट हो गया। तब ये कहता है कि जैसे जैसे चिंतन बढ़ता है, तर्क बढ़ता है, व्यक्ति पशु की तरह सिर्फ खुद के बारे में सोचने लगता है। तो क्या करें, तर्क नहीं करें, बल्कि स्वाभाविक रहें, दिल के साफ रहें, सच्चे रहें। लेकिन वेपर क्या कह रहा है कि भले ही तर्क के प्रति विद्रोह किया हो रूसो ने, लेकिन ये तर्क का इतना उत्साही धर्मदूत था जिसने अविवेक के काल में औरों की राह प्रशस्त करने तो औरों से ज्यादा किया है। कि देखिए, अब आपको बात समझनी है रूसो की, तो आपको रूसो खुद भी तो तर्क कर रहा है, अपनी बातों को ज्ञान और विज्ञान ने इन्होंने बर्बाद किया, इसको समझाने के लिए खुद भी तो तर्क कर रहा है। तो आधुनिक काल का और पुनर्जागरण के बाद का काल का, और विशेष करके हम जो एनलाइटमेंट एरा बोलते हैं, एनलाइटमेंट को क्या बोलते हैं, मैं हिंदी नहीं उसकी वो रिकॉल कर पा रहा हूं, प्रबोधन काल। प्रबोधन काल का जब मतलब ज्ञान विज्ञान का विकास हुआ, उसका मुख्य प्रवक्ता है वो है जे जे रूसो।
तो खुद तो कह रहा है तर्क के प्रति विद्रोह कर रहा है कि तार्किक नहीं होना चाहिए, खुद बहुत बड़ा तार्किक है। और वेपर कह रहा है इसने तो बहुत कुछ किया दुनिया को समझाने के लिए। जब अविवेक था तो उनके अंदर विवेक लाया है ये तो। लोगों, लोग ये माना करते थे कि जो पूरी संसार में असमानताएं वो सब प्राकृतिक है, लेकिन रूसो तर्क से ये समझाता है कि नहीं नहीं, अधिकांश असमानताएं वो समाज जनित है, वो परंपरागत है, परंपराओं की देन है, वो ईश्वर प्रदत्त या ब्रह्मा प्रदत्त नहीं है, बल्कि वो हमने ही पैदा की है असमानताएं। तो खुद तो तर्क कर रहा है, लेकिन औरों कह रहा है कि तर्क अच्छा नहीं होता, तब वेपर कहता है ये बात है। तो दिखा विरोध करता है गांधी जी की तरह रूसो भी। रूसो और गांधी में एक मुद्दे पर समानता है कि ये धन के दिखावे, कृत्रिमता, स्वस्वार्थपरता के बजाय सरलता, नैतिकता और परोपकार का समर्थन करते हैं। इसी मुद्दे के ऊपर गांधी के साथ साम्यता है जे जे रूसो की। ये शायद एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है इस मुद्दे को, क्योंकि गांधी जी भी भोगवाद, उपभोक्तावाद और दिखावे से दूर रहते थे और ऐसा ही रूसो का मानना था discourse on moral effect of arts and science के अंदर। तो क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, इनकी छोटी छोटी कोटेशन करवाई मैंने, या तर्क के प्रति विद्रोह, या चिंतनशील व्यक्ति एक पतित पशु है, ऐसी कुछ कोटेशन पूछी जा सकती है, वेपर वाली ये वाली कोटेशन पूछी जा सकती है। उसके बाद हम सामाजिक समझौता देखते हैं। सामाजिक समझौते में सबसे पहले तो हम देखें कि चलो मानव का स्वभाव कर लेते हैं, वो कैसा था। तो मानव का स्वभाव नोबल सावेज, नोबल सावेज का हिंदी है भद्र पशु। देखिए दोनों बातें आ गई, भद्र भी हो गया और पशु भी हो गया, तो कंट्रोवर्सी हो गई ना। भद्र होता है समझदार और पशु तो पशु ही होता है फिर, जो अविवेकशील, तो विवेकशील और अविवेकशील होता है व्यक्ति। तो क्या व्यक्ति अच्छा है क्या, क्या व्यक्ति बुरा है क्या? तो रूसो कहता है ऐसा कुछ नहीं है, व्यक्ति भद्र पशु की तरह है, उसमें दो ही प्रवृत्तियां हैं, एक है स्वार्थ की और एक है परमार्थ की। पर खुद के बारे में सोचता है और औरों के बारे में सोचता है। तो वो कहता है वो भद्र पशु की तरह, वो अच्छा नहीं अच्छा है नहीं बुरा है, वो जानता ही नहीं अच्छाई क्या होती है, बुराई क्या होती है, कला क्या होती है, भाषा क्या होता है, विज्ञान क्या होता है, स्वार्थ क्या होता है, परमार्थ क्या होता है, वो इन बारे के बारे में जानता ही नहीं है। तो व्यक्ति भद्र पशु की तरह, तो क्या इसका होब्स और लोक की तरह क्या नहीं है? वो तो अच्छाई बुराई के बारे में, क्रूरता के बारे में, शक्ति के बारे में, संपत्ति के बारे में, के बारे में जानता ही नहीं है। तो ये है प्रथम अवस्था, जब मनुष्य तेरे मेरे के उस पूरे द्वंद्व से दूर है, जनसंख्या अत्यंत कम है, जंगल है वो खूब है, धरती की कमी नहीं है, जनसंख्या अत्यंत कम है, किसी को कोई परिश्रम नहीं करना पड़ता, खाओ पियो मौज करो मित्रों, कोई काम मत करो, प्रकृति के खजाने भरे हुए हैं, आप तो उनका उपभोग करो, नदियों में पानी पियो, नदियों में तैरो, जंगलों में कंदमूल खाओ और खूब सारे पशु उनको मारो पकाओ, आग जलाना सीख ही गए हो, अब मजे करो। ये वाली अवस्था थी। लेकिन प्राकृतिक अवस्था की द्वितीय अवस्था और है कि ये वाली अवस्था लंबे समय तक नहीं चली, धीरे धीरे जनसंख्या का विकास हुआ, जनसंख्या का विकास हुआ तो प्रकृति के साधन कम पड़ने लगे, धरती के ऊपर साधन कम पड़ने लगे, कम पड़ने लगे तो फिर भाषा का, ज्ञान का, विज्ञान का, तर्क का उदय हुआ। लोहा आ गया, लोग खेती करना सीख गए, भाषा बोलना सीख गए, ज्ञान विज्ञान आया। तो ज्ञान विज्ञान और तर्क की वजह से व्यक्ति में विवेक आया, और विवेक आया तो एक व्यक्ति ने क्या किया, धरती के एक टुकड़े के ऊपर कब्जा कर लिया और ये बोला कि धरती के टुकड़ा मेरा है, उसके बाढ़ लगा ली। बाकी ने कहा चलो ठीक है ये तेरा है, उन्होंने क्या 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 फर्क पड़ता है। बाद में देखा अरे धरती के तो इसने कब्जा कर लिया, हम क्या करें, अब हम खाएं कहां से। तो बोला आ जाओ, ये जो धरती का टुकड़ा है तुम इस पे काम करो, तुम मेरे गुलाम और मैं तुम्हारा मालिक हूं। तो पहले सारे मालिक थे, अब एक मालिक हो गया, बाकी गुलाम हो गए, और उसके पास धरती के रूप में, भूमि के रूप में संपत्ति पैदा हो गई। और यहीं से जैसे ही एक व्यक्ति ने कब्जा किया धरती पे, असमानता का उदय हो गया। ये अभी अभी पढ़ा था, सेकंड डिस्कोर्स है, ओरिजिन ऑफ इनइक्वलिटी कैसे हुई, ऐसे हुई इनइक्वलिटी। तो एक व्यक्ति ने अपने जीवन को, आगामी जीवन को सुखी करने के लिए धरती के टुकड़े पे कब्जा कर लिया, क्योंकि जनसंख्या वृद्धि हो गई थी। तो फिर असमानता पैदा हुई। असमानता वो कहता है दो प्रकार की होती है, एक प्राकृतिक और दूसरी परंपरागत। देखिए पहला विचारक है जो ये कह रहा है, प्लेटो अरस्तु यहां तक समझ में नहीं आया था कि कितनी है, उसके बाद मध्यकालीन में समझ में नहीं आया, और हम तो आज भी नहीं समझते। जो भारतीय हैं वो आज भी कहते हैं, अधिकांश जो भारतीय विशेष करके जो हिंदू धर्म के नेतृत्व करता है, जिन्होंने ठेका ले रखा है हिंदू धर्म को बचाने का, उनसे अधिकांश से पूछो कि असमानताएं कैसी होती है, तो अधिकांश यही कहते हैं कि असमानताएं प्राकृतिक है। ये जो भेद है एससी का, एसटी का, ओबीसी का, ब्राह्मणों का, क्षत्रियों का, ये क्या है कि ये सब प्रकृति की देन है, ये ब्रह्मा जी ने पैदा किए, ऐसे ही रहेंगे ये। जबकि हमें पता है कि रूसो में बता के चला गया है, ये सब एक दूसरे के शोषण करने के तरीके हैं, ये परंपराओं से पैदा हुए, ये समाज ने पैदा किए, हमने पैदा, ईश्वर ने पैदा नहीं किए, प्रकृति ने पैदा नहीं किए। अब स्त्रियों के बारे में देखें, स्त्रियों के साथ जो पुरुषों के साथ असमानता, ये क्या है? तो ये प्राकृतिक असमानता नहीं है, लिंग अलग अलग हैं, ये तो प्रकृति ने दिया है, लेकिन जो जेंडर गैप आया है हमारे मध्य, जो लैंगिक भेदभाव होता है कि स्त्री है तो वो सारे घर के काम करेगी, सारा ठेका उसी का है घर का, और बाहर मजे वाले काम है, जितना ही है प्राइवेट है वो सब स्त्री का है, पब्लिकली जितना भी करना वो तो पुरुष करेगा। तो ये सारी ये परंपरागत असमानताएं जो परंपराओं की देन होती है, हम देखते हैं अधिकांश असमानताएं परंपरागत ही होती है। तो स्त्रियों के साथ भेदभाव, पिछड़ों के साथ, दलितों के साथ जो भेदभाव होता है, गरीबों के साथ जो भेदभाव होता है, किसानों के साथ जो भेदभाव होता है, वो सारी प्राकृतिक ईश्वर प्रदत्त नहीं है, बल्कि वो परंपराओं की देन है। ये पहली बार हमें रूसो बता के चला गया। और जब फ्रांसीसी लोगों को ये समझ में आया कि अधिकांश असमानताएं परंपरागत है, जो ये पादरी हैं, धर्म संस्था ये जो लूट मार कर रही है, जो सामंत लूट मार कर रहे हैं, जो राजा लूट मार कर रहे हैं, ये प्रकृति ने नहीं दिया इनको अधिकार, बल्कि इन्होंने खुद हथियाया है इस हथियार को। ये तो समाज प्रदत्त है, ये तो परंपराओं की वजह से है। तो देखिए फ्रांस के लोगों ने क्रांति कर दी और मार दिया अपने राजा को, सामंतों को और अपने पादरियों को, और क्रांति कर दी। तो ये पहली बार इस व्यक्ति ने बताया कि असमानताएं अधिकांश परंपरागत होती है। तो अब क्या हुआ फिर सामाजिक समझौता। तो हमने कहा प्राकृतिक अवस्था के दो प्रकार थे, पहली में सब बराबर थे, दूसरे में असमानता आ गई। और जब असमानता आ गई तो फिर अब निपटें कैसे, क्योंकि झगड़े शुरू हो गए संपत्ति को लेके। तो फिर उस संपत्ति की रक्षा के लिए देखिए सेम समझौता है, ऐसा ही कहता है जॉन लॉक की संपत्ति की रक्षा के लिए, और ऐसी ही बातें कर रहा है कौन, रूसो, कि फिर संपत्ति की रक्षा के लिए लोगों ने आपस में समझौता किया कि देखिए अब जिसका जो है वो हो गया है, तो अब हम आपस में समझौता कर लेते हैं। फिर सभी का सभी के साथ सभी के लिए समझौता हुआ। तो फिर हुआ क्या, क्या एक समझौता हुआ या दो समझौता हुआ? नहीं। रूसो कहता है समझौते निरंतर होते हैं, लोग सिविल सोसाइटी के रूप में मिलते रहते हैं। ये भी सिविल सोसाइटी बोलता है राज्य को, जॉन लॉक और रूसो राज्य को सिविल सोसाइटी बोलते हैं, और होब्स है वो कॉमनवेल्थ बोलता है। तो ये कहता है ये समझौता निरंतर होता है, सामान्य इच्छा के रूप में हम इकट्ठे होते रहते हैं, सिविल सोसाइटी मिलती रहती है और समझौते करती रहती है, अपने कानून बनाती रहती है। तो समझौता न एक है न दो है, बल्कि निरंतर समझौता होता रहता है। तो फिर एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट हुआ और सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक भी लिखी रूसो ने। इसका पहला वाक्य है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन स्वतंत्र जंजीरों में जकड़ा जाता है। कि मनुष्य हो, अच्छा हम इसका क्या तात्पर्य लगाते हैं कि बालक है वो स्वतंत्र पैदा होता है, उस पर कोई बंधन नहीं होता, धीरे धीरे उस पर बंधन बांध दिए जाते हैं, उसको कपड़े पहना दिए जाते हैं, उसको ड्रेस पहना दी जाती है, उसके मस्तिष्क के ऊपर धर्म कब्जा कर लेता है, परिवार कब्जा कर लेता है, शिक्षक कब्जा कर लेते हैं, पुस्तकें कब्जा कर लेती है, राजनीतिक दल कब्जा कर लेते हैं, दबाव समूह कब्जा कर लेते हैं। तो वो तो जकड़ा जाता है, फिर जंजीरों के जातियां कब्जा कर लेती है। तो मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ लेकिन बाद में स्वतंत्र जंजीरों में जकड़ा गया। देखिए पुराने मनुष्य था, उस पर किसी भी प्रकार की कोई बाधा नहीं थी, जंगल का कोई नियम नहीं होता था, और व्यक्ति शिकार करता था, खाता था, पीता था, नदियों में नहाता था, पेड़ों पे सोता था। कोई जाति नहीं थी, कोई धर्म नहीं था, कोई टोटम नहीं था, कोई देवता नहीं था, कोई ईश्वर नहीं था, व्यक्ति इनको जानता ही नहीं था। ये तो हमने पैदा किए हैं सिर्फ संगठन और समूह बनाने के लिए, और दूसरे के ऊपर प्रभुत्व स्थापन करने का काम आता है। आप क्या सोचते हैं धर्म क्या काम आता है? आप कहते हैं धर्म तो मोक्ष के काम आता है। नहीं नहीं, धर्म मोक्ष के काम नहीं आता। धर्म एक दूसरे के साथ झगड़ा करने और प्रभुत्व स्थापना के काम में आता है, ताकि जातियां लामबंद हो जाए, लोग लामबंद हो जाए और एक दूसरे पर प्रभुत्व स्थापना करने। ईसाइयों ने क्या किया, मुसलमानों ने क्या किया, यही तो किया। इन दोनों ने इन नाम के ऊपर, एक ईश्वर के नाम के ऊपर इकट्ठे हुए और दूसरी जातियों को जीत लिया।
तो कम कोई नहीं है, ना हिंदू कम है, ना मुस्लिम कम है, ना ईसाई कम है। ईसाई और मुस्लिम तो पहले ही खतरनाक थे। तो प्रथम वाक्य है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है पर जंजीरों में जकड़ जाता है। अंतिम वाक्य इसी सोशल कॉन्ट्रैक्ट, कई बार पूछते हैं कि ये ये कहाँ लिखा हुआ है ये वाक्य, तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट में शुरुआत यहां से होती है, अंत यहां से होता है कि मनुष्य को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है। ये बहुत जोरदार बात है कि मनुष्य स्वतंत्र, अच्छा एक तो स्वतंत्र होने के लिए बाध्य करना, तो बाध्यता है वो तो स्वतंत्रता के विपरीत होती है, आप कैसे बाध्य करोगे, तो स्वतंत्रता तो छीन लिया आपने उसकी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण वाक्य है कि मनुष्य खुद नहीं जानता तो उसको स्वतंत्र होने के लिए, सामान्य इच्छा के अकॉर्डिंग चलने के लिए बाध्य किया जाएगा। तो स्वतंत्रता क्या है? तो स्वतंत्रता है सामान्य इच्छा में भाग लेना। तो अब क्या है सामान्य इच्छा और क्या है इनके तात्पर्य, तो देखिए ये कोटेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनको आप याद रखें आप। तो ये था सामाजिक समझौता जो संपत्ति की रक्षा के लिए हुआ। अब आ गया जिसकी मैं कह रहा था सामान्य इच्छा, इसकी चर्चा करते हैं कि सामान्य इच्छा क्या है। तो सामान्य इच्छा थॉमस हिल ग्रीन का ग्रीन का सॉरी ग्रीन क्या ग्रीन का एक छोटा सा वाक्य है कि सामान्य इच्छा सामान्य हित की सामान्य चेतना है, कॉमन गुड यानी सबका भला, सबके भले की चेतना है, सबके भले की सोच है, सामान्य हित की सामान्य चेतना। इसका तात्पर्य सबका भला करने की जब सभी लोग सोचते हैं तो सामान्य इच्छा का निर्माण होता है। जनरल विल है क्या? कॉमन गुड के बारे में सोचना है, सबका भला सोचना, यही है सामान्य इच्छा, जनरल will. तो जनरल विल का निर्माण किससे होता है? तो रूसो कहता है विल दो प्रकार की होती है, एक होती है एक्चुअल विल, एक होती है रियल will. Actual will में व्यक्ति स्वयं के बारे में सोचता है, व्यक्ति तार्किक होता है, विवेकशील होता है, वो खुद के स्वार्थ के बारे में सोचता है। दूसरी होती है रियल विल, जब वो दूसरों के भलाई के बारे में सोचता है। तो मनुष्य को क्या करना चाहिए? अगर सारे ही लोग सो, अपने स्वार्थ के बारे में सोचेंगे, जैसे मैंने क्या किया, मेरे ये स्वार्थ है कि कौन उतनी दूर कचरा डालने जाएगा, तो मैंने क्या किया, मेरे घर के आगे गली में कचरा डाल दिया, दूसरे ने भी अपने गली में कचरा डाल दिया, तो बताओ किसका है कल्याण होगा? अब गली से गुजरेगा कौन? गुजरेगा तो हम ही ना। तो एक्चुअल विल होता है ना, ये बहुत ही खतरनाक होती है, ये स्वार्थ से भरी हुई होती है, इससे व्यक्ति दुख पाता है। तो आप जहां जहां देखेंगे, जहां जितना ज्ञान विज्ञान और ये सब आया है, वहां स्वार्थ उतना ही ज्यादा आया है। शहरों में ले लीजिए, शहरों में क्या है, जितना ज्यादा ज्ञान है, कोई किसी से बोलता ही नहीं है, महानगरों में किसी को किसी से मतलब ही नहीं है, सब इतने ज्यादा स्वार्थ हैं, उनको कोई मतलब नहीं है। पास में व्यक्ति मर रहा है तो भी वो देखते रहते हैं।
तो शहरों के लोग एक्चुअल विल को मानते हैं और रियल विल होती है गांव वालों में। अगर छोटी सी बात हो जाए तो पूरा गांव इकट्ठा हो जाता है। ये होती है रियल विल, जिसमें सभी लोग सबके बारे में सोचते हैं। तो परमार्थ के बारे में सोचना रियल विल है। तो मैं आपके बारे में सोचूंगा, आप मेरे बारे में सोचोगे तो अपने दोनों का ही कल्याण हो जाएगा। और एक्चुअल विल में सिर्फ हम अपना कल्याण कर पाएंगे, और रियल विल होती है एक्चुअल वास्तव में विल जो होती है। तो परमार्थ और ये स्वार्थ, तो परमार्थ की समस्त इच्छाओं को इकट्ठा करते हैं तो सामान्य इच्छा का निर्माण होता है। तो रियल विल का जोड़ी क्या कहलाता है? वो कहलाता है जनरल विल, नंबर एक। दूसरा, क्या ये सामान्य इच्छा है ये मात्रात्मक होती है क्या? तो देखिए मैं ये बता दूं, सामान्य इच्छा मात्रात्मक नहीं होती, बल्कि सामान्य इच्छा गुणात्मक होती है। मात्रात्मक का तात्पर्य है कि 100 में से 99 व्यक्ति ये कह रहे हैं कि दास प्रथा अच्छी है क्योंकि उनको दास से फायदा हो रहा है। एक व्यक्ति कह रहा है कि नहीं नहीं, दास प्रथा से किसी का अकल्याण हो रहा है, हमें किसी का अकल्याण नहीं करना है। तो बताओ किसकी चलेगी? अगर हम लोक की बात माने, बहुसंख्यकवाद की बात माने तो 99 आदमी सही है, लेकिन रूसो कहता है नहीं नहीं, इच्छा की प्रवृत्ति देखी जाती है कि इच्छा किसके बारे में सोच रहे हैं, खुद के बारे में, औरों के बारे में। तो वो एक व्यक्ति है, वो औरों के बारे में सोच रहा है, दासों के बारे में सोच रहा है, दास कल्याण के बारे में सोच रहा है, तो उस एक व्यक्ति की चलेगी। इच्छा में गुण देखा जाता है, संख्या महत्वपूर्ण नहीं है। तो सामान्य इच्छा संख्यात्मक नहीं है, मात्रात्मक नहीं है, बल्कि क्या है, ये गुणात्मक है। अब है कि क्या सामान्य इच्छा का प्रतिनिधित्व किया जा सकता है क्या? सामान्य इच्छा का निर्माण कौन करेगा? अपने यहां सामान्य इच्छा है सबके कल्याण के बारे में सोचना। तो हमारे यहां जो सामान्य इच्छा है वो हमारे प्रतिनिधि सोचते हैं। हमारे गांव का जो सरपंच है वो हमारा प्रतिनिधि, हमारे एमएलए हैं, हमारे एमपी हैं, ये हमारे प्रतिनिधि हैं और ये सोचते हैं कि हमारा कल्याण कैसे होगा। तो ये औरों के बारे में सोचते हैं। रूसो ये कहता है नहीं, सामान्य इच्छा का प्रतिनिधित्व नहीं किया जा सकता, बल्कि सामान्य इच्छा क्या होती है, अप्रतिनिधित्वकारी होती है। प्रत्येक व्यक्ति अपने पास रखेगा इच्छा को। जब सामाजिक समझौता हुआ तो सभी लोगों ने अपने अधिकारों का एक ढेर कर दिया कि ये लो सारे अधिकार। होब्स के समय क्या हुआ, एक समझौता हुआ, लोगों ने अपने सारे अधिकार थे वो लेवियाथन को सौंप दिए, कॉमनवेल्थ को सौंप दिए। दूसरा लोक, लोक के समय दो समझौते हुए, लोगों ने अधिकार किसी को नहीं सौंपे, सरकार को सिर्फ अधिकारों की रक्षा का काम सौंप दिया। तीसरा रूसो, रूसो कहता है कि सामान्य इच्छा के रूप में सारे अधिकार इकट्ठे किए गए, सारे लोग इकट्ठे हुए, अपने अधिकार इकट्ठे किए, अब ढेर लगा अधिकारों का, उसके मालिक वो सारे लोग हैं।
तो सामान्य इच्छा अप्रतिनिधित्वकारी होती है, ये व्यक्ति खुद अपने पास रखेगा अपनी इच्छाओं का निर्माण। देखिए पहले हम ये बताऊंगे सामान्य इच्छा का प्रकटीकरण कैसे होता है। आपको जनता का कल्याण करना है, सबका कल्याण करना है, तो कानून बनाए जाते हैं इसके लिए। तो कानून क्या हमारे प्रतिनिधि बनाएंगे क्या? नहीं। रूसो कहता है कानून प्रतिनिधि नहीं बनाएंगे, बल्कि कानून जनता खुद बनाएगी। देखिए प्रत्यक्ष लोकतंत्र में यही होता है, और रूसो प्रत्यक्ष लोकतंत्र का समर्थक है, वो प्रतिनिधियात्मक लोकतंत्र का विरोधी है जो आजकल चलता है भारत में, ब्रिटेन में, अधिकांश देशों में यही चलता है, स्विट्जरलैंड को छोड़ के। स्विट्जरलैंड में आज ही प्रत्यक्ष लोकतंत्र चलता है। किसी भी विचार को, कानून को बनाने और लागू करने से पहले जनता से पूछा जाता है, उनकी इच्छा जानी जाती है, तो वो है सामान्य इच्छा। तो सामान्य इच्छा है ये व्यक्ति खुद प्रकट करेगा। लेकिन फिर है क्या स्वतंत्रता? क्या है कि स्वतंत्रता है सामान्य इच्छा का पालन करना। आप सबने मिलकर एक कानून बनाया, अब आपको उसका कानून का पालन करना ही पड़ेगा, नहीं करोगे तो आपको उसको लिए बाध्य किया जाएगा। अभी मैं बताऊं, फिर मैं फिर आपको शीर्ष लेवियाथन बाद में समझाऊंगा। पहले मैं बताऊं स्वतंत्रता क्या है कि स्वतंत्रता है सामान्य इच्छा का पालन करना। आप सारे मोहल्लावासी इकट्ठे हुए और एक कानून बनाया कि कोई भी गली में कचरा नहीं डालेगा, कानून बन गया, आप सब इकट्ठे थे, सबने बनाया था। एक व्यक्ति ने एक्चुअल will लाया अपने अंदर, स्वार्थी कि मैं तो स्वतंत्र हूं कुछ भी करने के लिए, तो उसने क्या किया, मैं तो कचरा डालने के लिए स्वतंत्र, उसने गली में कचरा डाल दिया। अब वो मूर्ख ये नहीं जानता कि गले में कचरा डालने से उसका भी नुकसान होगा। अब उसको दंडित किया जाएगा, उसको स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा। तो ये है कि स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा, यही है विरोधाभासी स्वतंत्रता। तो सेबाइन ने कहा है कि रूसो की जो स्वतंत्रता है वो पैराडॉक्स ऑफ फ्रीडम है। ये बहुत ही पूछा जाता है कि विरोधाभासी स्वतंत्रता या स्वतंत्रता के विरोधाभास से कौन संबंधित है, तो वो संबंधित है जे जे रूसो। ये बहुत ही बार पूछा जाता है। और ये सेबाइन ने कहा है कि रूसो की स्वतंत्रता विरोधाभासी है। तीसरा ये मुद्दा आता है कि सामान्य इच्छा का प्रतिनिधित्व नहीं किया जा सकता। तो यानी सामान्य इच्छा की आप अवहेलना नहीं कर सकते, ये निरंकुश होती है। निरंकुश क्यों हो गई है? क्योंकि आप उसको पालन करना पड़ेगा। जब सामान्य इच्छा का निर्माण हो रहा था, कानून का निर्माण हो रहा था, तो आप सबसे पूछा गया था कि कानून निर्माण क्या करे, जनता ने कानून का निर्माण खुद किया। अब कानून निर्मित हो गए, आप सबने बनाए हैं। आपने क्लास में ये कहा कि कल से कोई भी क्लास में कचरा नहीं करेगा, सब क्लास वासियों ने निश्चय किया, सब कक्षा के बच्चों ने। और अगले दिन एक बच्चा क्या कर रहा है कि मैं तो स्वतंत्र हूं कुछ भी करने के लिए, मतलब कचरा तो टॉफी के कचरा है या गुटके का जो भी है आपका, वो तो मैं यहीं डालूंगा। तो उसको बाध्य किया जाएगा उस कचरे को उठाने के लिए, नहीं उठाया तो उसको दंडित किया जाएगा, यानी उसको समझाया जाएगा कि इससे तेरा भी नुकसान है। इसका मतलब आप सामान्य इच्छा की अवहेलना नहीं कर सकते, आपको उसको सामान्य इच्छा की बातें माननी ही पड़ेगी, आपको सिविल सोसाइटी के कानून मानने ही पड़ेंगे।
तब हम कहते हैं कि लेवियाथन ही है ये, लेकिन ये प्रतिनिधित्वकारी नहीं है, इसका क्या काट दिया गया है? सिर। तो हर्नशा ये कहते हैं कि जैसा लेवियाथन निरंकुश है वैसी सामान्य इच्छा है। आप लेवियाथन की बात भी नहीं टालते, टाल सकते और सामान्य इच्छा की बात भी नहीं टाल सकते। सामान्य इच्छा संप्रभुता है राज्य की। बस इतना ही है कि इस लेवियाथन का क्या काट दिया गया है? सिर काट दिया गया है, कोई इसका प्रतिनिधि नहीं है। देखिए सेम चित्र बना हुआ है, जो चित्र लेवियाथन के मुख्य पृष्ठ पे वही सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक के मुख्य पृष्ठ के ऊपर रूसो वाले पे, लेकिन उस लेवियाथन के क्या नहीं है? सिर नहीं है। इसका तात्पर्य सामान्य इच्छा का प्रतिनिधित्व नहीं किया जा सकता। तो ये लेवियाथन की तरह निरंकुश है, लेकिन ये इसके सिर नहीं है। तो मैंने आपको सामान्य इच्छा के बारे में बता रहा कि सामान्य इच्छा क्या है, स्वतंत्रता के बारे में बताया कि स्वतंत्रता सामान्य इच्छा का पालन करना है। फिर मैंने कहा रूसो प्रत्यक्ष लोकतंत्र का समर्थक है, इसकी जो संप्रभुता वो लोकप्रिय है, यानी संप्रभुता किसके पास है? जनता के पास है। फिर है सामान्य इच्छा की आलोचना। क्या आलोचना की जाती है? तो ड्यूगिट की आलोचना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये कहता है रूसो जैकोबियन निरंकुश तंत्र और सिजेरियन तानाशाही का जनक है। अब जैकोबियन क्लब का रोबेस्पियर था। सत्रह सौ नवासी में क्रांति हो गई फ्रांस में, और फ्रांस की क्रांति के बाद वहाँ थोड़े समय बाद जैकोबियन क्लब का, जैसे अपने आरएसएस क्लब है वैसे जैकोबियन क्लब का एक व्यक्ति था, मतलब एक दबाव सो मान लीजिए, कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं आरएसएस ही हो वो। <laughs> तो उसका एक व्यक्ति था जिसका नाम था रोबेस्पियर। रोबेस्पियर ने कब्जा कर लिया फ्रांस की सत्ता पर, वहां का राष्ट्रपति बन गया। अब उसने कहा कि मैं जानता हूं कि फ्रांसवासियों की भलाई किसमें है, तो सामान्य इच्छा का निर्माण मैं करूंगा, भलाई कैसे है मैं निश्चय करूंगा। तो जो कोई भी रोबेस्पियर का विरोध करता था, रोबेस्पियर उसको मार दिया करता था। तो ये बहुत भारी निरंकुश था जैकोबियन क्लब का रोबेस्पियर। सिजेरियन तानाशाही, सीजर तानाशाह हो गया था रोमन गणतंत्र का। ये तब तक रहा जब तक कि उसके दोस्त ब्रूटस ने उसको तलवार से मार नहीं दिया था। तो इसको कहा था मैं जानता हूं कि रोम के लोगों की भलाई कायम है, तो मैं उनका भला करूंगा। तो आप कौन होते भला, जनता खुद निर्णय करेगी। तो रूसो की जो सामान्य इच्छा है, ड्यूगिट ये कहता है कि कई बार एक व्यक्ति कहता है, क्योंकि एक व्यक्ति की इच्छा भी हो सकती है ये, मैंने कहा ना कि रूसो की सामान्य इच्छा गुणात्मक है, ये एक व्यक्ति की इच्छा भी हो सकती है। तो एक व्यक्ति ये कह रहा है कि मेरी इच्छा है ना वो ज्यादा अच्छी है, तो तुम लोग उसके नियंत्रण में हो, तो, तो निरंकुश हो गया वो। तब ये कहा ड्यूगिट ने, ये बहुत ही पूछा जाता है, टर्लमोन की पुस्तक याद रखना, the origin of totalitarian democracy.
सर्वसत्तात्मक लोकतंत्र का ओरिजिन कैसे हुआ? तो ये कहा कि रूसो 20वीं शताब्दी में सर्वाधिकार का, टोटल टेररिज्म का, ये तानाशाही की अगली प्रवृत्ति है कि एक व्यक्ति समस्त चीजों पे कब्जा कर लेता है, जैसे हिटलर जैसे लोग हैं, स्टालिन जैसे लोग हैं, धर्म के जीवन के प्रत्येक भाग पे कब्जा करना सर्वाधिकारवाद कहलाता है। कि इसका बौद्धिक अग्रदूत है, यानी इसकी जो सामान्य इच्छा की जो प्रवृत्ति है वो बहुत ही खतरनाक है, ये निरंकुशतावाद पैदा करते हैं, क्योंकि कोई भी व्यक्ति सामान्य इच्छा की बात टाल नहीं सकता। तो ड्यूगिट ने, जेएल टोलमैन ने क्या कहा, अल्फ्रेड कोबान कहता है कि तानाशाही सामान्य इच्छा के लोकतंत्रीय सिद्धांत का तार्किक ऐतिहासिक परिणाम है। सामान्य इच्छा का देखिए निर्माण तो होता है वो लोकतांत्रिक पद्धति से होता है, आप खुद देख रहे हैं कि सारे लोग मिलकर और सामान्य इच्छा का निर्माण करते हैं, लेकिन एक बार सामान्य इच्छा निर्मित हो गई तो वो फिर कैसी होगी कि वो फिर तानाशाही होगी, क्योंकि आप उसकी बात टाल नहीं सकते। तो अल्फ्रेड कोबान ने ये कहा कि अगर सामान्य इच्छा को मानोगे तो इसका तार्किक परिणाम तानाशाही निकलेगा और कुछ नहीं निकलेगा। तो हमने ये सामान्य इच्छा की आलोचना की, बहुत ही पूछा जाता है कि ड्यूगिट ने क्या कहा, टोलमैन ने क्या कहा, अल्फ्रेड कोबान ने क्या कहा। तो ये हमने रूसो के बारे में बड़ी बड़ी बातें जानी। अब हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे। एक लेख है लियो स्ट्रोस का जो सत्रह सौ पिचहत्तर में आया था, लेख है ये, नाम है थ्री वेव्स ऑफ मॉडर्निटी, आधुनिकता की तीन लहरें। तो ये तीन लहरें कब आई? तो ये कहता है प्रथम लहर आधुनिकता की लेके आया मैकियावेली, आधुनिकता की दूसरी लहर लाया रूसो, और तृतीय लहर लाया जर्मनी का एक बहुत बड़ा दार्शनिक था नीत्शे, जिसकी बहुत महत्वपूर्ण थ्योरी है। हमें तो क्योंकि ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, आगे सिर्फ कोई एक विचारक पढ़ते हैं पर अरविंदो घोष तब पता चलती है। सुपरमैन, नीत्शे का बहुत महत्वपूर्ण वाक्य है कि ईश्वर मर चुका है, गॉड is dead. तो ये तीन लहरें चली आधुनिकता की, मॉडर्निटी की, लियो स्ट्रोस कह रहा है। तो प्रथम लहर का ये भी क्वेश्चन आता है, एक बार ये क्वेश्चन आया हुआ है कि आधुनिक, लियो स्ट्रोस के अकॉर्डिंग आधुनिकता की दूसरी लहर का प्रणेता कौन है, तो वो कौन है? जे जे रूसो है। तो आप तीनों को याद कर लें। प्रथम लहर का मैकियावेली, ये भी तो पूछ सकते हैं कि लियो स्ट्रोस ने प्रथम लहर का किसको बताया, मैकियावेली को। ये हमने रूसो के बारे में बड़ी बड़ी बातें जानी। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवाता हूं रूसो के बारे में। ये देखिए, राष्ट्रीय असेंबली का पागल सुकरात किसने कहा है? आपके निन्यानवे परसेंट आप सही उत्तर देंगे। देखिए किसने कहा है? एडमंड बर्क ने। लियो स्ट्रोस ने कुछ और ही कहा है। फ्रांसीसी बेकन ने ऐसा कुछ नहीं कहा। वाल्टेर ने यह जरूर कहा कि रूसो की बातें सुन के मेरी इच्छा होती है कि मैं पैरों वैरों पे चलने लगूं, ऐसा कुछ कहा। रूसो ने असमानता के कौन से दो प्रकार बताए? आप देखिए कौन से बताए।
ये दो प्रकार बताएँ, प्राकृतिक व परंपरागत, जो ईश्वर की देन है, जो समाज की देन है। तीसरा है, ड्यूगिट के अनुसार रूसो जैकोबियन निरंकुश तंत्र व सिजेरियन तानाशाही के जनक है। क्या ये वाक्य ठीक है? अभी करके हटे, बिल्कुल ठीक है। जेल टोलमैन के अनुसार रूसो आधुनिकता की दूसरी लहर का प्रवर्तक है। नहीं, टोलमैन तो ने तो इसे नहीं बोला, ये ये बात तो कही है लियो स्ट्रोस ने अपने लेख के अंदर। तो दूसरा वाक्य गलत है। तो उत्तर क्या हुआ? सिर्फ ये पहला वाला वाक्य सही है, ड्यूगिट वाला, टोलमैन वाला नहीं है। कथन, रूसो ने तर्क के प्रति विद्रोह करते हुए कहा कि चिंतनशील या विचारवान व्यक्ति एक पतित पशु है, निकृष्ट पशु है। रूसो का मानना था कि ज्ञान, विज्ञान, कला, विवेकशीलता के विकास ने मनुष्य को अहमवादी, स्वार्थी व भोगवादी बना दिया है। तो पतित पशु ऐसा ही होता है। इसी की नीचे व्याख्या की गई, आप खुद देखिए कि सेम, आप देखिए क्योंकि लगाएँगे, कई ये सोचते हैं कि कथन कारण वाले हैं, वैसे बीच में क्योंकि लगाओ, क्योंकि लगाते ही रूसो ने ये कहा कि वो पतित पशु है क्योंकि रूसो का मानना था कि ज्ञान विज्ञान से मनुष्य ऐसा हो जाता है। तो बिल्कुल सही है, क्योंकि लगभग 10-20% पे सही बैठता। आप ध्यान रखना, हरेक कोई क्वेश्चन यहां क्योंकि लगाने से सही नहीं होता, ये आप ध्यान रखना। कोई 10 एक परसेंट मुश्किल से सही होते हैं, लेकिन आप ये देखेंगे कि यही बातें नीचे इनकी व्याख्या की गई है। तो कथन कारण वालों का क्या करें? कथन कारण वाले में आप ध्यान रखें कि हर एक एक क्वेश्चन है वो दूसरे से अलग प्रवृत्ति का होता है, प्रकृति का होता है, तो हर एक क्वेश्चन में अलग तर्क लगाने पड़ते हैं आपको। इनका कोई साइंटिफिक वो तरीका नहीं है, आप प्रैक्टिस करते जाएं, एक दिन फिर और क्लास लेंगे इस मुद्दे के ऊपर। तो ए और आर दोनों सही है, सही व्याख्या कर रहा है ये वाला है। तो आपने रूसो में रुचि ली होगी। आपसे मैं निवेदन कर रहा हूं कि आप इस कलयुग में तर्क के प्रति विद्रोह मत करना, वरना हो सकता है भूखे मरने के चांस आ जाए। मैंने देखा है कि जो व्यक्ति जितना ज़्यादा बोलता है कि मैं तो जनता की भलाई करूंगा, ये करूंगा, ऐसे व्यक्तियों से तो आप विशेष करके सचेत रहें जो समाज भलाई के ठेकेदार बनने की कोशिश करते हैं। खुद की तर्क बुद्धि का प्रयोग करें, भीड़ के साथ नहीं चलें, भेड़पन है जितना भी उसको दूर कर दें, क्या अच्छा है क्या बुरा उसको समझना सीखें और सोशल मीडिया के प्रभाव से मुक्त रहें। सोशल मीडिया पे निन्यानवे परसेंट खबरें गलत आती है। हिंसक नहीं हो, धार्मिक कट्टरता नहीं लाएं, सौहार्द और बंधुत्व के भाव अपने अंदर रखें।
रूसो के बारे में पढ़ें आप, जब भी आपको मौका मिले इसकी जीवनी जरूर पढ़ें आप। Thank you. अब हम एक मजेदार विचारक की चर्चा करेंगे और, और वो है महान उपयोगितावादी विचारक जर्मी बेंथम। जर्मी बेंथम का ये कहना था कि इस संसार में अगर सुधार करना है तो वो कानूनों के माध्यम से हो सकता है, कानून ही सुधार का एकमात्र तरीका है। तो ऐसे ही एक ब्रिटिश महान उपयोगितावादी जर्मी बेंथम की हम चर्चा करेंगे। जर्मी बेंथम को सेबाइन ने दार्शनिक आमूल परिवर्तनवाद, फिलोसॉफिकल रेडिकलिज्म का प्रणेता कहा है। इसका तात्पर्य ये है, आगे हम समझेंगे, तो सेबाइन ने कहा है कि कितना महान परिवर्तन कर दिया था जर्मी बेंथम ने अपनी तर्क प्रणाली के द्वारा तात्कालिक व्यवस्था के अंदर, और क्या उसने उम्मीद की थी, तो उसको बोलते हैं रेड फिलोसॉफिकल रेडिकलिज्म। ये है रचनाएं, the theory of legislation, fragments of government, 1776। ये ब्लैकस्टोन ने एक पुस्तक लिखी थी न्याय और कानूनों के ऊपर, उसके ऊपर ये टीका लिखी हुई है, और ये बेंथम ने अपने नाम से नहीं लिखी थी, किस, किसी और नाम से लिखी थी, लेकिन बाद में लोगों को पता चल गया कि बेंथम ने लिखी है। उसके बाद बेंथम बहुत ज़्यादा फेमस हो गया और उसको हम जूरिप्रूडेंस का, विधि शास्त्र का, कानून शास्त्र का न्यूटन बोलते हैं कि इसने ऐसी ऐसी विधियों के बारे में बताया कि वो आज भी लागू हो सकती हैं और आगे भी लागू होती रहेगी। Theory of punishment and rewards, rational of evidence, ये इनकी अंतिम पुस्तक थी। ये चूंकि बूढ़े हो गए थे तो इसको पूरा नहीं कर पाए, तो इसका फिर बाद में पूरा संपादन करके छपवाने का काम जेएस मिल ने किया था। तो कई बार ये पूछ सकते हैं कि निम्नलिखित में से जर्मी बेंथम की कौन सी पुस्तक है जो उनके शिष्य के संपादकत्व में पूर्ण हुई, वो है रैशनल ऑफ एविडेंस। तो ये पुस्तक जरूर याद रखें, फ्रेगमेंट्स ऑन गवर्नमेंट 1776। अब हम देखेंगे कि कैसे है व्यक्ति दार्शनिक आमूल परिवर्तनवादी जो सेबाइन बता के गया है। फिलोसॉफिकल रेडिकलिस्ट वो होता है जो पर, लगातार चल रही परंपराओं का विरोध करता है, उनकी जगह नई चीजें लेके आता है। तो स्थापित परंपराओं का विरोध करने वाला व्यक्ति था जर्मी बेंथम। उसने विरोध किया प्राकृतिक अधिकारों का। देखिए होब्स ये कह रहा है कि जीवन का अधिकार प्राकृतिक अधिकार है। लोग ये कह रहा है जो प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत का पिता कहते हैं, जीवन स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार है वो प्राकृतिक अधिकार है। लेकिन बेंथम कहता है कोई भी अधिकार प्राकृतिक नहीं होता, ईश्वर प्रदत्त नहीं होता, बल्कि अधिकार जो होते हैं वो राज्य की देन होते हैं।
अधिकार राज्य देता है। हमें मूल अधिकार किसने दिए, कौन उनकी रक्षा करता है? तो राज्य ने दिया, राज्य उनकी रक्षा कर रहा है, प्रकृति ने थोड़ी दिए, ईश्वर ने नहीं दिए। तो प्राकृतिक अधिकारों का सबसे बड़ा विरोधी है वो है जर्मी बेंथम। ये कहता है कि ये अराजक भ्रम है, एनार्किल है ये, क्योंकि इसका तात्पर्य आप किसी अधिकार को ये कह दोगे कि ये अधिकार प्राकृतिक है, और हमें पता है कि प्राकृतिक अधिकार निर्बाध होते हैं, उन पर कोई बाधा खड़ी नहीं कर सकते, क्योंकि राज्य उनकी रक्षा करने के लिए, उन्हें बाधा डालने के लिए नहीं है। तो अगर कोई भी अधिकार अबाध हो गया और नियंत्रण मुक्त हो गया, वो अधिकार तो बहुत खतरनाक हो जाएगा। तो इसको अराजक भ्रम कहा है बेंथम ने। ये पूछता है कि किसने प्राकृतिक अधिकारों को अराजक भ्रम कहा है, एक क्वेश्चन। किसने इसको अलंकारिक बकवास, वह बैसाखियों पर टिकी हुई बकवास कहा है प्राकृतिक अधिकारों को, तो वो भी है वो जर्मी बेंथम। और फिर तो इसे समर्थन किसका किया? इसने समर्थन किया विधिक अधिकारों का। ये दो अधिकार सिद्धांत है, प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत और विधिक अधिकार सिद्धांत, जो एक दूसरे के उल्टे हैं। प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत तो ये कहता है कि जो अधिकार है वो ईश्वर और प्रकृति की देन है। विधिक अधिकार सिद्धांत कहता है नहीं है, वो राज्य की देन है। तो बेंथम विधिक अधिकार सिद्धांत का समर्थक है और राज्य के द्वारा प्रदत्त अधिकारों को हम सकारात्मक अधिकार बोलते हैं। तो ये सकारात्मक अधिकारों का समर्थन करता है। ये कहता है कि सामाजिक समझौता फालतू की बकवास है। आपको अगर राज्य को ये दिखाना है कि वो राज्य एक कृत्रिम इकाई है, मनुष्य ने अपने भलाई के लिए बनाया है, तो आप इतने बड़े समझौते वाली इस चक्कर को फैलाने की, इस फालतू में पुस्तकें लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये कहता है कि मैंने मिथ्या प्रलाप करने वालों के लिए, झूठा प्रलाप करने वालों को सामाजिक समझौते को त्याग दिया है। आप सीधे ही लिख दो ना, ये तो हमने बनाया है राज्य, ये तो कृत्रिम है, क्यों सामाजिक समझौते की इतनी बड़ी तर्क प्रणाली का विकास करो आप। और ये ईसाई नैतिकता का, धर्म का इनका विरोध करता है। ये कहता है नैतिकता वैतिकता ये कुछ नहीं होती जिनको लोक मानता है। ये कहता है कि नैतिकता है, धर्म है, ये तभी तक अच्छे हैं जब तक व्यक्ति के लिए उपयोगी है। अगर व्यक्ति को सुख दे रहे हैं तो तो ठीक है, अगर कोई नैतिकता की वजह से व्यक्ति दुखी हो रहा है तो ऐसी नैतिकता को तो त्यागना ही ठीक है। इसलिए हम कहते हैं कि फिलोसॉफिकल रेडिकलिस्ट है, जिसने प्राकृतिक अधिकारों का विरोध कर दिया जो कितने समय से चले आ रहे थे, होब्स के समय से, लेकिन डेढ़ सौ दो सौ सालों से जो परंपराएं चली आ रही थी उनको एकदम से इसने हटा दिया कि कोई प्राकृतिक अधिकार नहीं होते, कोई सामाजिक समझौता नहीं हुआ, कोई ईसाई नैतिकता नहीं है, कोई धर्म नहीं है। इतना बड़ा इसने परिवर्तन किया। इसलिए हम सेबाइन इसको दार्शनिक आमूलवादी बोलता है। आगे देखते हैं इसने और क्या किया। इसके उपयोगितावाद की चर्चा करते हैं।
उपयोगितावाद दरअसल उदारवाद का ही एक भाग है और उसको ज्यादा सही साबित करने के लिए आया है। जब उदारवाद की आलोचना होने लगी कुछ ज्यादा ही, और विशेष करके नकारात्मक उदारवाद की, तो फिर उसमें सुधार के लिए थोड़ा सा उपयोगितावाद आया। यह उसी का पार्ट। ये कहता है कि उपयोगितावाद का नारा है अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, कि कोई भी आप संस्था बनाओ, कोई भी कानून बनाओ, कोई भी निर्णय करो, कोई भी योजना बनाओ, किसी भी संस्था का निर्माण करो, तो ध्यान रखो कि उसके केंद्र में ये वाला सिद्धांत चलना चाहिए, ये वाला फार्मूला हो, अधिकतम लोगों का अधिकतम हित। आप कानून बना रहे हैं स्त्रियों के भले के लिए, तो ये देखो अधिकतम लोगों का अधिकतम हित हो रहा है क्या। आपने ये कहा कि आप स्त्रियों की तरफ देख नहीं सकते, जो भी पुरुष स्त्रियों की तरफ देखेगा उसको प्राणदंड मिलेगा। तो इसका मतलब स्त्रियां तो स्त्रियों की तरफ देखेगी। जब एक स्त्री अच्छी तरह तैयार होकर आती है तो मैंने क्लास में देखा है कि दूसरी लड़कियां उसकी तरफ जरूर देखती है, लड़के देखे या नहीं देखे, लड़कियां जरूर देखती है कि आज क्या पहन के आई है, और इसकी साड़ी मेरी साड़ी से ज्यादा सफेद कैसे, तो इसका मतलब ये तो अकल्याण हो जाएगा सबका। तो आप कोई भी नियम कानून संस्था जो कुछ भी बनाएं उसमें अधिकतम लोगों का अधिकतम हित होना चाहिए, इस सूत्र के अकॉर्डिंग बनाएं। आप कोई संस्था खड़ी करें, संसद खड़ी कर रहे हैं, संसद को द्विसदनात्मक बना रहे हैं, एक सदनात्मक बना रहे हैं, जैसा भी बना रहे हैं, आप ये देखें कि क्या वो अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख कर रही है क्या। चलिए ब्रिटिश राजा की चर्चा करते हैं कि राजतंत्र, कि राजतंत्र से राजा को तो फायदा होता है लेकिन प्रजा राजा को पसंद नहीं करती, इसलिए राजतंत्र को हटा देना चाहिए, क्योंकि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख पे राजतंत्रात्मक संस्था वो खरी नहीं उतरती। बेंथम का ये कहना। दूसरा कि बेंथम ये कहता है कि व्यक्ति के दो मालिक होते हैं, एक सुख होता है और दूसरा दुख होता है। ये तीन विचारक ऐसी बातें बोलते हैं। एक है अरस्तु जो कहता है यूडिमेनिया, हर एक व्यक्ति सुख चाहता है, वो नैतिक और भौतिक सुख चाहता है। दूसरा है होब्स, होब्स भी यही बातें करता है। तो बेंथम से पहले ये सारी बातें कि व्यक्ति दो चीजों से चलता है, सुख और दुख से, सुख प्राप्त करना चाहता है और दुखों से बचना चाहता है, ये होब्स पहले ही चर्चा कर गया है। बस बस ये है कि होब्स ने लेवियाथन खड़ा कर दिया सुख दुख के चक्कर में, और ये कहा जाता है कि बेंथम ने कुछ नहीं किया, होब्स के लेवियाथन के नाक में नकेल डाल दी, बाकी है वो भी सुख और दुख का को मानने वाला कि संसार में दो नियामक प्रवृत्तियां हैं, सुख और दुख। हर एक व्यक्ति सुखों को प्राप्त करना चाहता है और दुखों से बचना चाहता है। तो आप ऐसा काम करें, कोई भी संस्था कोई भी कानून ऐसा हो जो लोगों का सुख बढ़ाए और दुखों को कम करे।
तो सुख भी कौन से, तो सबसे बड़ी बात है कि कार्लाइल को एक बार छोड़े कि सुख होते हैं, ये होते हैं मात्रात्मक। इसका तात्पर्य है कि सुख नापे जा सकते हैं, सुख कलन किया जा सकता है। सुख कलन होता है सुखों को नापना, क्योंकि जो मात्राएं होती है उसको नाप सकते हैं। पानी है वो लीटर में नापा जा सकता है, लंबाई है वो सेंटीमीटर में या फिर मीटर में, किलोमीटर में नापी जा सकती है, डेंसिटी नापी जा सकती है। तो वैसे ही सुख और दुख भी नापे जा सकते हैं। किसी भी कानून को, किसी भी संस्था वो सुख दे रही है दुख दे रही है, ये नापा जा सकता है। अगर वो सुख दे रही है तो वो रहनी चाहिए, दुख दे रही है उसको हटा देना चाहिए। तो सुख मात्रात्मक होते हैं। तब बहुत जोरदार बात कहता है बेंथम कि सुखों में कोई भेद नहीं होता, सुखों में सिर्फ मात्राओं का भेद होता है। कि एक व्यक्ति मिस्र का इतिहास लिख रहा है, बेंथम कह रहा है, और दूसरा व्यक्ति जुआ खेल रहा है। तो देखिए मिस्र का इतिहास कितना रोमांचित करता है और एक व्यक्ति को जुआ रोमांचित करता है कि मैं जीतूंगा या हारूंगा। तो बेंथम को कहना है कि दोनों रोमांच बराबर हैं। अगर आपको जुए में ज्यादा रोमांच मिल रहा है तो जुआ भी अच्छा काम है, तो इससे सुख मिल रहा है आपको। अगर आपको आनंद आ रहा है मिस्र का इतिहास पढ़ने लिखने में तो वो कीजिए आपको। तो ये कहता है जितना पुष्पिन है और काव्य पाठ है, पुष्पिन होता है कंचे खेलना, बच्चों का खेल है कोई, तो पुष्पिन जो कि एक निहायती घटिया सा खेल है और दूसरी तरफ है गंभीर काव्य पाठ, ये दोनों बराबर है, इनमें कोई अंतर नहीं है। एक में बुद्धि है, दूसरे में भोग है। तो अगर दोनों में सुख मिल रहा है तो दोनों बराबर है। तो सुख बराबर होते हैं, सुखानुभूतियां सब बराबर होती है, ये मात्रात्मक होती है। सुख दुख में अंतर नहीं होता कि ये नैतिक सुख है तो कोई कहता है मुझे ईश्वर मिल गया वो सुख बड़ा है, और कोई कह रहा है नहीं मुझे खाने को रसगुल्ला मिल गया वो सुख बड़ा है। तो वो कहता है सुख सारे बराबर है। बस आप मात्राएं देखिए कि आपको ज्यादा सुख कहाँ मिल रहा है, ईश्वर प्राप्ति में, रसगुल्ले में। अगर आपको रसगुल्ले खाने में ज्यादा आनंद मिल रहा है बजाय ईश्वर प्राप्ति के, तो आप रसगुल्ला खाइए, वो काम कीजिए आप। और ये कह रहा है कि चूंकि सुख मात्रात्मक है, इसे जो मात्राएं होती है उनको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो सुखों का फैलेसीज होते हैं, सुख सुख कलन किया जा सकता है। सबसे महत्वपूर्ण सुख मात्रात्मक होते हैं, सुखों को नापा जा सकता है। फिलोसफिक कैलकुलेशन किसका है, सुख कलन का सिद्धांत किसका है, बेंथम का है। परिणामवाद, परिणामवाद है उपयोगितावाद। परिणामवाद का तात्पर्य है कि आप जो भी काम करेंगे उसमें रिजल्ट देखेंगे। देखिए गीता अलग है, गीता फल निरपेक्ष है, परिणाम निरपेक्ष है। रोल्स का न्याय सिद्धांत फल और परिणाम निरपेक्ष है, लेकिन उपयोगितावाद ये परिणामवाद पे बल देता है कि रिजल्ट देखो आप।
परिणाम क्या आ रहा है? अगर परिणाम अच्छा आ रहा है तो वो काम करो, परिणाम अच्छा नहीं आ रहा है तो वो काम मत करो। गीता कहती है तो, तो काम कर, फल की चिंता मत कर। ये कहते हैं पहले फल की चिंता करो, काम बाद में करो। और फल क्या है? अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। तो बहुत ही कई बार पूछा जाता है कि लोग क्यों करते हैं कानून का पालन, कि वो भय की वजह से नहीं करते कि हमें राज्य दंड देगा, बल्कि वो क्या करते हैं कि वो देखेंगे कि आज्ञा पालन से लाभ ज्यादा है या हानि ज्यादा है, क्या हो रहा है। आपको सरकार ने ये कहा कि आपको हेलमेट पहनना अनिवार्य है, ऐसा एक कानून बना दिया, तो क्या आप पुलिस वाले के भय से हेलमेट पहनते हैं क्या? तो बेंथम कहता है ऐसा नहीं होता। ये ये बहुत ही पूछा जाता है कि क्यों मानते हैं। वो कहते हैं कि अगर आप हेलमेट पहनोगे तो सिर्फ आपको ये होगा कि हेलमेट के हजार रुपए देने पड़ेंगे। दूसरा, अगर आपने हेलमेट नहीं पहना तो क्या होगा कि हर बार आपकी रसीद काटी जाएगी। अगर महीने में आपको दो बार ही पकड़ लिया तो आपकी दो हजार की तो रसीद ही काट दी। तो आपको हेलमेट पहनने से लाभ ज्यादा हो रहा है और हानि कम हो रही है। इसलिए अगर आपको यह लगे कि मेरी कोई रसीद नहीं काटेगा और मैं तो, तो आप बिल्कुल नहीं पहनेंगे, फिर क्यों मैं हजार रुपए लगाऊं। तो आज्ञाकारिता करने से पहले लाभ और हानि देखी जाती है। इसको कहते हैं हम परिणामवाद, लाभ हानि सोच के कोई काम करना। तो उपयोगितावादी दर्शन है वो सुखवादी दर्शन है। सुखवादी हेडोनिज्म होता है। हेडोनिज्म का तात्पर्य यह है कि व्यक्ति को येन केन प्रकारेण सुख मिलने चाहिए, और सुखों में भी यह कहता है कि भौतिक और नैतिक और आध्यात्मिक सुखों में अंतर नहीं होता। एक सूअर है वो लिटने में आनंद पा रहा है और सुकरात है वो सत्य बोलने में आनंद पा रहा है, तो ये कहता है दोनों ही आनंद बढ़िया है। तब सुखवाद है, ये खतरनाक सिद्धांत है। कार्लाइल कहता है इसको, वो पिग फिलोसॉफी बोलता है, सुअर दर्शन बोलता है, क्योंकि जो बेंथम का बल है वो भौतिक सुखों के ऊपर ज्यादा है, संपत्ति के ऊपर ज्यादा है। इसलिए कार्लाइल ने जो बेंथम का सुखवाद है उसको पिग फिलोसॉफी, सुअर दर्शन का, ये क्वेश्चन बहुत ही पूछते हैं, क्योंकि सुख भौतिक है, क्योंकि सुख मात्रात्मक है, इस वजह से ये कहा जाता है। तो हमने उपयोगितावाद देखा, अब देखते हैं मुख्य विचार क्या है। तो ये है मुख्य विचार। ये पहली बार एक व्यक्ति एक वोट एक मोल, ये कहा बेंथम ने। गुप्त मतदान का समर्थन किया, लॉर्ड सभा का विरोध किया, क्योंकि लॉर्ड सभा अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख पे खरी नहीं उतरती, बल्कि इसे लॉर्ड्स हैं जो संख्या में अत्यंत कम है, उनको तो आता है आनंद, उनको तो सुख मिलता है, और अधिकांश प्रजा उन लॉर्ड्स को देख के और हीन भावना का शिकार हो जाती है। जैसे लाल बत्ती क्या करती है, लाल बत्ती आप विश्वास नहीं करेंगे, अगर किसी भी हमारे उस दोस्त को जो ट्रैफिक कंट्रोल करता है, अगर उसने लाल बत्ती वालों को पकड़ के उनके चालान काट दी ना, तो उसके लाखों प्रशंसक तैयार हो जाएंगे, आप देखेंगे। तो लाल बत्ती एक व्यक्ति को सुख देती है, बाकी निन्यानवे व्यक्ति है ना उनको दुख देती है वो लाल बत्ती है जो। तो वैसे ही लॉर्ड सभा है, लॉर्ड सभा का विरोध करता है क्योंकि अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख पे खरी नहीं उतरती, और वैसे ही वो राजतंत्रात्मक शासन का विरोध करता है और गणतंत्र का समर्थन करता है। वो एक ही है सबके पीछे। फिर है एक पेनोप्टिकन योजना है, वो कहता है कानूनों का ऐसा प्रचार करो, कानूनों को इतनी सामान्य भाषा में लिखो और हर एक व्यक्ति को समझा दो, तो फिर व्यक्ति अपने आप ही कानून का पालन कर लेंगे। ये कहते हैं कानून इतने क्लिष्ट बनाए जाते हैं कि वो लोगों के समझ में नहीं आते। आप खुद देख लीजिए, आरटीई राइट टू एजुकेशन एक कानून है, पचासों पेज है, आपको पढ़ाने के लिए शिक्षक रखा हुआ है एक कि आरटी पढ़ाओ जो फिर जो तैयारी कर रहे हैं उन बच्चों को। तो एक कानून है, सिंपल भाषा में लिखो ना उसको, आप छोटा से लिख दो ताकि हर एक आदमी को, हर एक बच्चे को पता हो उसका। तो ऐसा ही एक पेनोप्टिकन करके एक योजना है, वो अलग प्रकार से है थोड़ी सी, कि आप क्या करो। ये बेंथम जो थोड़ी देर पहले मैं कानून सिंपल भाषा में लिखो, ये सब बेंथम की बातें बता रहा था। पेनोप्टिकन योजना ये जेल सुधार के बारे में है। कई बार स्कूल भी ऐसे बने होते हैं कि प्रिंसिपल का ऑफिस बिल्कुल बीच में होता है, तो बच्चों को ये लग रहा है कि बीच में जो प्रिंसिपल का कमरा है वो हमें देख रहा है। जैसे ये है कि चारों तरफ आप कमरे बना दो, बीच में प्रिंसिपल का ऑफिस बना दो, तो सारे बच्चे ना इस गैलरी में नहीं आएंगे, क्लास में चुपचाप बैठे रहेंगे। उनको ये लगेगा कि यहाँ जो बैठे हुए प्रिंसिपल है ये सब जगह नजर डाले हुए हैं, चाहे प्रिंसिपल सो रहे हो कमरे के अंदर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसी जेल में रखोगे आप। तो मिशेल फूको कहता है कि ये जो इसकी पेनोप्टिकन योजना है कि आप कानूनों को इस हिसाब से कर दो, लोगों के दिमाग में घुसा दो कानून, कि लोग फिर कानूनों का वो तोड़ेंगे नहीं कानूनों को। मिशेल फूको कहता है कि विद्यालय के शिक्षक क्या करते हैं, विद्यालय के शिक्षक बच्चों को ठोक पीट के और कानून का पालन करना सिखाते हैं। अरे तू आज सड़क के दूसरी साइड क्यों चल रहा था रे बच्चे, यहाँ तू आज जोर से क्यों बोला, तू आज क्वेश्चन क्यों नहीं याद करके आया, तूने इस सवाल को ऐसे ही क्यों किया। उन पे इतना भारी नियंत्रण करते हैं वो कि वो बच्चे जब बड़े होते हैं तो अपने आप ही पुलिस वालों को इनसे देख के डरने लगते हैं। उनके मन में अपने आप ही अनुशासन आ जाता है, परतंत्रता आ जाती है, गुलामी आ जाती है, और वो परंपराओं को तोड़ने की कोशिश नहीं करते। आप जब भी किसी चौक चौराहे से निकलेंगे और आपको ये पुलिस वाले देख दिखेंगे ना, तो आप मेरे खुद के मन में ऐसा पैदा होता है कि कहीं मेरी रसीद नहीं काटते। ये भय के प्रतीक हैं ये सारे, जो आपकी स्वतंत्रताओं को बाधित करते हैं। जैसे पेनोप्टिकन योजना में, जेल सुधार की योजना में आप क्या करते हैं कि बीच में एक संतरी खड़ा कर देते हैं। अब आपको राउंड लगाने की जरूरत नहीं है। लोग ये सोचते हैं कि मीनार पे जो संतरी खड़ा है, चारों तरफ जो कोठरियां, वो लोग सोचते हैं संतरी हमें ही देख रहा है, बाद में संतरी को हटा दो चाहे। यानी कानूनों को आदमियों के दिमाग में घुसा दो, फिर वो कभी भी कानून नहीं तोड़ेंगे। तो ये कहते हैं ये तो पूंजीवादी राज्य की दंड व्यवस्था का उच्चतम रूप है। मिशेल फूको ये बोला। सिंपल रूप में समझाता हूं।
आपकी स्वतंत्रता को रोकने का तरीका क्या है? चलिए आप अपनी दोस्तों के साथ गए या अपनी महिला मित्र के साथ गए या कोई किसी पुरुष मित्र के साथ गए, आपने ये देखा चलो बैठ के बातें करते हैं, हाथ में हाथ डाला, इतने में वहां लिखा है कि आप कैमरे की नजर में हैं, चाहे सीधा ही कागज ही लगा हुआ है, कैमरा है ही नहीं आसपास। अब आप अरे दूर हो भाई, दूर हो, दूर हो, कैमरे की नजर में हो। तो ये क्या है? ये आपकी स्वतंत्रताओं को रोकने का एक तरीका है। ये जो जगह जगह कैमरे लग गए हैं, आपके सोशल मीडिया के ऊपर जो कुछ आप लिख रहे हैं वो सारा का सारा फिल्टर हो रहा है, उसका उपयोग किया जा रहा है, दुरुपयोग किया जा रहा है। तो हमारी जो निजी जीवन की स्वतंत्रताएं बाधित हो गई, जैसे ही को किसने कर दी, पेनोप्टिन ने। तब मिशेल फूको इसके लिए ये बात बोलता है, ये बेहद महत्वपूर्ण है कि मिशेल फूको ने ये किसके बारे में कहा, तो बेंथम की पेनोप्टिन योजना के बारे में कहा। अब क्वेश्चन करते हैं, अब ये आ गया कि किस विचारक ने बेंथम को दार्शनिक आमूल परिवर्तनवाद का प्रणेता कहा है? मैं पीछे पढ़ा के गया हूं, सेबाइन ने। बेंथम द्वारा किस अवधारणा विचार प्रणाली का विरोध नहीं किया गया? देखिए, इसने प्राकृतिक अधिकारों को अराजक भ्रम कहा, सामाजिक समझौते को बकवास कहा, इसने ईसाई नैतिकता का विरोध किया और विधिक अधिकारों का इसने किया है समर्थन। तो इसका सही उत्तर है ये ये वाला है, ये तीनों ही उत्तर इसके नहीं है। बेंथम की विचार प्रणाली से क्या असंगत क्या है? फिलोसॉफिक कैलकुलेशन है, सुख कलन है, प्राकृतिक अधिकार अराजक भ्रम है, ये भी कहा है। एक व्यक्ति एक वोट एक मोल का सिद्धांत भी दिया है, लेकिन खुला मतदान नहीं है, बल्कि कौन सा मतदान है? गुप्त मतदान है। ये असंगत है। मिशेल फूको ने बेंथम की किस योजना को पूंजीवादी व्यवस्था की दंड व्यवस्था का उच्चतम रूप कहा है? कि पूंजीवाद कैसे कब्जा कर लेता है लोगों के मस्तिष्क के ऊपर, बुर्जुआ प्रणाली है वो। तो आप फट से बता देंगे इसके बारे में, वो है जेल सुधार वाली पेनोप्टिकिन योजना। अब है कथन एक कि कार्लाइल के अनुसार बेंथम का जो सुखवादी दर्शन है वो पिग फिलोसॉफी है। कारण आर, क्या कि व्याख्या कर रहा है कि नीचे वाला कि बेंथम सुख को मात्रात्मक मानता है तथा वह भौतिक व नैतिक सुखों में अंतर नहीं करता। अब आप देखें, देखिए बिल्कुल सही है कि सुअर दर्शन इसीलिए कहा गया है क्योंकि बेंथम ने सुखों को मात्रात्मक माना है, गुणात्मक नहीं माना। वो कहता है भौतिक सुख है वो महत्वपूर्ण है, नैतिक सुख जरूरी नहीं कि वही महत्वपूर्ण हो। इसलिए कार्लाइल ने उसके दर्शन को पिग फिलोसफी का है, क्योंकि लगाने से ये लगभग सही हो गया है, हर एक में क्योंकि नहीं लगाए मैंने आपसे कहा था। तो ये बिल्कुल इसी ऊपर वाले लाइन के नीचे वाले लाइन व्याख्या कर रही है, तो इसका उत्तर ए है कि इसकी सही व्याख्या है।
तो ये हमने एक उपयोगितावादी विचार किया जिनका नाम था जर्मी बेंथम। अब मैं जर्मी बेंथम के बाद पूर्ण हो गया, आप लगातार बने रहे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में धैर्य तो है, ये तो मैंने देखा है, आप लगातार मुझसे जुड़े हुए हैं। अब मैं आपके कमेंट्स भी आ रखे हैं, गुप्त मतदान, पता नहीं क्या लिखा है ना गुप्त मतदान। खैर मैं कमेंट्स पढ़ नहीं पाऊंगा, क्योंकि कमेंट्स पढ़ना होगा तो quick रिवीजन में थोड़ी सी बाधा हो जाएगी। फिर भी मैं नजर डाल रहा हूँ, कोई महत्वपूर्ण मुद्दा होगा तो मैं आपको बता दूंगा। आपने अधिकांश ने सही उत्तर दिए हैं। आप बीच में एक चाय पी लें, मैंने तो पी ली है, आप थोड़े और तरोताजा हो जाइए। कईयों को जैसे मैंने कहा ना आप चाय पी लीजिए, अब बाटकड़ा भर भर के लिया सीधा चाय का और चुरुड़ चुरुड़ करके पिएगा। चलो पीजिए, आपकी जैसी इच्छा है वैसे ही पीजिए। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। मार दादो रा थाली में चाय पीता, ये तो रिवाज ही चली गई ना, तो कप में आ गई चाय, थाली में ठार के कोई एक लोटो चाय पीता। चलिए दादाजी को बोलते हैं और चर्चा करते हैं हम जॉन स्टुअर्ट मिल की, जेएस मिल। देखिए दो मिल हैं, एक है जेम्स मिल, एक है John Stuart Mill. James Mill इतिहासकार है और वो बाप है, और John Stuart Mill J S Mill उसका बेटा है। तो इन दोनों को आप अंतर ध्यान रखें, कई बार दोनों का नाम आ जाता है कि फला किससे है। तो आपके political science में चाहे आप पीजीटी हैं, टीजीटी हैं, काहे की भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो, तो आपके सिलेबस में जेम्स मिल नहीं होता बल्कि जेएस मिल होता है, उसका बेटा है जेम्स मिल का, उसकी हम चर्चा करें। तो दोनों मिल का नाम भी ध्यान रखें आप। ये ब्रिटिश उपयोगितावादी था, जेम्स मिल इतिहासकार का बेटा था, उपयोगितावाद के प्रणेता जर्मी बेंथम का शिष्य था और हेरियट टेलर का पति था। अब इसमें महत्वपूर्ण बात कौन सी है? तीनों ही महत्वपूर्ण है, लेकिन मैंने सबसे ज्यादा जोर दिया कि ये हेरियट टेलर का पति था और हेरियट टेलर इसकी पत्नी थी। जीएस मिल, मैंने कहा कि रूसो की बिल्कुल विपरीत धारा का व्यक्ति है। विपरीत धारा नहीं कह रहा, इसका तात्पर्य यह कि दोनों के लालन पालन में बड़ा अंतर है। रूसो वो व्यक्ति है जिसके पिता ने उस पर ध्यान नहीं दिया, अपने आप ही प्रतिभा निर्मित हुई। तो स्वाभाविक और प्राकृतिक प्रतिभा होती है, तो प्राकृतिक प्रतिभा ईश्वरीय प्रतिभा का प्रतीक है रूसो।
और प्रतिभाएं तैयार की जा सकती है, इसका प्रतीक है जे एस मिल। इसका बाप इसको स्कूल नहीं जाने देता था, बल्कि घर के ऊपर शिक्षक रखे और इसको पढ़ाया करता था। तो भांति भांति के शिक्षक इसको शिक्षा देने आते थे। तो ये बचपन में ही ये प्लेटो प्लेटो के सबके डायलॉग पढ़ गया था। हम जब तक कच्छ का नाड़ा बांधना सीखे थे तब तक तो ये प्लेटो के डायलॉग पढ़ गया था अधिकांश। पढ़ तो क्या गया था बेचारे को, जबरदस्ती पढ़ा दिया गया होगा ठोक पीट के। तो हैरियट टेलर जब उसके जीवन में आई, उससे पहले ये एक ही बात जानता था कि पुस्तकों के बारे में जरूर जानता था, महिलाओं के बारे में, सुखों के बारे में, प्रकृति के बारे में, आनंद के बारे में, खुलेपन के बारे में, इनके बारे में नहीं जानता था। रूखा सूखा जीवन था इसका और साइकिक टाइप व्यक्ति था। जब हैरियट टेलर इसके जीवन में आई तब इसके सुख जीवन में बाहर आई। तो कई बार आप में से जो कुंवारे पुरुष हैं और जो कई तो भारी कुंवारे हैं जिनके आसपास उम्मीद ही नहीं है, वो ये सोच रहे हैं कि काश हमारे जीवन में भी कोई हैरियट टेलर आ जाए। तो देखिए आप धैर्य बनाए रखें, जितना धैर्य जेएस मिल ने रखा था कि उसने हैरियट टेलर से जब तक शादी नहीं की तब तक कि उसके पति की स्वाभाविक मौत नहीं हो गई थी, फिर दोनों ने शादी की थी। तो इनका प्रेम बड़ा पवित्र था। तो आपके जीवन में ये हैरियट टेलर हो सकता है अधिकांश जीवन में कुंवारी आ जाए, आएगी। धैर्य बनाए रखें, तैयारी करते रहें, किसी पद पे पहुंच जाएं, लाडी गाड़ी सब आएगी, आप चिंता नहीं करें, मेरी बातों के ऊपर भरोसा रखें आप। <laughs> तो खैर जो भी है, हैरियट टेलर, ये मैं इसलिए बार बार बता रहा हूं आपको क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि जो मिल का उपयोगितावाद है वो बेंथम के उपयोगितावाद से अलग है। मिल के जो स्वतंत्रता संबंधी विचार है लिबर्टी के संदर्भ में, और मिल के जो विचार हैं महिलाओं के बारे में, उनके ऊपर किसका प्रभाव है? तो मिल खुद स्वीकार करता है कि उसके ऊपर मेरी प्रिय पत्नी हैरियट टेलर का प्रभाव है। मिल के लिए यह कहा जाता है कि ये अनिच्छुक लोकतांत्रिक था, ये उदारवादी था, बिल्कुल सही है, ये बहुलवादी था। बहुलवादी वो होता है, देखिए तीन शब्द है, बहुलवादी, बहुसंख्यकवादी और बहुमतवादी। ये दोनों तो है एक ही, बहुलवादी अलग होते हैं, ये तो मेजोरिटिज्म होते हैं, ये प्लूरलिज्म होता है। मेजोरिटिज्म और प्लूरलिज्म में अंतर होता है। बहुलवादी वो होता है जो कहता है कि एक व्यक्ति के पास बहुत सारे ऑप्शन होने चाहिए, बहुत सारे राजनीतिक दल हो, बहुत सारे दबाव समूह हो, बहुत सारे विचार हो, बहुत सारी समानताएं हो, बहुत प्रकार की स्वतंत्रताएं हो, बहुत प्रकार की शिक्षण संस्थाएं हो, व्यक्ति को स्वतंत्रतापूर्वक चयन का अधिकार हो, वो होता है बहुलवाद। तो बहुसंख्यकवाद होता है कि कोई भी निर्णय करना है वो निर्णय वही होगा जिसके पक्ष में मेजोरिटी होगी, सौ में से इक्यावन लोग होंगे, वो बहुसंख्यकवाद होता है।
कुलीनवादी था ये। कुलीनवादी वो होता है जो सिर्फ पढ़े लिखे और अमीर तबके को अधिकार, स्वतंत्रताएं और वोट दे का मुद्दा देता है, सरकार बनाने का मौका देता है, वो कुलीनवादी होता है। नारीवादी जो नारियों का समर्थन करता है। हेराल्ड लोस्की कहता है मिल एक समुद्र है, यानी इसमें बेंथम बैठा है, इसमें जेम्स मिल बैठा है, इसमें डी टॉकविले बैठा है। डी टॉकविले जिसने बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी थी डेमोक्रेसी इन अमेरिका, वो भी इसके अंदर है। कोलरीज जैसे कवि भी इसके अंदर है। इसलिए हेराल्ड लोस्की ने जे एस मिल को एक समुद्र कहा है, इसमें बहुत सारे विद्वानों का एक विद्वान बना है वो जे एस मिल है। ये ब्रिटिश समाजवाद जो लोकतांत्रिक समाजवाद है, फेबियनवाद, उसका भी ये प्रेरक है। तो जॉन स्टुअर्ट मिल के बारे में ये पूछा जाता है कि कौन था, कैसा था, रिटेलर का क्या योगदान था, किसने इसको फेबियनवाद का प्रेरक कहा है या कैसा विचारक था। अब है इसकी रचनाएं। इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं तो कई बार ये पूछ लिया जाता है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी। ये देखिए 1848 में तब आई थी जब कार्ल मार्क्स और एंजल्स का लिखा हुआ कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो आया था, उसी साल ये आई 1848 में। तो ये तीन किताबें हैं जो पॉलिटिकल इकोनॉमी के इकोनॉमी के ऊपर लिखी गई। अगर आप इस प्रिंसिपल को हटा के या इंट्रोडक्शन कर देते हैं, ये शायद एक बार पूछी हुई है, इंट्रोडक्शन करते ही इंट्रोडक्शन ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी ये पुस्तक हो जाती है रूसो की। जैसे आप प्रिंसिपल की जगह क्रिटिक करते हैं, आलोचनात्मक, तो क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी, तो इसके आगे प्रिंसिपल की जगह क्रिटिक लिखते ही और ये पुस्तक हो जाएगी कार्ल मार्क्स की। तो देखिए तीन पुस्तकें हैं जो पॉलिटिकल इकोनॉमी से शुरू होती है, लेकिन इनके शुरुआती शब्द का आप जरूर ध्यान रखें आप। तो एक पुस्तक के साथ हमने तीन पुस्तकें कर ली। ऑन लिबर्टी बहुत महत्वपूर्ण इनका लेख है। रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, प्रतिनिधियात्मक सरकार के ऊपर लिखा गया है। उपयोगितावाद इनकी पुस्तक है। सब्जेक्शन, गुलामी या है महिलाओं का, वुमेन। तो ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। आप अगर क्षमतावान हैं तो आप इनको तरतीब से याद कर लें तो और ही ज़्यादा बेटर है। हो सकता है मुझे इस एक पुस्तक में गड़बड़ लग रही है, ये 8069 है, मैं माफी चाहूंगा, ये कर लें आप। अब एक एक करके इन पुस्तकों में क्या लिखा हुआ है हम ये चर्चा करते हैं। ऑन लिबर्टी, ऑन लिबर्टी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है जो स्वतंत्रता के ऊपर लिखी गई है जे एस मिल की। और इसमें जो स्वतंत्रता है वो नकारात्मक स्वतंत्रता है। देखिए स्वतंत्रताएं दो प्रकार की होती है, एक नकारात्मक और दूसरी सकारात्मक। आप कुछ भी कर रहे हैं उसके ऊपर प्रतिबंध नहीं लगा रही, आप स्वतंत्र हैं, वो है नकारात्मक। और कुछ करने की जो स्वतंत्रता होती है जिसमें आपको कुछ करने के लिए प्रेरित किया जाता है, आपकी सहायता की जाती है, वो होती है सकारात्मक स्वतंत्रता।
तो स्वतंत्रताएं दो प्रकार की होती है। आप कुछ कर रहे हैं तो हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा, और कुछ कर नहीं रहे हैं तो आपको प्रेरित किया जाएगा, वो होती है सकारात्मक, कुछ करने की स्वतंत्रता। तो ऑन लिबर्टी में नकारात्मक स्वतंत्रता का वर्णन है। नकारात्मक स्वतंत्रता वो होती है जो अबाध होती है, जिसे प्रतिबंधों का अभाव होता है। ऑन लिबर्टी में दो प्रकार की स्वतंत्रताओं की ज्यादा चर्चा है, एक है विचार अभिव्यक्ति और दूसरी है कार्य स्वतंत्रता। कई बार यही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जीएस मिल कहता है कि स्वतंत्रता एक साध्य है और जिस व्यक्ति ने एक बार स्वतंत्रता का स्वाद चख लिया वो कभी भी इसको छोड़ नहीं सकता। ये साधन नहीं है बल्कि ये साध्य है। बेंथम तो इसको बोलता है कि तो साधन है, स्वतंत्रता सुख का साधन है। ये बोला नहीं नहीं सुख का साधन नहीं है तो खुद तो साध्य है, ये तो खुद उद्देश्य है, लक्ष्य है। तो ये कहते हैं दो प्रकार की होती है, एक विचार और अभिव्यक्ति और दूसरी कार्य स्वतंत्रता। ये कहते हैं कि विचार अभिव्यक्ति निर्बाध होनी चाहिए। ये कहता है जो समाज सनकीपन को, पागलपन को स्वीकार नहीं करता वो अच्छा समाज नहीं होता। दूसरा ये कहता है कि एक तरफ निन्यानवे व्यक्ति, एक तरफ एक व्यक्ति है। अगर एक व्यक्ति के विचार अच्छे हैं तो बाकी निन्यानवे व्यक्ति उसको मिलकर रोक नहीं सकते, वो एक व्यक्ति अपने तर्कों से निन्यानवे को रोक सकता है। इसका तात्पर्य है कि आप विचार अभिव्यक्ति को रोके नहीं। ये कहता है क्यों नहीं रोके? ये कहता है विचार अभिव्यक्ति को रोक दिया आप, अगर आपने, चाहे कोई गलत विचार भी कर रहा है, कुछ भी कह रहा है, आपको पता है विचार असत्य है, फिर उसको प्रकट होने दो, क्योंकि अंतिम सत्य तब पता चलेगा जब विभिन्न प्रकार के सत्य विचारों में टकराहट होगी, तब हम अंतिम विचार के ऊपर पहुंचेंगे। नंबर एक। दूसरा, अगर आप विचारों का गला घोंट देते हैं, मान लेते हैं, तो जैसा आपने क्या किया, ईसा मसीह को बोलने से चुप कर दिया, आपने जहर का पहला पिला दिया सुकरात को, आपने दयानंद सरस्वती को मार दिया, तो ये अगर जिंदा रहते तो कितने नए विचार प्रकट होते, इस दुनिया का कितना भला होता। उस समय ये राक्षस माने गए थे कि ये समाज को बर्बाद कर रहे हैं, ईसा मसीह बर्बाद कर रहा है, सुकरात बर्बाद कर रहा है, दयानंद सरस्वती बर्बाद कर रहा है, लेकिन मौत के बाद यही व्यक्ति देवता बन गए। तो किसी का गला मत घोटिए, आप विचारों को प्रकट होने दीजिए। तो विचार और अभिव्यक्ति है ये निर्बाध होनी चाहिए। हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र ये बहुत ज्यादा है, एनसीईआरटी में भी लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र, यानी आप ये हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र नहीं होता, हस्तक्षेप का लघुत्तम, कम से कम हस्तक्षेप करें आप विचार और अभिव्यक्ति में, व्यक्तियों को बोलने दें, जब तक कि बहुत बड़ी हानि नहीं करें, दूसरों को भड़काए नहीं, मानहानि नहीं करें, तब तक इनको बोलने दें आप। तो हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र है ये विचार और अभिव्यक्ति से जुड़ा हुआ है, ये नकारात्मक स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है कि आप कम से कम हस्तक्षेप करें किसी भी व्यक्ति के विचार और व्यक्ति की गतिविधियों के अंदर। तो हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र।
कार्य स्वतंत्रता, कि प्रत्येक व्यक्ति को काम करने की स्वतंत्रता हो, लेकिन काम होते कितने प्रकार के, कि दो प्रकार के काम होते हैं, एक सविषयक, दूसरे परविषयक। सविषयक काम वो होते हैं जिनका प्रभाव सिर्फ व्यक्ति के ऊपर, खुद के ऊपर पड़ता है। परविषयक काम वो होते हैं कि एक व्यक्ति के कार्यों का प्रभाव दूसरों पर भी पड़ता है। जैसे अगर आप सिगरेट पी रहे हैं तो उसका प्रभाव सिर्फ आप पे पड़ेगा, लेकिन अगर आप सार्वजनिक स्थल के ऊपर सिगरेट पी रहे हैं तो इसका मतलब आप पैस स्मोकिंग कर रहे हैं, उससे दूसरों के फेफड़ों में धुआं जाएगा, उनको भी नुकसान होगा। तो अगर आप कमरे में बंद होकर सिगरेट पी रहे हैं तो सविषयक कार्य है। अगर आप सार्वजनिक स्थलों के ऊपर सबके सामने सिगरेट पी रहे हैं, सबके बीच में सिगरेट पी रहे हैं, तो ये फिर परविषयक हो जाता है। और जहां कोई मुद्दा परविषयक हो गया वहां लगेगा हानि का सिद्धांत। हानि का तात्पर्य है कि जब आप लाठी घुमाने के लिए स्वतंत्र, आप लाठी घुमाइए, लेकिन दूसरे के नाक के नहीं लगनी चाहिए। आपकी लाठी घुमाने के लिए आप स्वतंत्र है, लेकिन वहीं तक स्वतंत्र है जहां से दूसरे की नाक शुरू होती है। जहां दूसरे की नाक शुरू होगी आपकी लाठी घुमाने की स्वतंत्रता रोक ली जाएगी। तो जैसे ही दूसरों को नुकसान होगा आपके कार्यों से, तो आपके कार्यों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा, वरना आप कार्य करने के लिए स्वतंत्र हैं। तो परविषयक कार्यों में निर्बाध स्वतंत्रता है सविषयक कार्यों में, और परविषयक कार्यों में हानि का सिद्धांत लगेगा। तो हानि का सिद्धांत किससे संबंधित है? परविषयक कार्यों से। हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र किससे संबंधित है? वो है विचार और अभिव्यक्ति और नकारात्मक स्वतंत्रता से। आगे चलते हैं। ये क्या है कि अधिकृत रूप से बहुत ही फेमस कोटेशन है जेएस मिल की, कि अधिकृत रूप से शक्ति का उपयोग करने का एकमात्र उद्देश्य है अन्य को नुकसान पहुंचाने से रोकना है। कि राज्य शक्ति का प्रयोग तभी करेगा किसी व्यक्ति को, उसको वो तभी रोकेगा, तभी अपने प्राधिकार का प्रयोग करेगा जब दूसरे लोगों को उससे क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। तो ये है हानि का सिद्धांत। ये कोटेशन भी याद रखें, और हानि का सिद्धांत और हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र है वो भी याद रखें। अर्नेस्ट बार्कर कहता है कि मिल अगर हम देखें तो मिल देखिए ऐसे लगता है कि स्वतंत्रता का देवता है, लेकिन ये कहता है नहीं, मिल खोखली स्वतंत्रता का मसीहा है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण वाक्य है जो कौन बोल के गया, अर्नेस्ट बार्कर। और वो ऐसे लगता है बहुत बड़ा व्यक्तिवादी है, लेकिन उसका व्यक्तिवाद कैसा है, काल्पनिक व्यक्तिवाद है। अब इसने क्यों कहा अर्नेस्ट बार्कर ने ऐसा कि मिल खोखली स्वतंत्रता का मसीहा है और उसका व्यक्तिवाद काल्पनिक व्यक्तिवाद है, ये बहुत बार पूछा हुआ है, इसलिए कहा गया है। ये कोटेशन पूछ लेते हैं क्यों, क्योंकि वो साथ में तो कहता है कि स्वतंत्रता में प्रतिबंध नहीं लगाओ, और साथ में कौन सा सिद्धांत लागू कर रहा है, हानि का सिद्धांत। दूसरा वो कह रहा है कि आपकी स्वतंत्रता तब रोक ली जाएगी जब आप स्वयं का नुकसान कर रहे हैं।
तो साथ में कह रहे हैं स्वयं का काम करो, साथ में कह रहा है कि कोई व्यक्ति आत्महत्या नहीं कर सकता। चलिए, तो ऐसे ना बहुत सारे वो प्रतिबंध लगा देता है स्वतंत्रता के ऊपर कि अगर आप राज्य का नुकसान पहुंचा रहे हैं तो आपकी स्वतंत्रता रोक ली जाएगी। तो एक तरफ आप आवाज स्वतंत्रता का समर्थन कर रहे हैं और बाद में उसमें बहुत सारे प्रतिबंध भी लगा देते हैं, तब अर्नेस्ट बार्कर उसको खोखली और सारहीन स्वतंत्रता का मसीहा बोलता है। तो ये कोटेशन आप याद रखें, ये वाली तो बहुत ही महत्वपूर्ण ऊपर वाली तो। प्रतिनिधित्वात्मक सरकार, हमने इनकी देखिए पुस्तक देखी थी, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट या ऑन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट या कंसिडरेशन ऑन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट। देखिए दो प्रकार की सरकार होती है, एक सरकार जिसको जिसको प्रतिनिधि चलाते हैं, हमारे यहाँ प्रतिनिधित्वात्मक सरकारें हैं, तो चाहे राज्य सरकार हो, चाहे पंचायती राज वाली सरकार हो, चाहे नगरीय सरकार हो, और चाहे हमारी केंद्रीय सरकार या संघ सरकार हो, यूनियन गवर्नमेंट, ये सारी प्रतिनिधित्वात्मक है। हम स्वयं शासन नहीं करते, बल्कि शासन का कार्य हमारे प्रतिनिधि करते हैं, वो हमारे लिए कानून बनाते हैं। तो ये किस लोकतंत्र का समर्थक है? ये प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र का समर्थक है। क्योंकि जनसंख्या बढ़ने के बाद हम भी देखते हैं कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र संभव नहीं है, वो स्विट्जरलैंड जैसे छोटे देशों में संभव है। तो रूसो प्रत्यक्ष लोकतंत्र का और लोकप्रिय संप्रभुता का समर्थक है, वहीं जेएस मिल है वो प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र का समर्थक है। शिबली ये कहता है कि अरस्तु की जो पॉलिटी है जिसमें लोकतंत्र भी है और जिसमें कुलीन तंत्र भी है, अरस्तु, और ऐसा ही लोकतंत्र का समर्थक है जेएस मिल। तो किसने जेएस मिल के लोकतंत्र को प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र की तुलना अरस्तु की पॉलिटी से की है? तो वो है शिबली। शिबली विद्वान है जिसने कहा इसके बारे में। तो अगर आप देखेंगे ढंग से तो जेएस मिल का जो प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र है उसमें कुलीन लोगों के लिए लोकतंत्र, ये कहता है लोकतंत्र उपहार नहीं है, ये कोई गिफ्ट नहीं है कि मर्जी है मुंह चक के उसको दे दो आप, ये सभ्य लोगों के लिए, सभ्य समाजों के लिए है। ये खुद कहता है, ये देख कितना खतरनाक व्यक्ति था, ये कहता है भारत जैसे लोग हैं वो जानते नहीं लोकतंत्र होता क्या है, तो वहां लोकतंत्र नहीं आना चाहिए, वहां तो तानाशाही रहनी चाहिए, अंग्रेजों का राज रहना चाहिए। यानी बहुत ही निकृष्ट टाइप का व्यक्ति कह सकते हैं हम इसको, जो भारत की स्वतंत्रता का समर्थन नहीं किया करता था। ये कहता है कि लोकतंत्र है ये कुलीन लोगों के द्वारा ही संभव है, पढ़े लिखे और संपत्तिवान लोगों के लिए, और ऐसे अरस्तु मानता था। ये कहता है अल्पमत की महत्ता, अल्पसंख्यकों की महत्ता। ये कौन से अल्पसंख्यक है? ये कहता है लोकतंत्र में जो बहुसंख्यकवाद आता है, ये बड़ी जोरदार बात कहता है। ये डी टोकविले भी कह के गया है, डेमोक्रेसी इन अमेरिका में, डी टोकविले।
डी टोकविल ये कहता है कि लोकतंत्र में जो एक बड़ा खतरा होता है, वो खतरा होता है, वो बहुसंख्यकवाद से होता है, मेजोरिटिज्म से होता है, कि बहुमतवाद अल्पमत को दबा लेता है, चाहे अल्पमत कितना ही सही हो। तो ऐसी ही बातें कहता है जेएस मिल डी टोकविले की तरह कि लोकतंत्र है उसमें सिर गिने जाते हैं, सिर के अंदर क्या है, मस्तिष्क नहीं गिने जाते। तो इक्यावन लोग एक तरफ हो जाते हैं, चाहे वो मूर्ख ही हो, वो जीत जाते हैं, और उनचास लोग अगर समझदार हैं वो हार जाते हैं। तो, तो अल्पमत की भी महत्ता होनी चाहिए। अल्पमत का तात्पर्य अल्पसंख्यक नहीं है, अल्पसंख्यक वो वाले अल्पसंख्यक जो हम कहते हैं, यहाँ अल्पसंख्यक का यानी एक समाज में पढ़े लिखे और संपत्तिवान लोग कम होते हैं, मूर्ख और अनपढ़ लोग ज्यादा होते हैं। जेएस मिल का यह कहना, मैं नहीं कह रहा। तो वो जो मूर्ख और अनपढ़ लोग होते हैं वो अपनी सरकार बना लेते हैं और इनको दबा देते हैं संख्या बल के आधार के ऊपर। तो मेजोरिटिज्म के जो दुष्प्रभाव हैं लोकतंत्र में, उससे कैसे निपटा जाए? तो वो कहता है इसे निपटने का उपाय ये है कि अल्पमत को भी महत्व हो और उसके लिए अनुपातिक प्रतिनिधित्व हो, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हो। इसका तात्पर्य यह है कि जिस अनुपात में आप हैं उसी अनुपात में आप के प्रतिनिधि चुने जाएं। अगर पढ़े लिखे और संपत्तिवान लोग 20% हैं तो इनका 20% प्रतिनिधित्व होना चाहिए। फिर ये होगा कैसे? तो अल्पमत को महत्ता देने का तात्पर्य अनुपातिक प्रतिनिधित्व, अनुपातिक प्रतिनिधित्व होगा कैसे? तो बहुल मतदान किया जाए, प्लूरल वोटिंग की जाए। प्लूरल वोटिंग का तात्पर्य होता है कि अगर आप संपत्तिवान हैं तो आपका एक वोट दो गिना जाएगा, अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपका एक वोट तीन गिना जाएगा, अगर आप प्लम्बर हैं तो आपका वोट एक, अगर आप इंजीनियर हैं तो आपके वोट दो, और आप चीफ इंजीनियर हैं तो आपका एक वोट तीन गिना जाएगा। यानी पढ़े लिखे और संपत्तिवान लोगों के वोट ज्यादा गिने जाते थे। तो ये विरोध है, ये बहुल मतदान का जो उल्टा होता है वो होता है एक व्यक्ति एक वोट एक मोल। ये बहुल मतदान होता है एक व्यक्ति एक वोट लेकिन अलग-अलग मोल। तो ये है बहुल मतदान होगा। इसके लिए स्त्री मताधिकार होगा। संसद क्या करेगी? ये सम्मति सभा और शिकायत सभा होगी, यानी ये सिर्फ सम्मतियां और लोगों के विचार इकट्ठे करेगी और ये सिर्फ ग्रीवांस से शिकायतें सुनेगी और कोई काम नहीं करेगी। तो फिर एक कानून कौन बनाएगा? तो ये कहते हैं इनका मुख्य बात है कि संसद कानून नहीं बनाएगी, क्योंकि कानून बनाना विशेषज्ञता का कार्य होता है। अब हमारे जो कई प्रतिनिधि हैं, जो आप मान के चलिए कि वो वास्तव में आप देखेंगे हमारे बहुत सारे एमएलए एमपी हैं, आजकल तो नहीं बनते, पहले वो थे जो क्यों शिक्षा थी नहीं तो अंगूठा टेक थे वो। तो अब उनसे कहो कि आप आरटी का कानून बनाओ। अब बताओ, एक एमपी, एक एमएलए जो अंगूठा टेका, वो आरटी की शिक्षा का कानून कैसे बनाएगा? तो तो इसके लिए क्या हो, तो विशेषज्ञता का कार्य है, ये इसके लिए एक संहिताकरण, कोडिफिकेशन कमीशन बनाया जाए जिसका काम ही कानून बनाना हो। तो संसद सिर्फ लोगों की शिकायतें, लोग चाहते क्या है ये बताएगी, लोगों की इच्छाओं का प्रकट करेगी और उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए फिर अलग से विशेषज्ञों का एक आयोग बनाया जाएगा। तो संसद कानून नहीं बनाएगी। तो हम तो कहते हैं कि संसद का काम कानून बनाना था, ये कहते नहीं नहीं, ये सिर्फ शिकायतें सुनेगी। और इसका जो लोकतंत्र है वो विकासात्मक लोकतंत्र है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण शब्दावली है, विकासात्मक लोकतंत्र। तो विकासात्मक लोकतंत्र का तात्पर्य क्या है? देखिए, लोकतंत्र दो प्रकार के हैं, एक बहुत प्रकार के, मैं वैसे दो प्रकार बता रहा हूं। एक है संरक्षणात्मक लोकतंत्र और दूसरा है विकासात्मक लोकतंत्र। संरक्षणात्मक लोकतंत्र का तात्पर्य है कि लोकतंत्र इसलिए जरूरी है ताकि लोगों के अधिकारों की रक्षा की जा सके। तो बेंथम जैसे लोग हैं, ये संरक्षणात्मक लोकतंत्र के समर्थक हैं। लोक संरक्षणात्मक लोकतंत्र का समर्थक है कि सरकार इसलिए बनाई जाए ताकि लोगों के अधिकारों की रक्षा हो। दूसरा है विकासात्मक लोकतंत्र। ये कहते हैं नहीं, जेएस मिल जैसे लोग कहते हैं कि लोकतंत्र की वजह से व्यक्ति अपने निजी दायरे से बाहर आते हैं, वो वोट डालना सीखते हैं, दूसरों के हित के बारे में सोचते हैं, पूरे समाज के हित के बारे में सोचते हैं। इससे लोगों में लोकतंत्र की वजह से अच्छी प्रवृत्तियों का विकास होता है। अगर राजतंत्र है तो सारे लोग हैं उन, सॉरी, राजा को सिर्फ मतलब है राजनीति से, आम व्यक्ति की राजनीति में कोई भागीदारी नहीं होती। लोकतंत्र में आम व्यक्ति सरकारी गतिविधियों में भागीदारी करता है, उससे उसका मेंटल डेवलपमेंट होता है, उसमें नैतिकता का डेवलपमेंट होता है, वो दूसरों के बारे में सोचना सीखता है, उसके विचार व्यापक होते हैं, वो घर, परिवार और घर के दायरे से बाहर आता है, तो वो कहता है कि लोकतंत्र आपका विकास करता है। तो जेएस मिल विकासात्मक लोकतंत्र का समर्थक है और बेंथम है उसका गुरु, वो संरक्षणात्मक लोकतंत्र का समर्थक है। वेपर क्या कहता है कि देखिए कितनी बातें कह रहा है कि अल्पमत को प्रतिनिधित्व दो, अनुपातिक प्रतिनिधित्व लाओ, बहुल मतदान करो, लोकतंत्र आए। लेकिन वेपर कह रहा है कि ये झूठा आदमी है, ये अनुच्छुक प्रजातांत्रिक है, विरक्त लोकतांत्रिक है ये। क्यों? क्योंकि ये कहता है कि लोकतंत्र सभी के लिए, सभी को वोट डालने का अधिकार नहीं होना चाहिए, सिर्फ कुलीन लोग ही जानते हैं तो वही वोट डालेंगे। फिर ये बहुल मतदान का समर्थन कर देता है कि कुलीन और अमीर लोग हैं वो, वो उनके एक ही वोट ज्यादा गिना जाएगा, या एक अमीर है वो चार वोट डालेगा। खुला मतदान, ये कहता है मतदान गुप्त नहीं होना चाहिए, बल्कि खुला होना चाहिए ताकि मूर्ख लोग समझदार लोगों को देख के हाथ खड़ा कर सके। तो इसका तात्पर्य ये लोकतंत्र तो चाहता है, लेकिन वेपर कहते हैं अनुच्छुक लोकतांत्रिक है इन वजहों से। तो ये खोखली स्वतंत्रता का मसीहा बारकर कह रहा है, और वेपर कह रहा है कि ये लगता ही प्रजातांत्रिक है लेकिन अनिच्छुक और विरक्त प्रजातांत्रिक है, जो बहुत सारे प्रतिबंध लगा लेता है प्रजातंत्र के ऊपर।
मिल का उपयोगितावाद, देखिए दोनों चूंकि उपयोगितावादी विचारक हैं, मिल भी और जर्मी बेंथम भी, लेकिन दोनों का उपयोगितावाद अलग है। इसलिए मिल कहता है कि मैं वो पीटर हूं जो अपने स्वामी के आदेशों की अवहेलना करता हूं। नहीं, पीटर एक रोमन काल में पीटर नाम का एक दास था, उसने अपने स्वामियों के खिलाफ दूसरे दासों को इकट्ठा करके विद्रोह कर दिया था। तो ये कहता है कि मैं हूं मेरे गुरु का चेला ही, लेकिन मैं उसमें परिवर्तन करता हूं, मैं पीटर हूं, मैं विद्रोही चेला हूं, जैसा कि अरस्तु था वैसा था। ये मिल ने उपयोग क्या किया, कैसे वो पीटर बन गया? वो कहता है सुख गुणात्मक होते हैं, अकेले मात्रात्मक नहीं होते। संतुष्ट सुअर से तो असंतुष्ट सुकरात ज्यादा बेहतर है। बेंथम कहता था कोई फर्क नहीं है, आनंद आना चाहिए, चाहे आप सुअरों की तरह लोटपोट करें और चाहे सुकरात की तरह तर्क करें, क्या फर्क पड़ता है, सुख मिलना चाहिए। सुख सारे समान होते हैं, मात्राएं नाप लो। ये कहते हैं नहीं, सुख समान नहीं होते सारे, जो नैतिक सुख, आध्यात्मिक सुख, बौद्धिक सुख होते हैं वो महत्वपूर्ण होते हैं। तो एक आपको भोगवाद में सुख मिल रहा है, आपने रसगुल्ला खाया, एक वो सुख, या आपने किसी चीज का भोग किया, दूसरा आपने कोई रोमांचित मूवी देखी, कोई अच्छी पुस्तक पढ़ी, तो कौन सा सुख, वो बौद्धिक सुख है, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये कहना है मिल का। तो सुख गुणात्मक होते हैं, बेंथम कहता है मात्रात्मक होते हैं। वो कहता है सुअर में और सुकरात में कोई फर्क नहीं है। मिल कहता है नहीं, एक संतुष्ट मनुष्य की बजाय असंतुष्ट सुकरात ज्यादा अच्छा होता है। सुख कलन चूंकि सुख मात्रात्मक नहीं है, इसलिए सुख कलन नहीं किया जा सकता, पहले से कैलकुलेशन नहीं हो सकता, सुखों को गणना नहीं हो सकती, सुख गणनात्मक नहीं होते। सुखों में अंतर होता है, नैतिक सुख श्रेष्ठ होते हैं बजाय कौन से सुखों के, भौतिक सुखों के। भौतिक सुख होते हैं जमीन का, संपत्ति का, ये जो साधारण सुख होते हैं। नैतिक सुख होते हैं महान सुख। एक तो बुद्ध के सुख थे और एक हमारे भोगवादी सुख हैं। तो ये बुद्ध के सुख हैं, जो सुख गुरु नानक के थे, जो सुख महावीर स्वामी के थे, जो सुख कृष्ण के थे, जो त्याग में थे, जो राम के सुख थे, वो सुख ज्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे उन्होंने राजपाट त्याग दिया। दूसरे केकई के सुख महत्वपूर्ण नहीं है। तो ये है सुखों का अंतर। सुख नैतिक होते हैं वो श्रेष्ठ होते हैं और भौतिक सुख है वो निकृष्ट होते हैं, जबकि बेंथम सभी प्रकार के सुखों को समान मानता है। तो ये कुछ अंतर कर दिया उसने उपयोगितावाद के अंदर। अब मैं आपको ये क्वेश्चन कराऊं, उससे पहले आप में से एक दोस्त ने ये पूछा है कि काल्पनिक व्यक्तिवाद क्या होता है। अर्नेस्ट बार्कर ये कह रहा है कि मिल का जो व्यक्ति है वो खोखली स्वतंत्रता का मसीहा है और इसका व्यक्तिवाद है वो काल्पनिक व्यक्तिवाद है।
देखिए बहुत ज्यादा मैं चर्चा नहीं करूंगा, मैं ये बता दूं। व्यक्तिवाद का तात्पर्य है व्यक्ति कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र है, व्यक्ति अपने हितों के लिए कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र है। लेकिन कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र है कैसे? उसने तो उसके ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध लगा दिए, हानि का सिद्धांत लगा दिया। वो कहता है वो तो अपने हिसाब से कुछ नहीं कर सकता, वो राष्ट्र के खिलाफ नहीं बोल सकता, समाज में वैमनस्य पैदा नहीं कर सकता, दूसरे की मान हानि नहीं कर सकता। देखिए कितने सारे प्रतिबंध लगा दिए उसके कार्यों के ऊपर। तो कहां तो व्यक्तिवाद स्वतंत्रता पे बल दे रहा है और कहां उस स्वतंत्रता पे बहुत सारे प्रतिबंध लगा देता है। तो तब बार्कर कहता है कि उसका व्यक्तिवाद कैसा है, झूठा है, सच्चा नहीं है। वो व्यक्तिवादी होने का दिखावा करता है, वो उसकी स्वतंत्रताओं पे बहुत सारे प्रतिबंध लगा लेता है, उसकी स्वतंत्रता खोखली है। ये हमने पढ़ा था। अब हम क्वेश्चन आंसर देखते हैं कि कौन से क्वेश्चन आंसर महत्वपूर्ण है। तो कई जगह इसको लिखा हुआ है हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र है। हस्तक्षेप का तात्पर्य है कि हस्तक्षेप ज्यादा से ज्यादा करो और उसको क्षेत्र को कम कर दो, नहीं, हस्तक्षेप का लघुत्तम क्षेत्र है ये कि आप कम से कम हस्तक्षेप करो, हस्तक्षेप के क्षेत्र को लघु करो। आप राज्य व्यक्ति के कार्यों में हस्तक्षेप लघु मात्रा में करेगा, दीर्घ मात्रा में नहीं करेगा। तो किससे जुड़ा हुआ है आप ये देखें, तो ये जुड़ा हुआ है विचार व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से। ठीक है, सही मिलान है, बिल्कुल सही है। निश्चुक लोकतंत्रवादी इसको वेपर बोलता है, खोखली स्वतंत्रता मसीहा इसको बारकर बोलता है। इंग्लिश समाजवाद का ये आरंभिक बिंदु है, ये भी बारकर बोलता है। तो इसका मतलब कौन से हैं? तीनों ही सही है। इंग्लिश समाजवाद हम फेबियनवाद को बोलते हैं। तो फेबियनवादी तो है तो समाजवादी, लेकिन इन फेबियनवादियों का समाजवाद है वो कार्ल मार्क्स से प्रभावित नहीं है, बल्कि ये फेबियनवादी है कार्ल मार्क्स की बजाय किससे प्रभावित है? जेएस मिल से प्रभावित है, जो हल्के फुल्के समाजवाद की चर्चा करता है जेएस मिल। तो फेबियनवादी कार्ल मार्क्स के तो विरोधी हैं, है तो ये समाजवादी, लेकिन लोकतांत्रिक समाजवादी है जो मिल को अपना प्रेरक मानते हैं। ये कहा है बार्कर ने। ये सारे सही हैं। मिल द्वारा समर्थित विचार नहीं, आप देखिए और उत्तर देने की कोशिश कीजिए। देखिए मिल इस प्रकार के लोकतंत्र का समर्थक नहीं है, बाकी सब कुछ है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र रूसो का है। आगे चलते हैं। मिल के निम्नलिखित कथन से कौन सा सिद्धांत निकलता है, पढ़ के देखिए कि किसी भी सभ्य समुदाय के सदस्य पर राज्य तभी शक्ति का उपयोग करेगा कब? जब दूसरे को हानि हो रही हो, वरना वो दूसरे के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा, अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं करेगा। तो इससे निकला है हानि का सिद्धांत।
मिल के अनुसार सुकरात का असंतोष किसी सुअर के असंतोष से अधिक महत्वपूर्ण है। ठीक है, सही है, ये तो कहा है। मिल का मानना था कि सभी प्रकार की सुखानुभूतियां समान होती है तथा उनको मापा जा सकता है। अब देखें आप, मुझे नहीं पता, चलो आप बताओ इसका उत्तर क्या है। सिंपल सा है, ये मिल ने नहीं कहा। मिल ने तो ये कहा है कि सभी प्रकार के सुख समान नहीं होते बल्कि अलग अलग होते हैं, नैतिक सुख और भौतिक सुख। और सुखों को मापा नहीं जा सकता क्योंकि सुख मात्रात्मक नहीं बल्कि गुणात्मक भी होते हैं। तो इसका तात्पर्य ए तो सही है लेकिन आर गलत है। तो ए सही है, आर गलत है, ये कहाँ है? ये सी में है। यहां तो आपकी दिक्कत ही नहीं आती, आप सी और डी को तो पहचान लेते हो, आपके दिक्कत आती है ए और बी वाली। फिर आप कहोगे तो फिर आप बताओ क्या करें, तो इसका कोई एक सूत्र थोड़ी है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपके उतने ही ज़्यादा सही होंगे। तो मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ ना, बीच बीच में और भी तरीके बताता जाऊंगा नए नए। मैंने आज बताया कि क्यों की लगा के देख लो, एक तरीका ये हो सकता है, लेकिन ये पंद्रह बीस परसेंट पे चलता है, उससे ज़्यादा पे नहीं चलता। तो दोस्तों ये हमने चर्चा की जेएस मिल के ऊपर, और आप मुझसे जुड़े रहे लगातार जेएस मिल के मुद्दे के ऊपर लेके। तो हैरियट टेलर का अत्यंत प्रभाव था इसके उपयोगितावाद पे, बहुत ज़्यादा प्रेरित था उससे। ये ऐसी कुछ हमने चर्चाएं की, हमने बेंथम और उपयोगितावाद और मिल का उपयोगितावाद, इसमें क्या अंतर था, ये सारी चर्चाएं की। अब हमारे पास करने के लिए एक और महत्वपूर्ण विचारक है जिसकी मैं आपसे चर्चा करूंगा, और वो महत्वपूर्ण विचारक जिसकी अब हम चर्चा करने वाले हैं वो है कार्ल मार्क्स। देखिए, अगर आप कार्ल मार्क्स का जीवन और इनकी जीवनी पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा दुख तो होगा। एक बार पढ़ें सही कि कोई व्यक्ति महान बनता है तो उसके पीछे कितना त्याग होता है। आप ये चाहें कि सोशल मीडिया पे चार आप मैसेज डाल के और आप महान बन जाएं, तो ऐसा तो संभव नहीं है। पीछे कोई छोटा मोटा कोई मुद्दे के ऊपर विरोध करना था, तो मैंने एक भाई को कहा जो अपने आप को तथाकथित रूप से शहीद मान रहा था, तो मैंने कहा यार तू ऐसी बातें लिख रहा है जैसे तू किसी पे उपकार कर रहा हो, क्यों तेरा हित नहीं जुड़ा हुआ क्या इससे? तो बोला उनका भी तो हित है। मैं को वो समझते नहीं है, तू तो समझता है इन बातों को, तो तू कौन सा जिंदा शहीद है? तो देखिए, किसी भी मुद्दे का विरोध करने के लिए बहुत सारा त्याग और बलिदान करना पड़ता है। ऐसा ही एक बलिदानी और महान व्यक्ति था कार्ल मार्क्स। तो खैर मैं बाकी बातें छोड़ू, मैं कार्ल मार्क्स के बारे में बताता हूँ। नहीं लंबा छोटा नहीं बताऊँ, कोई जीवनी नहीं बताऊंगा क्योंकि quick रिवीजन है।
कार्ल मार्क्स के लिए कहा जाता है कि इस संसार में दो ऐसे व्यक्ति हैं जिनको सब जानते हैं, एक है ईसा मसीह और दूसरा है कार्ल मार्क्स, नंबर एक। फिर कुछ विचारक ये कहते हैं कि सारे व्यक्ति कार्ल मार्क्स को जानते हैं, कि संसार में सबसे प्रसिद्ध कोई एक व्यक्ति जो सारे ही जानते हैं तो वो कार्ल मार्क्स हैं। भले ही कुछ इसको शैतान के रूप में मानते हैं जो पूंजीवादी उदारवादी हैं, जो अमीर हैं, और कुछ इसको ईश्वर के रूप में मानते हैं जो मजदूर हैं, सर्वहारा है, किसान है, गरीब है, वो इसको देवता के रूप में मानते हैं। मान, जानते सारे हैं, मानते सारे हैं इसको, चाहे आप इसको शैतान माने और चाहे इसको देवता माने। तो ऐसा ही महान विचारक था कार्ल मार्क्स, जो पैदा हुआ था जर्मनी में, लेकिन बाद का उसका जो अधिकांश जीवन है वो चूंकि उसको जर्मनी में तंग किया गया तो वहां से फ्रांस गया, फ्रांस से फिर ये अपने मित्र के बुलाव के ऊपर चेकोस्लोवाकिया होता हुआ लंदन में रहने लग गया। और इसका वो महान मित्र था, वो था एंजल्स। तो इसका बाद का अधिकांश जीवन है वो लंदन में बीता, वहीं उसकी मृत्यु हो गई थी। तो अंतिम समय इसने कार्ल मार्क्स से लंदन में बिताया था। ये वैज्ञानिक समाजवाद का पिता है। समाजवाद दो प्रकार का है। कार्ल मार्क्स और एंजल्स ये कहते हैं कि हमसे पहले वाला जो समाजवाद है वो काल्पनिक समाजवाद है। काल्पनिक समाजवाद वो है जो सिर्फ कल्पनाएं करता है, जो अच्छी अच्छी चीजें बताता होता है, लेकिन उसको लागू कैसे किया जाए ये नहीं बता पाता। वैज्ञानिक समाजवाद वो है जो समाज को बदलने के तरीके भी बताता है, अच्छी कल्पना के साथ साथ बदलाव कैसे हो तो ये भी बताता है। तो ऐसे समाजवाद को जिसको व्यवहारिक रूप से ढाला जा सके हम वैज्ञानिक समाजवाद बोलते हैं, जिसको वास्तव में ढाला जा सकता है। और हुआ ऐसा ही, लेनिन ने इस समाजवाद को लागू करके दिखा दिया रूस में, माओ ने दिखा दिया चाइना के अंदर, फिदेल कास्त्रो ने दिखा दिया क्यूबा के अंदर, ये वियतनाम में है, ये उत्तरी कोरिया में है। तो ये देखिए ये लागू हो गया ना, तो इसको इसको वैज्ञानिक समाजवाद है कि इसके व्यवहार में इसको लागू किया जा सकता है। कार्ल मार्क्स निस्बेट नाम का एक विचारक है जो ये कहता है कि कार्ल मार्क्स में जर्मनी का दर्शन है, यानी ये हेगल और फायरबाख से बहुत ज्यादा प्रभावित है। हेगल से इसने लिया है द्वंद्ववाद और फायरबाख से लिया है इसने भौतिकवाद। तो इन ये दोनों जर्मन दार्शनिक हैं।
लेकिन हालाँकि दोनों में परिवर्तन कर दिया, वो अलग मुद्दा है। ये कहता है कि हेगल का द्वंद्ववाद है, मैं इससे प्रभावित तो हूँ, लेकिन मैंने इसे इतना चेंज कर दिया है कि हेगल का द्वंद्ववाद जो विचारों के ऊपर आधारित था, मैं इसको जड़ पदार्थों पर आधारित कर दिया है। आइडियाज की बजाय मैंने इसको मैटर पे आधारित कर दिया है। ये खड़ा था पहले सिर के बल, शीर्षासन कर रखा था, मैंने इसको सीधा कर दिया है द्वंद्व प्रणाली को। तो इस पे निस्बेट कहता है जर्मन दर्शन का प्रभाव है, फ्रांसीसी राजनीतिक विचारों का प्रभाव है। ये इसके जो क्रांति संबंधी और रेडिकल विचार हैं ये फ्रांस से प्रभावित है, क्योंकि फ्रांस के लोग हैं ना, ये रेडिकल होते हैं। फ्रांस की क्रांति भी रेडिकल क्रांति थी। रेडिकल क्रांति का तात्पर्य ये है कि उसने हर चीज बदल दी, सामंतवाद को उखाड़ के फेंक दिया नंबर एक, राजतंत्र को उखाड़ के गणतंत्र ले आई, और धर्म के बजाय धर्मनिरपेक्षता ले आई। देखिए पहले की समस्त संस्थाओं को उखाड़ के नई संस्थाएँ खड़ी कर दी। तो फ्रांसीसी राजनीतिक विचारों क्रांति और रेडिकलिस्ट होते हैं, तो वहाँ से प्रभावित है कार्ल मार्क्स। इंग्लिश अर्थशास्त्र से प्रभावित है, विशेष करके डेविड रिकार्डो जैसे लोगों से। वहाँ से जो औद्योगिक क्रांति हुई, वहां वहीं से उसने फिर इसी उद्योगवाद से उसने प्रेरणा ली शोषण और भांति भांति की और बुर्जुआ समाज की, और पूंजीवादी शोषण वहीं से सीखा इसने। क्या होता है पूंजीवादी शोषण, क्या होता है सर्वहारा, ये कैसे होते हैं, संघर्ष कैसे होते हैं, इनमें अतिरिक्त मूल्य का मुद्दा क्या है, ये सारा उसने इंग्लिश अर्थशास्त्र और इंग्लिश अर्थशास्त्रियों से सीखा। तो ये निस्बेट कहता है कि जर्मनी से दर्शन लिया, फ्रांस से राजनीति विचार लिए और अंग्रेजों से इसने आर्थिक विचार लिए। तो दार्शनिक विचार जर्मनी से है, राजनीतिक विचार फ्रांस से और आर्थिक विचार ब्रिटेन से लिए इसने। तो तब लोस्की बड़ी जोरदार बात बोलता है। लोस्की कहता है कि कार्ल मार्क्स कोई मौलिक विचारक नहीं है, बल्कि इसने तो क्या किया, बहुत सारे विचार जो ईंट और पत्थरों के रूप में बिखरे हुए थे उन सबको इकट्ठा किया और एक सुंदर महल खड़ा कर दिया। लोस्की ने ये कहा। अब कार्ल मार्क्स की रचनाओं के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर आता है, हर हालात में आता है। एक क्वेश्चन तो ये आता है कि इनकी जो हैं, जो कृतियाँ हैं, पुस्तकें हैं या लेख है, उनको आप तरतीब से लगाओ, काल क्रमानुसार लगाओ। तो एक तो आप इनको सन याद करने पड़ेंगे, फिर ये हैं भी कुछ ज्यादा मात्रा में, तो ये कई याद करनी पड़ेगी। दूसरा कि किस पुस्तक में क्या लिखा हुआ है, मैं ये नहीं कहता आपको लाइन टू लाइन पता हो, लेकिन बड़ी बड़ी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो इनकी पहली क्वेश्चन आई, वो आई ऑन the Jewish question, कि पैसा ईश्वर से महत्वपूर्ण है। 1843 में जेविश बोलते हैं यहूदियों का यक्ष प्रश्न क्या है। दूसरा फिर इन्होंने लिखी पेरिस पांडुलिपियां।
इनका सही नाम है economic and philosophical manuscripts. Manuscripts पांडुलिपियां होती है जो अर्थशास्त्र और दर्शन पे लिखी गई थी। पांडुलिपि होती है हाथ से लिखा गया जो कच्चा काम है। आप भी ऐसी पांडुलिपियां कभी तैयार करेंगे। पुस्तक लिखने से पहले हर एक व्यक्ति क्या करता है, आजकल चलो कंप्यूटर आ गए और उस पर आप टाइप कर लेते हैं, उससे पहले आदमी हाथ से लिखा करता था, फिर उसको टाइप किया जाता था। तो ये इकोनॉमिक एंड फिलोसॉफिकल मैन्यूस्क्रिप्ट्स है जो 1844 में लिखी गई, लेकिन ये कभी पुस्तक के रूप में सामने नहीं आई। फिर ये संदूक में बंद थी। बाद में कार्ल मार्क्स की एक बेटी जो जिंदा रही बाद में, उसने एक दिन उस संदूक को खोला, अपनी पिता की प्रॉपर्टी देख रही थी कि पिताजी मेरे लिए क्या छोड़ के गए। तो उसने सोचा इस संदूक में कोई ना कोई खजाना तो है। तो उसने खोला तो उसमें बहुत सारे ऐसे कागजों का बंडल पड़ा था, बहुत सारे। तो उसने उस कागजों को बंडल को छपवाया। और ये बात है लगभग 1932 के आसपास की, कि बहुत समय बाद ये सामने आए थे ये वाले। लिख तो अठारह में दिए थे, लेकिन सामने दुनिया के बाद में तब दुनिया को पता चला कि एक नया मार्क्स था। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पांडुलिपियां थी जो बाद में लगभग उसके मरने के, लिखने के सौ साल बाद सामने आई। तब पता चला कि मार्क्स दो हैं, एक यंग मार्क्स है और एक मैच्योर मार्क्स है। इससे पहले लोग सिर्फ इस मैच्योर मार्क्स को जाना करते थे, बाद में पता चला कि यंग मार्क्स था जो इन पांडुलिपियों में उसके विचार अलग ही प्रकार के थे जो सामने बाद में आए थे। तो फिर मार्क्स दो प्रकार हो गया। लुई अल्थुसर बोलते हैं कि पर इस पांडुलिपियां आने के बाद हम कह सकते हैं कि एक एपिस्टेमोलॉजिकल ब्रेक आया, एक ज्ञान मीमांसीय अंतराल आया। तो एक यंग मार्क्स अलग है और प्रौढ़ मार्क्स अलग है। इन दोनों के ज्ञान में, तर्क में, विचारों में अंतर है। जैसे आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो आप प्लेटो को समझिए। प्लेटो के जो विचार हैं वो यूटोपियन है रिपब्लिक के अंदर, और बाद में उसमें एपिस्टेमोलॉजिकल ब्रेक आता है और उसके बाद द लोज लिखता है जिसमें व्यवहारिक विचार है, उसमें कल्पना है ही नहीं। वैसे ही थोड़ा काल्पनिक था यंग व्यक्ति, अपने को पता है कल्पनाएं करते हैं। आप जवान हैं तो आप खूब सारी कल्पनाएं हैं। जैसे जैसे आप मैच्योर होते जाएंगे कल्पनाएं गायब हो जाएगी आपकी और बिल्कुल व्यवहारिक हो जाएंगी। अभी आप अधिकांश ये सपने देख रहे हैं कि एक राजकुमारी आएगी जो अपने माता पिता की इकलौती संतान होगी और उसके माता पिता हैं वो बहुत ज़्यादा धनी होंगे, तो कुछ नहीं करना, अपने को उस राजकुमारी के साथ येन केन प्रकारेण शादी करनी है, जीवन सुखी हो जाएगा। लड़कियां ये सपने देख रही है, जो यंग लड़कियां हैं वो काल्पनिक है, यूटोपियन है, वो ये सपने देख रही है कि कुछ नहीं करना, पढ़ना लिखना छोड़ो ना इसको, एक घोड़े वाला राजकुमार जो लिमोजिन लेके आएगा उसको सेट करते हैं, उसके साथ शादी हो जाएगी, फिर कुछ नहीं करना, फिर तो पैरों की मेहंदी नहीं उतरेगी सालों तक, तो क्योंकि कुछ करना ही नहीं है, नीचे उतरना नहीं है बेड से, वहीं चाय वहीं कॉफी सब कुछ, वहीं सांस आएगी पैर दबाने के लिए टम टम।
तो बाद में आप व्यवहारिक हो जाते हैं, बाद में बोला कोई राजकुमार नहीं है, कोई राजकुमारी नहीं है, बस ऐसा हो जाए कि दो टाइम रोटी मिल जाए वो कम है क्या, तो फिर आप व्यवहारिक हो जाते हैं। तो ऐसा ही प्लेटो था, ऐसा ही मार्क्स था। तो यंग मार्क्स अलग है, मैच्योर मार्क्स अलग है। लुई अल्थुसर कहता है कि इनकी कृतियों में एपिस्टेमोलॉजिकल ज्ञान मीमांसी अंतराल आता है। ये भी बहुत पूछते हैं किसने कहा ये। फिर आई होली फैमिली। होली है पवित्र परिवार। ये दरअसल एक मजाक में लिखा गया शब्द है। ये जो नव हेगलवादियों का एक समूह था, जो हेगल के विशेष खास चेले थे, इनका विरोध किया था एंजल्स ने और कार्ल मार्क्स ने। तो इनको मजाक में जो हेगल के खास चेले थे, इनकी आलोचना में लिखी गई है होली फैमिली। होली फैमिली का तात्पर्य है ये नव हेगलवादियों का एक समूह। फिर आई जर्मन आइडियोलॉजी, इसमें इन्होंने ये कहा कि विचारधारा है वो मिथ्या चेतना है जो आदमी के मस्तिष्क के ऊपर कब्जा कर लेती है विचारधारा, और व्यक्ति फिर वही सोचता है जो उसको सोचने के लिए कहा जाता है, और व्यक्ति वही करता है जो उसको करने के लिए कहा जाता है। तो विचारधारा ये एक छद्म चेतना है, ये सत्य नहीं होती, जर्मन आइडियोलॉजी में लिखा हुआ है। पुअर्टी ऑफ फिलोसॉफी, प्रोंदो ने एक किताब लिखी थी फिलोसॉफी ऑफ पुअर्टी, गरीबी का दर्शन, और इसी की आलोचना में फिर पुस्तक लिख दी poverty of philosophy Karl Marx ने, कि दर्शन की गरीबी, कि दर्शन गरीब है प्रोंदा का। फिर अगले साल आया कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 में, इसका तो आपको सबने याद रखना पड़ेगा। तो 1844 का पेरिस पांडुलिपि जो पेरिस में था तब लिखी गई थी, फिलोसॉफिकल एंड इकोनॉमिक मैन्युस्क्रिप्ट्स। दूसरा आप याद रखें हर हालत में 1848, चार साल बाद कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो आया जो दोनों ने मिलकर लिखा, एंजल्स ने और कार्ल मार्क्स ने। इसमें लिखा हुआ था कि अगर कम्युनिस्टों का राज आया तो क्या होगा संसार के अंदर, और कम्युनिस्टों की विचार प्रणाली क्या होगी, इनकी सोच क्या है, इसको इस मैनिफेस्टो में प्रकट किया गया। तो इसमें इसी में लिखा है कि कामगारों का कोई देश नहीं होता, दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है बेड़ियों के सिवाय, और पाने के लिए पूरा संसार पड़ा है। इसी में लिखा हुआ है कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, या सारे मजदूरों एक हो जाओ, ये यूरोप के पूंजीपति कांपते हैं तो इनको कांपने दो। इसी में लिखा हुआ है कि अभी तक का जो इतिहास है वो काय का इतिहास है, वर्ग संघर्ष का। भारत का इतिहास राजाओं के संघर्ष का इतिहास है, लेकिन कार्ल मार्क्स कहते हैं नहीं, इसमें संघर्ष होता है अमीर में और गरीब में।
दो प्रकार के वर्ग होते हैं, एक जिसके पास उत्पादन के साधन होते हैं, दूसरा जिसके पास उत्पादन के साधन नहीं होते। एक शोषक और शोषितों के मध्य झगड़ा होता है और इतिहास आगे बढ़ता है। तो आज तक का ज्ञात इतिहास है वो वर्ग संघर्ष का इतिहास है। और राज्य क्या है कि ये पूंजीपतियों की सहायता करने वाली एक कार्य समिति है, ये उनकी गुलाम है और कुछ भी नहीं है। तो ये कहाँ लिखी हुई है बातें, ये कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में ये भी पूछा जा सकता है। थीसिस ऑन फायरबाख, इसमें प्रैक्सिस की अवधारणा है। प्रैक्सिस का तात्पर्य होता है कि सिद्धांत और व्यवहार में अंतर नहीं होना चाहिए, जो सिद्धांत आपने दे दिए हैं वो व्यवहार में लागू होने चाहिए। तो इसमें लिखा हुआ है कि दार्शनिकों ने आज तक दुनिया की व्याख्या तो की है, लेकिन इसको बदला कैसे जाए ये बताया नहीं है। तो वेपर कहता है कि सुंदर गुलाबों की कल्पना तो बहुत सारे सबने की है, लेकिन इन सुंदर गुलाबों को पैदा कैसे किया जाए इसके लिए धरती खाद पानी की चर्चा कोई नहीं करता। तो प्रैक्सिस है वो करता है खाद पानी की व्यवस्था। तब ये कहा गया है इसके अंदर। तो कार्ल मार्क्स कहता है कि काल्पनिक समाजवादी हैं वो सिर्फ कल्पनाएं करते हैं, उन कल्पनाओं को व्यवहार में कैसे डाला जाए ये वैज्ञानिक समाजवाद बताता है। तो ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है। दास कैपिटल ये है मुख्य पुस्तक। कार्ल मार्क्स की सोच ये थी कि वो एक ऐसी मैग्नम ओप्स लिखेगा। मैग्नम ओप्स का तात्पर्य महान रचना, जैसे लेवियाथन के लिए कहा जाता है कि मैग्नम ओप्स है होब्स की। इसने सोचा मैं भी एक मैग्नम ओप्स लिखूंगा जो छा जाएगी और जैसी ये पुस्तक बिकेगी उसकी रॉयल्टी से मेरा जीवन अच्छा हो जाएगा, मेरी मेहनत से। लेकिन इसकी मां ने कहा, क्योंकि ये दास कैपिटल बाद में छपी, इतनी मेहनत के बाद ये अठारह सौ सड़सठ में छपी और ये बिकी नहीं, किसी ने खरीदी नहीं। इतना बड़ा ग्रंथ कौन खरीदे इसको, वो खरीदे समझ में और नहीं कईयों के, हालांकि बाद में घर घर पहुंच गई, वो जिंदा था तब तक नहीं बिकी। इसने दास कैपिटल लिखते हुए, दास कैपिटल द कैपिटल पूंजी, हिंदी ये इसकी, दास जर्मन शब्द है, द इंग्लिश पर्याय। तो कार्ल मार्क्स खुद कहता है कि इस दास कैपिटल को लिखने के लिए मैंने जितना खर्चा किया था, खर्चे का तात्पर्य यह है कि ये सिगार पिया करता था, कि मैं जितनी सिगार पी गया ना, जितने पैसे की, उतने की दास कैपिटल से कमाई नहीं हुई मुझे, इतनी की तो मैं सिगरेट पी गया गया। इसकी मां ये कहती कि मेरे बेटे ने दास कैपिटल लिखने की बजाय अगर कैपिटल कमाई होती तो ज्यादा सुखी रहता।
अगर वो कहीं पढ़ाता वढ़ाता और कुछ ढंगा काम करता और कैपिटल कमाता तो सुखी रहता, दास कैपिटल से तो दुखी हो गया, साथ में इतना टाइम बर्बाद कर दिया और साथ में कोई आर्थिक फायदा भी नहीं हुआ। तो देखिए सारे काम आर्थिक फायदे के लिए नहीं हुए। आज यही दास कैपिटल साम्यवादियों की बाइबल कहलाती है और हर एक साम्यवादी के घर में ये मिल जाएगी। अठारहवां लुई बोनापार्ट की महत्वपूर्ण रचना है। इसमें लिखा हुआ है राज्य की सापेक्ष स्वायत्तता और बोनापार्टिज्म। अठारहवां लुई बोनापार्ट जब था फ्रांस के अंदर, तो राज्य किसी भी वर्ग का गुलाम नहीं था। उस समय दो वर्ग थे, एक थे सामंत और दूसरे थे पूंजीपति या बुर्जुआ, आप इनको कुछ भी कह दो, और दोनों समान मात्रा में शक्तिशाली थे, दोनों एक दूसरे को काउंटर करते थे। तो परिणाम यह निकला कि राज्य इन दोनों के नियंत्रण में नहीं था, यानी दो बिल्लियों की लड़ाई में बंदर मजे ले रहा था और वो बंदर था राज्य। तो एक ही पुस्तक है जिसमें कार्ल मार्क्स ये कहता है कि राज्य वर्गों से स्वायत्त होता है, बाकी में तो ये कहता है राज्य गुलाम होता है। जब दास समाज था तो राज्य मालिकों का गुलाम था, जब सामंती समाज आया तो वो सामंतों का गुलाम हो गया, और जब उद्योगवाद आया, पूंजीवाद आया तो राज्य पूंजीपतियों का गुलाम हो गया। तो राज्य स्वायत्त नहीं है बल्कि राज्य गुलाम है। लेकिन अठारहवें लुई बोनापार्ट एकमात्र पुस्तक है जिसमें कार्ल मार्क्स ये कह रहा है कि राज्य स्वायत्त है, इसी हम कहते हैं Bonapartism. Critique of Gotha programme, ये इनकी अंतिम पुस्तक है। गोथा जर्मनी में एक शहर है, वहां के कुछ जर्मन साम्यवादी इकट्ठे हुए और उन्होंने गोथा प्रोग्राम की चर्चा की। इस गोथा प्रोग्राम में उन्होंने लोकतंत्र की चर्चा की और कुछ और मुद्दों के ऊपर चर्चा की। तब इन गोथा प्रोग्राम वाले, जो गोथा शहर में जो साम्यवादी ने प्रोग्राम बनाया था उसका कार्ल मार्क्स ने विरोध किया। तब इसने लिखा क्रिटिक ऑफ गोथा प्रोग्राम, और इसमें यह कहा कि जैसे ही क्रांति होगी, बुर्जुआ क्रांति, उसके बाद साम्यवाद नहीं आएगा, बल्कि बीच की एक संक्रमणकालीन अवस्था आएगी जिसको बोलता है सर्वहारा की तानाशाही, डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटरिएट। वो कहता है ये आएगी, उसके बाद साम्यवाद आएगा। तो इसमें सर्वहारा की तानाशाही का वो क्या है उसका व्यापक वर्णन किया गया है क्रिटिक ऑफ गोथा प्रोग्राम में। ये इनकी अंतिम पुस्तक थी। तो बाई चांस पुस्तकें आ जाए तो ये तो जरूर याद रखें कि अंत में लिखी गई थी, बाकी पुस्तकें इनसे पहले लिखी गई है। दास कैपिटल के बाद में कई आए थे और संस्करण आए थे, इसके तीन बार संस्करण आए। तीन बार का मतलब तीन पोथों में अलग अलग है, बड़ी पुस्तक है। बाद में ये दो बार और छपी जब इसकी डेथ हो गई थी, उसके बाद इसके दोस्त एंजल्स ने इसको छपवाया था दास कैपिटल को। ये तीन बड़े बड़े भाग हैं इसके। तो दास कैपिटल की हमने चर्चा की।
अब हम कहते हैं कि यंग मार्क्स हैं वो कैसा है। देखिए मैं थोड़ी देर कह रहा था कि जो पेरिस पांडुलिपियां हैं उनमें जो हमें मार्क्स दिखाई देता है वो यंग मार्क्स है। यंग मार्क्स वो है जो क्रांति की चर्चा नहीं करता, जो हिंसा की चर्चा नहीं करता, जो वर्ग संघर्ष की चर्चा नहीं करता, बल्कि वो प्रेम की चर्चा करता है, मानवता की चर्चा करता है, स्वतंत्रता की चर्चा करता है। वो है यंग मार्क्स, जिसमें कल्पनाएं हैं, जिसमें कवित्व है, जिसमें रोमांस है, जिसमें अच्छाई है, जिसमें खुलापन है, जिसमें मानवतावाद है, ह्यूमनिज्म है, जिसके अंदर उस मार्क्स की चर्चा कर रहे हैं। क्योंकि जब आदमी प्रौढ़ हो गया था बाद में तो ये फिर वर्ग संघर्ष की, क्रांति की, आर्थिक मुद्दों की गंभीर चर्चाएं करने लग गया था। यहाँ प्रेम की चर्चाएं कर रहा है। प्रेम का तात्पर्य ये नहीं है, यहाँ थोड़ी काल्पनिक है, वो थोड़ा यूटोपियन टाइप है। तो जब यंग था तब उसने पेरिस पांडुलिपियों में अलगाव की चर्चा की। एलिनेशन क्या होता है पहले तो मैं ये बताता हूँ। अलगाव का तात्पर्य एक चीज का दूसरी चीज से अलग होना, और ये अलगाव का सिद्धांत है ये कार्ल मार्क्स ने हेगल से लिया है। आप हेगल कह दो या हेगल कह दो, आपकी जो इच्छा है। ये हेगल से लिया, ये कह दो आप। हेगल जो जर्मनी का बहुत बड़ा दार्शनिक था, कार्ल मार्क्स के ऊपर सबसे ज्यादा प्रभाव है तो इसी हेगल का ही है। तो हेगल ने सबसे पहले अलगाव की अवधारणा दी थी। हेगल ने अलगाव की अवधारणा सकारात्मक और अलग रूप में दी थी। हेगल बोला कि दुनिया आगे कैसे बढ़ती है, हमारा जीवन आगे कैसे बढ़ता है, हम ग्रोथ कैसे करते हैं। ये बोलता है हमारे मस्तिष्क में पहले एक विचार आता है, हेगल कहता है, फिर वो विचार है वो कुछ समय तक चलता है, फिर उसका विरोधी विचार आता है। यानी हम पहले विचार से हम अलग हो गए और हमारे अंदर नया विचार आ गया। पहले भारतीयों ने ये सोचा कि जो मुस्लिम राज है उससे अच्छा अंग्रेजों का राज है, तो पहले विचार से अलग हो गए, दूसरे विचार पे आ गए। फिर अंग्रेज आ गए तो उन्होंने सोचा कि अंग्रेजों ने हमारा शोषण किया, इससे अच्छा तो हमारा खुद का राज हो, तो फिर वो स्वशासन की तरफ सोचने लगे, उनके मन में एक नया विचार आया। तो दुनिया कैसे आगे बढ़ती है, पहले एक विचार आता है, फिर व्यक्ति में दूसरा विचार आता है, तो पहला विचार दूसरे विचार से अलग हो जाता है। तो जब तक अलगाव नहीं होगा विचारों में तब तक दुनिया आगे नहीं बढ़ेगी। तो अगर आप विचारों से चिपके रहेंगे तो कभी भी आप ग्रोथ नहीं करेंगे। तो विचारों में परिवर्तन और अलगाव होता रहना चाहिए अगर ग्रोथ करनी है, इतिहास को आगे बढ़ाना है और जीवन को आगे बढ़ाना है, तो आप भी विचारों में अलगाव करें आप। तो हेगल ने तो अलग संदर्भ में कहा था कि इतिहास विचारों के अलगाव से आगे बढ़ता है। अब अलगाव तो वहां से ले लिया, लेकिन इस अवधारणा को नकारात्मक कर दिया कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स बोला कि पूंजीवाद की सबसे बड़ी कमी यह होती है कि इसमें अलगाव पाया जाता है। अलगाव ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं तो आप ऐसा मानिए कि आप अलग हैं अपने परिवार में, आप परिवार के बीच में तो रह रहे हैं, लेकिन परिवार वाले हैं वो आप चूंकि बेरोजगार हैं तो इसलिए आपको किसी भी मुद्दे पे अहमियत नहीं देते।
अब आपके बाबा मेरे ब्याह मांड दियो, बाबा क्यों लाडी ठारी पड़ी है कि? तो इसका मतलब वो आपकी भावनाओं पे ध्यान नहीं दे रहे, अलगाव है। तो ये अलगाव दुख देता है। पूंजीवाद में ये अलगाव पाया जाता है समाज के अंदर। चलो शहर में चलो आप, मेगा सिटीज में जहां फ्लैट कल्चर आ गई है, फ्लैट कल्चर और फ्लैट कल्चर, वहां आप ये देखेंगे कि कोई किसी से कोई मतलब नहीं रखता। तो गांव से जो व्यक्ति आते हैं, जो चौकी पे बीस आदमियों के साथ बैठ के हुक्का पीते हैं और ताश खेलते हैं, मजे करते हैं, वो जैसे शहर में आते हैं आके यहाँ परेशान हो जाते हैं। जैसे मेरे माता पिता भी कई बार मेरे पास आते हैं, अभी आए हुए हैं तो परेशान हो गए हैं वो, यार कोई किसी से बोलता ही नहीं है, सारे अलग अलग हैं। तो ये कहता है कार्ल मार्क्स यही बातें कह रहा है कि पूंजीवाद में अलगाव पाया जाता है। पहले व्यक्ति अपने उत्पाद से अलग होता है, फिर वो प्रकृति से अलग हो जाता है, नेचर से, फिर वो समाज अपने सहचरों से अलग हो जाता है और अंत में स्वयं से अलग हो जाता है। ये चार प्रकार के अलगावों की चर्चा करता है जो एक के बाद एक आते हैं। पहले व्यक्ति अपने उत्पाद से अलग होता है। देखिए ये आज फैक्ट्री में चीजें बनती है तो उसका किसने बनाई, वो किसी को आनंद नहीं आता उसके अंदर। फिर प्रकृति से, आपको मजदूर को अगर वो दिहाड़ी करेगा तो शाम को पेट भर पाएगा, तो प्रकृति के नज़ारे नहीं ले पाता। तीसरे उसका समाज से लगाव हो जाता है। समाज का तात्पर्य है कि अपने सहचरों से अलग हो जाता है, टाइम ही नहीं है सुख दुख में जाने का, मरने पड़ने पे जाने का। और तीसरा यदि व्यक्ति स्वयं से अलग हो जाता है, वो काम करता रहता है, उसका स्वास्थ्य, उसकी इच्छाएं, उसकी जो मन के भाव है वो सब दब जाते हैं और वो एक मशीन बन के रह जाता है। तो अलगाव लेके आता है जो पूंजीवाद है। और ये वर्णित कहाँ है अलगाव? पेरिस पांडुलिपियों में। जॉर्ज ल्यूकोच हंगरी का एक बहुत बड़ा विचारक था, उसने एक पुस्तक लिखी थी हिस्ट्री ऑफ क्लास कॉन्शियसनेस, उसमें भी इसी अलगाव की चर्चा थी। तो आप कहते हैं इसकी अलगाव की चर्चा तो इसमें भी है पेरिस पांडुलिपियों में, जो अठारह सौ चौवालीस में आ गई थी, लेकिन अठारह सौ चौवालीस में दुनिया के सामने नहीं आई थी, संदूक में बंद थी ये, और संदूक खुला उन्नीस सौ बत्तीस में जाके। उससे दस एक साल पहले जॉर्ज ल्यूकोस ने यही बातें रख दी थी जनता के सामने। हर्बर्ट मार्क्यूजे और एरिक फ्रोम, ये दो बहुत बड़े आलोचनात्मक सिद्धांत शास्त्री है, जो फ्रैंकफर्ट स्कूल से निकला हुआ आलोचनात्मक शास्त्र है, या आलोचनावाद है, या क्रिटिकल थ्योरी है, आलोचनात्मक सिद्धांत फ्रैंकफर्ट स्कूल का, जर्मनी वाले का। हर्बर्ट मार्क्यूजे की पुस्तक है वन डायमेंशनल मैन, एक विमीय आदमी। उसमें ये कहीं पर पुस्तक पूछी जाती है, ये कहता है कि ये व्यक्ति की दृष्टि निश्चित कर दी गई है, व्यक्ति सिर्फ भौतिक संसाधनों का गुलाम होकर रह गया है। जैसे हम चर्चा कर रहे हैं कि जड़ वस्तुओं की पूजा करने लग गया, सिर्फ भौतिक चीजें उसके लिए महत्वपूर्ण हो गई हैं। परिवार क्या है, संबंध क्या है, स्वायत्तता क्या है, स्वतंत्रता क्या है, नैतिकता क्या है, ये महत्वपूर्ण नहीं है।
उसको सुख दिखाई देता है वो भौतिक वस्तु में, तो वो मशीन बन गया है कमाई की, और कुछ नहीं है वो। तो हर्बर्ट मार्क्यूजे का है वन डायमेंशनल मैन, एक आदमी जो सिर्फ धन के बारे में भौतिक आनंदों को खोज रहा है, तो वो अलगाव का शिकार है। तो अब बाद में नव मार्क्सवादियों ने इसी अलगाव के सिद्धांत को आगे बढ़ाया। तो नव मार्क्सवादी किससे प्रेरित है? वो यंग मार्क्स से प्रेरित है, ये भी पूछा जाता है। तो हमने अलगाव का सिद्धांत ये कहाँ से आया और किसने वर्णन किया, हमने ये भी देखा। जड़ वस्तुओं की पूजा अभी हमने चर्चा की कि पूंजीवाद में क्या किया जाता है, इसकी सबसे बड़ी कमी है यह आदमी की नहीं बल्कि उसके द्वारा पैदा की गई वस्तुओं की पूजा की जाती है। तो लोहार के बजाय सुनार की ज्यादा पूजा की जाती है। और तीसरी है प्रैक्सिस की अवधारणा। प्रैक्सिस होता है सिद्धांत और व्यवहार की एकता, कि सिद्धांत वही काम के हैं जो व्यवहार में डाले जा सके, और वैज्ञानिक समाजवाद इसी को हम कहते हैं। व्यवहारवादी कहते हैं कि हमने ज्ञान ज्ञान के लिए इकट्ठा किया है, और प्रैक्सिस का उल्टा सोचते हैं व्यवहारवादी। तो ये हमने प्रैक्सिस की अवधारणा की। तो ये प्रैक्सिस की अवधारणा, वस्तुओं की जड़ पूजा या जड़ वस्तुओं की पूजा, अलगाव की अवधारणा, ये सब यंग मार्क्स के विचार हैं। अब हम देखते हैं कि अब हो गया है मार्क्स प्रौढ़। तो प्रौढ़ मार्क्स के विचार कौन से हैं, हम इनकी चर्चा करें। वो है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ऐतिहासिक भौतिकवाद और वर्ग संघर्ष और आनुपातिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत। पहले मैं आपको द्वंद्वात्मक भौतिकवाद समझाता हूं कि ये क्या है। ये दार्शनिक आधार है, फिलोसॉफिकल बेस है कार्ल मार्क्स के वैज्ञानिक समाजवाद का। पहले हम द्वंद्वात्मक समझते हैं, फिर भौतिकवाद को समझेंगे। द्वंद्वात्मक का तात्पर्य है कि इस संसार में जो गतियां पाई जा रही है जितने भी प्रकार की, वो दो चीजों के आपसी टकराहट से पाए आगे बढ़ता है पूरा संसार। दो विचार आपस में टकराते हैं, एक नया विचार आता है और दुनिया आगे बढ़ती है, ये कहना है हेगल का। दो भौतिक चीजें टकराती है, दो उत्पादन के साधन टकराते हैं, दो वर्ग आपस में टकराते हैं आर्थिक मुद्दों पे कब्जा, आर्थिक चीजों पे कब्जा करने के लिए, भौतिक चीजों पे कब्जा करने के लिए, और संसार आगे बढ़ता है, ये कहना है कार्ल मार्क्स का। तो देखिए संसार आगे बढ़ता है दो चीजों के आपसी द्वंद्व से, इसको बोलते हैं डायलेक्टिकल मेथड। दूसरा है कि फिर द्वंद्व होगा किसके अंदर, तो हेगल कहता है आइडिया में होता है, कार्ल मार्क्स कहता है नहीं, वो मैटर के अंदर होता है, जड़ पदार्थों में होता है, और जड़ पदार्थों की आपसी टकराहट से संसार आगे बढ़ता है। तो टकराहट होती कैसे है, तो कहां पाया जाता है द्वंद्वों का भाव? तो द्वंद्वों का भाव बाहर से धक्का देने से नहीं होता, बल्कि विभिन्न चीजों के अंदर ही कंट्रोवर्सीज पाई जाती है और दुनिया आगे बढ़ती है, पदार्थों के अंदर ही टक्कर पाई जाती है।
तो ये हेगल के द्वंद्ववाद से प्रेरित है, लेकिन बदल दिया इसको। तो उसने द्वंद्ववाद तो लिया है हेगल से और भौतिकतावाद लिया है फायरबाख से, और ये कह रहा है कि इसका भौतिकतावाद बदला भौतिकतावाद है, क्योंकि ये भौतिकतावाद को सही तरीके से समझा नहीं पाया फायरबाख। तो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, क्वेश्चन ये पूछा जाता है द्वंद्ववाद किससे लिया? हेगल से, भौतिकतावाद फायरबाख से, दोनों ही जर्मन दार्शनिक है फायरबाख और हेगल, और कार्ल मार्क्स भी जर्मनी का है। अब इसमें यह बड़ा महत्वपूर्ण है कि मनुष्य का सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना का निर्धारण करता है। कार्ल मार्क्स कर, कहता है कि देखिए हेगल मेरा जो गुरु है वो क्या गड़बड़ कर गया। हेगल ये कह के गया है कि मनुष्य की चेतना उसके सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करती है। मनुष्य के जैसे विचार होते हैं वैसा ही मनुष्य बनता है। अगर मनुष्य के विचार घटिया हैं तो वो चोर बनेगा, डाकू बनेगा। अगर विचार अच्छे हैं, अच्छे समाज में रह रहा है तो अच्छा व्यक्ति बनेगा। कार्ल मार्क्स कहता है ऐसा नहीं होता। कार्ल मार्क्स कहता है कि जो सामाजिक अस्तित्व होता है वो उसके विचारों को निर्धारित करता है। आप कौन से समाज में रह रहे हैं, आप गरीब हैं या अमीर हैं, आपके विचार वैसे ही होंगे। तो विचार अमीर गरीब नहीं बताते, बल्कि अमीरी और गरीबी है वो विचारों का निर्माण करती है। तब यह कहा गया कि मनुष्य का सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना का निर्धारण करता है, न कि चेतना उसके सामाजिक अस्तित्व का। तो अमीरी और गरीबी व्यक्ति के विचार बनाती है, अमीर के विचार अलग होंगे, गरीब के विचार अलग होंगे। ये कहना है कार्ल मार्क्स का, यानी ये भौतिकतावाद के ऊपर बल दे रहा है। एंगल्स कहता है ये जो पूरा भौतिक द्वंद्ववाद है, ये द्वंद्व कौन से पदार्थों के मध्य? भौतिक पदार्थों के मध्य। तो चाहे आप द्वंद्वात्मक भौतिकवाद बोलो या भौतिक द्वंद्ववाद बोलो, जड़ पदार्थों के मध्य टक्कर, नहीं कि विचारों में, इसी संसार आगे बढ़ता है। इसके तीन बुनियादी नियम है, ये बहुत ही पूछा जाता है कि कौन सा नहीं है, तो आप तीन याद रखें। परिणाम से गुण की ओर परिवर्तन, कि पहले जब भी चेंजेस आते हैं, द्वंद्व होता है, तो पहले बदलते हैं वो रिजल्ट यानी परिणाम यानी मात्राएं बदलती है, फिर उनके गुण बदलते हैं। जैसे पानी के माध्यम से समझाऊं, पानी में पहले मात्रात्मक परिवर्तन होगा बर्फ बढ़ने से पहले। मात्राओं का तात्पर्य है कि पानी का टेम्परेचर अगर 50 डिग्री है तो वो पहले मात्रात्मक परिवर्तन होगा कि वो जीरो डिग्री पे आएगा, और जैसे ही वो जीरो डिग्री पे आएगा उसके गुणों में परिवर्तन हो जाएगा, वो तरल से ठोस हो जाएगा। तो परिवर्तन है ये क्वांटिटी से क्वालिटी की ओर होते हैं। दूसरा है परस्पर विरोधी तत्वों की अंतर्व्याप्ति, कि एक ही पदार्थ में दो विरोधी गुण एक साथ पाए जाते हैं। लोहे में कठोरता अकेली नहीं पाई जाती, उसमें कोमलता भी पाई जाती है। इसी वजह से उसको ठोक पीट के कभी कुर्सी बना देते हैं, कभी गेट बना देते हैं, यानी उसमें कोमलता है तभी वो हम उसका घुमाव दे देते हैं। क्या फूल सिर्फ कोमल होता है क्या? नहीं, फूल में दो विरोधी गुण होते हैं, फूल कोमल भी होता है, कठोर भी होता है। हाथ लगाते हैं तो कोमल है, अगर बहुत ज्यादा कोमल होगा तो उसका आकार ही नहीं बन पाएगा, वो तो फिर गोल गोल हो जाएगा, उसमें कठोरता भी पाई जाती है। तीसरा है निषेध का निषेध। ये निषेध का निषेध, इसका तात्पर्य ये है कि सबसे पहले एक वाद आता है, फिर उसके बाद उसका प्रतिवाद आता है, और फिर एक इन तीनों से इसका संवाद आता है। तो ऐस, ऐसी मुद्दे आगे बढ़ता है, वाद, प्रतिवाद और संवाद। एक वाद जब प्रतिवाद बन जाता है तो कभी भी प्रतिवाद वापस वाद नहीं बनता। ये तो हो गया निषेध कि वाद का अगर उल्टा कोई एक कोई आपके आइडिया आया, उसका उल्टा आइडिया आ गया तो वापस आप वापस वहां नहीं जाओगे, इतिहास पीछे नहीं ले जाता कभी भी, बल्कि आगे बढ़ता रहता है। तो वाद का प्रतिवाद आना यानी ये निषेध है। आप वाद से प्रतिवाद पे आ गए तो वापस कभी भी वाद पे नहीं आओगे, ये हो गया निषेध। फिर इन दोनों की टक्कर से संवाद पे पहुंचे तो संवाद आगे जाएगा, न तो वो वाद बनेगा न प्रतिवाद, बल्कि एक नया वाद बनेगा वो। तो ये हुआ निषेध का निषेध। ये कहता है कि भले ही सामंतवाद है वो पूंजीवाद से ठीक रहा होगा, लेकिन वो उससे और ज्यादा बेटर, क्योंकि आप वापस नहीं जा सकते। तो इतिहास एक बार आगे बढ़ जाता है तो फिर वापस पीछे नहीं जाता। ये है निषेध का निषेध। तो तीन बुनियादी नियम है, परिणाम से गुण, क्वांटिटी टू क्वालिटी, ध्यान रखें क्वालिटी टू क्वांटिटी नहीं, क्वांटिटी टू क्वालिटी, ये परिवर्तन होते हैं। परस्पर विरोधी तत्व एक ही पदार्थ में एक साथ पाए जाते हैं और निषेध का निषेध पाया जाता है। फिर आगे है दूसरा इसका नियम ऐतिहासिक भौतिकवाद। ये तो इसका दर्शन है, फिर इसको व्यवहार में डालने के लिए इसको ऐतिहासिक भौतिकवाद कहते हैं। अब ये आगे इसके राजनीतिक विचार या सामाजिक विचार, क्योंकि मूलतः समाजशास्त्री हैं जो कार्ल मार्क्स है। ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या है कि इस इतिहास में जो कुछ है वो जड़ पदार्थ ही है। ये है ऐतिहासिक भौतिकवाद। बिल्कुल सिंपल शब्दावली है। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है कि संसार आगे कैसे बढ़ रहा है, ये मूल मुद्दा है, ये मूल दर्शन है कि इतिहास बढ़ रहा है द्वंद्व भौतिक पदार्थों में। समाज काय पे निर्भर है कि समाज है वो उसका जो पूरा इतिहास है वो भौतिक चीजों के ऊपर निर्भर है। इस संसार में जो भी परिवर्तन हो रहे हैं, इतिहास में जो कुछ हुआ है वो भौतिक तत्वों की वजह से हुआ है, आर्थिक तत्वों की वजह से हुआ है। हर चीज का निर्धारण है वो आर्थिक तत्व करते हैं। कोई व्यक्ति दुखी है, कोई किसी का शोषण कर रहा है, कोई रो रहा है, कोई बिलख रहा है, कोई हंस रहा है, कोई राज कर रहा है, इन सब के मूल में पैसा है।
जो राज कर रहा है वो इस वजह से उसके पास पैसा है। कोई गरीब है, शोषित हो रहा है और पसीने का उसको सही मूल्य नहीं मिल रहा है, तो उसका कारण भी पैसा ही है, क्योंकि उसका पैसा दूसरे ने लूट लिया है। तो हर चीज का निर्धारण। औरतें गुलाम क्यों हैं, सम-, भारतीय समाज पितृसत्तात्मक क्यों है? तो कार्ल मार्क्स ये कहता है कि इसके पीछे भी आर्थिक तत्व है, क्योंकि जमीनों के ऊपर, सोने के ऊपर, बैंक बैलेंस के ऊपर, नौकरियों के ऊपर कब्जा है, वो तो पुरुषों का है, इसलिए महिलाएं दुखी है। तो ये है आर्थिक निर्धारणवाद कि हर इतिहास के पल और गतियों का निर्धारण आर्थिक तत्व करते हैं। तो कहते हैं समाज में दो भाग होते हैं कार्ल मार्क्स अकॉर्डिंग, एक होता है बेस और दूसरा होता है सुपरस्ट्रक्चर्स। एक है नींव और दूसरा है नींव पे खड़ी हुई बिल्डिंग। नींव में है उत्पादन प्रणाली, और उत्पादन प्रणाली में दो चीजें पाई जाती है, एक होते हैं उत्पादन के यंत्र और दूसरे होते हैं उत्पादन के संबंध। ये अलग होते हैं। आधार और हृदय संरचना अलग होती है। आधार होती है नींव, नींव में उत्पादन प्रणाली आती है। उत्पादन प्रणाली में पहले उत्पादन के यंत्र आते हैं, फिर उत्पादन के संबंध आते हैं। जैसे यंत्र होते हैं वैसे ही संबंध होते हैं। जब उत्पादन किया जाता था मुसल से, तो उत्पादन के दो प्रकार के संबंध थे, एक मालिक था और एक दास था। फिर चक्की आई, चक्की आई तो एक सामंत बन गया, एक किसान आ गया। बाद में फैक्ट्री आई उत्पादन के यंत्रों के रूप में, तब उत्पादन के संबंध बदल गए और एक पूंजीपति हो गया, दूसरा सर्वहारा हो गया। तो पहले क्या बदलता है? पहले उत्पादन के यंत्र बदलते हैं, फिर उत्पादन के संबंध बदलते हैं। क्योंकि उत्पादन के संबंध उत्पादन के यंत्रों को संभाल नहीं पाते, इसलिए क्रांति हो जाती है। सामंतों ने पहले फैक्ट्रियां लगाई, फिर वो सामंतों के हाथ से चली गई फैक्ट्रियां और वो पूंजीपतियों के हाथ में आ गई, खुद के पैरों में कुल्हाड़ी मारी जाती है ऐसे। तो ये उत्पादन प्रणाली नहीं, आर्थिक जो संसाधन होते हैं, उत्पादन के जो साधन होते हैं वो होते हैं आधार में कि किसके पास हैं ये उत्पादन के साधन। जमीन भूमि उत्पादन का साधन है, फैक्ट्रियां उत्पादन के साधन है, ये नदियां किसकी है, पहाड़ किसके है, भूमि किसकी है, ये फैक्ट्रियां किसकी है, ये दुकानें किसकी है, ये गेहूं किसकी है, सोना किसका है, चांदी किसकी है, बैंक बैलेंस किसका है, ये सब उत्पादन के साधन के ऊपर कब्जा किसका है, ये होता है आधार। और जिसके पास ये चीजें हैं, राज्य उसी का होता है, सरकार उसी की होती है, कला उसी की होती है, धर्म उसी का होता है, संस्कृति उसी की होती है, सब कुछ उसी का होता है।
ये इसी पे निर्भर होती है। आधार स्वायत्त होता है, अधिसंरचनाएं उनकी गुलाम होती है। जो अमीर होगा राज्य उसी का होगा, सरकार, कला, संस्कृति, धर्म, शिक्षा सब उसी की होगी। गुरुजी उसी के होंगे जिसके पास पैसा है, पंडित जी भी उसी के होंगे जिसके पास पैसा है, नेताजी भी उसी के पास होंगे जिसके पास पैसा है। तो तो फिर कौन स्वायत्त है? पैसे वाले लोग स्वायत्त है, ये सब बाकी उनके गुलाम है। तो आधार और संस्थाएं अलग होती है, उत्पादन के तो उत्पादन के संबंध अलग होते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। हर चीज का निर्धारण कहाँ से होता है, नींव क्या है, नींव में आर्थिक तत्व हैं। तो अगर आपको परिवर्तन करना है तो कायम में करें, तो कार्ल मार्क्स कहता है इनमें करो ना आप। आपको अगर परिवर्तन करने हैं तो उत्पादन के स्वामित्व में परिवर्तन कर दो, साधनों के स्वामित्व में, ये छीन के दे दो आप सर्वहारा को, तो सर्वहारा कई मजदूरों का राज्य हो जाएगा, सरकार भी मजदूरों की, कला संस्कृति सब कुछ मजदूरों की हो जाएगी। क्वेश्चन आता है कि आर्थिक निर्धारणवाद क्या है, ये किसका है, इसका तात्पर्य क्या है, आधार अधिसंरचना क्या होती है, समाज के कितने भाग बताए कार्ल मार्क्स ने, ये क्वेश्चन आता है। आधार में क्या आता है, अधिसंरचनाओं में क्या आता है, राज्य क्या है, क्या राज्य स्वायत्त है क्या, आप बताओ राज्य स्वायत्त है क्या, नहीं है। ये एक पुस्तक को छोड़ के लुई बोनापार्ट को बाकी में ये कहता है कि राज्य सिर्फ अधिसंरचना है, सुपरस्ट्रक्चर है और कुछ भी नहीं है। फिर आ गया है वर्ग संघर्ष। हमने पढ़ा था कि आज तक का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है और कुछ नहीं है। तो पहले होता है वर्ग, फिर आती है वर्ग में चेतना, और फिर होता है वर्गों में संघर्ष। वर्ग कैसे बनते हैं? देखिए, वर्ग सिर्फ इसलिए नहीं बनते कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि हम एक जैसे हैं, तो एक जैसी नियति वाले लोग मिलके एक वर्ग नहीं बनाते। वर्ग तब बनता है जब एक जैसी नियति वाले लोग मिलके एक होते हैं, उनमें चेतना आ जाती है। तो जब जैसे ही लोगों में चेतना आती है कि हम मजदूर हैं और ये हमारे सामने वाला हमारा शोषक है जो पूंजीपति है, और पूंजीपति ये सोचता है कि सामने वाला मजदूर है और ये मेरे विरोधी हैं, तो वर्गों का निर्माण होता है। तो वर्ग तब पूर्ण होते हैं जब वर्ग चेतना आ जाती है, और जैसी वर्ग चेतना आती है तो एक वर्ग को यह लगता है कि दूसरा वर्ग मेरा शोषण कर रहा है, तो दोनों के मध्य झगड़ा होता है, वर्ग संघर्ष होता है और फिर इतिहास आगे बढ़ता है। तो हमने प्रौढ़ या वैज्ञानिक समाजवाद में द्वंद्वात्मक भौतिकवाद देखा, ऐतिहासिक भौतिकवाद की चर्चा की और वर्ग संघर्ष की चर्चा की। आगे बढ़ते हैं। तो फिर इतिहास वर्ग संघर्ष के बाद आगे कैसे बढ़ता है? तो कार्ल मार्क्स कहता है कि इतिहास ऐसे आगे बढ़ता है। पहले आदिम साम्यवाद था, सारे लोग बराबर थे, जनसंख्या कम थी, सारे खाते पीते थे। फिर जमीन वमीन पैदा हुई, संपत्ति पैदा हुई, तब दास समाज पैदा हुआ, एक मालिक बन गया, बाकी को उसने दास बना लिया। फिर दासों में मालिकों में झगड़ा हुआ, दास थे वो शोषित हुआ करते थे, उनका शोषण होता था। और शोषक कौन था? वो मालिक थे। तो एक अमीर था, एक गरीब था। फिर इनमें झगड़ा हुआ, फिर सामंती समाज आया। इसमें एक सामंत था, दूसरे किसान थे। सामंत के पास उत्पादन के साधन थे, किसान के पास उत्पादन के साधन नहीं थे। एक हैव्स एक have not. फिर समाज आगे बढ़ा और इनमें झगड़े हुए, तब पूंजीवादी समाज आया। पूंजीवादी समाज आया तो इसमें फिर समाज दो वर्गों में बंट गया। एक वर्ग था वो बुर्जुआ था, जिसके पास उत्पादन के साधन थे, फैक्ट्रियां थी, पैसा था, बैंक बैलेंस था, वो पूंजीपति थे जो अमीर थे। दूसरे मजदूर हैं जो उन फैक्ट्रियों में काम करते थे, वो गरीब थे। तो फिर समाज दो भागों में बंट गया। फिर इन दोनों में झगड़ा हुआ और एक संक्रमणकालीन अवस्था आई थोड़े से समय के लिए। फिर आया सर्वहारा का अधिनायकवाद, मजदूरों की तानाशाही आई। इन मजदूरों ने पूंजीपतियों को हरा दिया। झगड़ा हुआ मजदूरों का और पूंजीपतियों का झगड़ा। फिर जीतेंगे कौन? तो कार्ल मार्क्स कहते सर्वहारा जीतेगा, क्योंकि तो संख्या में ज्यादा है। दूसरा, पूंजीपति खुद अपनी कब्र खोदते हैं, क्योंकि पूंजीपति आपस में प्रतियोगिता करते हैं कि मैं ज्यादा लाभ कमाऊंगा। लाभ की इस प्रतियोगिता में कुछ पूंजीपति पिछड़ के हैं और वो उनको हानि होने लगती है, वो गरीब हो जाते हैं। और जो गरीब पूंजीपति वो सर्वहारा बन जाता है, वो मजदूर बन जाता है। तो पूंजीपतियों की संख्या कम होती जाती है, मजदूरों की संख्या बढ़ती जाती है। तो समाज में दो ही वर्ग रह जाते हैं, मध्यम वर्ग होता नहीं है, उसका तो शोषण कर करके उसको तो मजदूर बना देता है ये पूंजीपति। तो समाज दो ही वर्गों में बढ़ जाता है। तो ऐसे में सर्वहारा का जीत निश्चित है, क्योंकि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए सारा संसार पड़ा है। तो ये संख्या बल के ऊपर, अपनी चेतना के बल के ऊपर बुर्जुआ को हरा देते हैं और अपना तानाशाही ले आते हैं। तो इस जैसे ही सर्वहारा का अधिनायकवाद आता है, जो कि एक संक्रमणकालीन अवस्था है, मैं ये बता रहा हूं, ये स्थायी अवस्था नहीं है, ये संक्रमणकालीन अवस्था है जिसकी चर्चा वो बहुत व्यापक रूप से क्रिटिक ऑफ गोथा प्रोग्राम में करता है। संक्रमणकालीन अवस्था जो थोड़े समय के लिए आती है, इसमें सूत्र वही चलेगा जो पूंजीवाद में चलता था कि प्रत्येक व्यक्ति को योग्यता अनुसार कार्य मिलेगा और योग्यता अनुसार ही वितरण किया जाएगा, क्योंकि अभी भी इतना सामान पैदा नहीं हो रहा है कि सबकी आवश्यकताओं की पूर्ति कर दी जाए। इसमें वर्ग शोषण भी बरकरार रहेगा और राज्य भी बरकरार रहेगा। यह बड़ी महत्वपूर्ण चीज है। वर्ग शोषण है तो बरकरार, लेकिन ये बदल गया है। अब सर्वहारा पूंजीपतियों का शोषण कर रहा है, राज्य भी बरकरार है, क्योंकि हाँ बरकरार राज्य, लेकिन पूंजीपतियों का नहीं है, बल्कि ये है किसका, ये मजदूरों का है। तो अब उल्टा हो गया, वर्ग शोषण तो है लेकिन उल्टा हो गया है, अब मजदूर पूंजीपतियों का शोषण कर रहे हैं। तो इसमें राज्य भी बना रहता है, वर्ग भी बने रहते हैं और वर्ग शोषण भी बना रहता है, लेकिन व्यवस्था उल्टी हो गई है। फिर ये संक्रमणकालीन अवस्था चली जाती है, क्योंकि अंतिम बुर्जुआ को मार दिया जाता है, क्रांति हो जाती है, हिंसक क्रांति, और उसके बाद जो अंत में व्यवस्था आती है जहां इतिहास रुक जाता है, वो है साम्यवाद।
हेगल कहता है कि विचारों में टकराहट होती है, संसार आगे बढ़ता है, दो राष्ट्र आपस में लड़ते हैं और अंत में एक महान राष्ट्र पैदा होता है, राष्ट्र राज्य जर्मनी। कार्ल मार्क्स कहता है नहीं, राष्ट्र नहीं झगड़ते, झगड़ा होता है दो वर्गों में, और झगड़ा होता है वो होता है जड़ पदार्थों के लिए, भौतिक पदार्थों के लिए, आर्थिक पदार्थों के लिए, पैसे के लिए, और संसार आगे बढ़ता है और अंत में कहां जाके रुकता है, जैसे साम्यवाद आता है। साम्यवाद आने के ऊपर इतिहास रुक क्यों जाता है? क्यों? कारण ये है कि अब वर्ग कितना रह गया है, एक वर्ग रह गया है, झगड़ने के लिए चीजें चाहिए दो। अब समाज में से बुर्जुआ को मार दिया गया, सर्वहारा रह गया है, अब एक वर्ग है तो झगड़ेगा किससे? तो अब साम्यवाद एक अंतिम अवस्था है इतिहास की। हेगल कहता है राष्ट्र राज्य इतिहास की अंतिम अवस्था है, क्योंकि अब विचार सर्वोच्च स्तर के ऊपर पहुंच गए हैं। और एक बड़ा विचारक है Francis Fukuyama, end of history and last man में लिखता है अंतिम अवस्था है वो उदार पूंजीवादी लोकतंत्र, क्योंकि साम्यवाद के साथ उसका झगड़ा समाप्त हो गया, अब एक ही विचारधारा रहेगी। तो हेगल कहता है विचारों में झगड़ा होता है, कार्ल मार्क्स कहता है झगड़ा होता है भौतिक पदार्थों में, और फ्रांसिस फुकुयामा कहता है झगड़ा होता है विचारधाराओं में। तो साम्यवाद का सूत्र क्या होगा? योग्यता अनुसार कार्य या क्षमता अनुसार कार्य और आवश्यकता अनुसार वितरण। इसका तात्पर्य क्या है? मैं ये कहूं कि योग्यता अनुसार कार्य और योग्यता अनुसार वितरण। आप डॉक्टर हैं तो आप में योग्यता ज्यादा है तो आपको मिलेगा भी ज्यादा। यहां सूत्र अलग है, योग्यता अनुसार कार्य, आवश्यकता अनुसार वितरण। आप डॉक्टर हैं, दूसरा नर्स है, आप जवान हैं, नर्स बूढ़ा है या बूढ़ी है, उसको ज्यादा मिलेगा क्योंकि उसको आवश्यकता ज्यादा है। आप कंप्यूटर इंजीनियर हैं, दूसरा लुहार है, लुहार बीमार रहता है लेकिन आप स्वस्थ हैं और कंप्यूटर इंजीनियर हैं तो लुहार को ज्यादा मिलेगा क्योंकि लुहार की आवश्यकताएं ज्यादा है। तो ये सूत्र चलता है साम्यवाद में। ये ऐतिहासिक विकास की अंतिम अवस्था मैंने बताया। ये वर्ग विहीन अवस्था है, वर्ग समाप्त हो गए हैं, अब कोई किसी का शोषण नहीं कर रहा, शोषण विहीन अवस्था है। अब राज्य विहीन अवस्था क्यों है? क्योंकि राज्य पैदा किया था उस वर्ग ने जिसके पास उत्पादन के साधन थे। जब दूसरे ने, गरीबों ने उनकी संपत्ति छीनने की कोशिश की अमीरों की, तो अमीरों ने राज्य बनाया, पुलिस और मिलिट्री बनाई और उनको कुचल दिया गरीबों को। तो राज्य पैदा किया गया था अमीरों के द्वारा। तो अब कोई अमीर वाला वो चक्कर तो है नहीं, कोई शोषक वर्ग तो है नहीं जिसको शोषण करना है किसी का। तो अब शोषण विहीन अवस्था है, शोषण करना ही नहीं है तो राज्य की जरूरत ही नहीं है। तो ये कैसी अवस्था है? राज्य विहीन अवस्था है, क्योंकि राज्य शोषण का प्रतीक है।
ये अमीरों का होता है। निजी पूंजी समाप्त हो जाती है, प्राइवेट प्रॉपर्टी, क्योंकि मूल झगड़ा इसी निजी पूंजी को लेके है, पूंजी सार्वजनिक हो जाती है। जब प्राइवेट पूंजी है, सारा झगड़ा इसी वजह से है। पर्सनल पूंजी तो बनी रहेगी, आपको छोटा मोटा सोने की एक छोटी चीज है, घर में बर्तन भांडे हैं, एक छोटा सा घर वो तो बना रहेगा, लेकिन अगर आपके पास बैंक बैलेंस है, बड़ी फैक्ट्रियां हैं, वो सार्वजनिक हो जाएगी, वो सबकी हो जाएगी। तो निजी पूंजी समाप्त, धर्म समाप्त, विचारधारा, क्योंकि धर्म और विचारधारा ये मिथ्या चेतनाएं पैदा करते हैं, तो इनका भी लोप हो जाएगा। जब क्या आएगा, साम्यवाद आएगा। तो कई बार पूछा जाता है कि जब सर्वहारा का अधिनायकवाद आएगा तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, वर्ग संघर्ष रहेगा, वर्ग भी रहेगा, लेकिन व्यवस्थाएं बदल जाएगी, वो अलग मुद्दा है, उल्टा हो जाएगा। लेकिन साम्यवाद आएगा तो वर्ग भी चले जाएंगे, राज्य भी चला जाएगा, पूंजी भी चली जाएगी, धर्म, विचारधाराएं, शोषण सब समाप्त हो जाएगा। ऐसी परम अवस्था है वो है साम्यवाद, जो अंत में आएगी, इतिहास का अंतिम चरण है ये। अब आ गया अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, ये इसका आर्थिक आधार है। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद दार्शनिक आधार, ऐतिहासिक भौतिकवाद इसका समाजशास्त्री और राजनीतिक आधार, और अतिरिक्त मूल्य आर्थिक आधार। कि शोषण क्यों होता है, कि शोषण का मूल कारण है ये सरप्लस वैल्यू। एक मजदूर एक दिन में दस कुर्सियां पैदा करता है, यानी वो लकड़ी को चीर फाड़ करके कुर्सी बना के उसको वैल्यूएबल बनाता है, लेकिन उसको जो दिहाड़ी दी जाती है वो कितने वैल्यू की दी जाती है? दो की। आठ अतिरिक्त जो उसने कुर्सियां बनाई उसकी उसको दिहाड़ी नहीं दी जाती। वो कौन हड़प जाता है? वो हड़प जाता है पूंजीपति। यही है सरप्लस वैल्यू। ये उपयोग मूल्य और विनिमय मूल्य का अंतर है। ये भी पूछा जाता है कि क्या है, तो ये उपयोग मूल्य और विनिमय मूल्य का अंतर है। ये कितना उपयोगी है और इसको कितने का बेचा गया, इन दोनों का अंतर है ये। और ये अतिरिक्त मूल्य है, ये मूल्य के श्रम सिद्धांत पर आधारित है, जो कि डेविड रिकार्डो का है। मूल्य का श्रम सिद्धांत ये कहता है कि किसी भी वस्तु को जो मूल्यवान बनाया जाता है वो मालिक के द्वारा यानी साहसी के द्वारा नहीं बनाया जाता, वो पूंजी से नहीं बनता, बल्कि वो बनता है श्रम के पसीने से। एक मिट्टी को गूंथ के और उसको वैल्यूएबल काम में आने लायक उपयोगी कौन बनाता है? घड़ा दीपक बनाता है कुम्हार। ऐसे काम करते हैं सुथार, किसान, ये वैल्यूएबल बनाते हैं चीजों को, मजदूर। तो मूल्य कौन पैदा करता है? श्रमिक पैदा करता है, और उसी श्रमिक का शोषण करता है वो। तो अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत है वो कार्ल मार्क्स का, मूल्य का श्रम सिद्धांत डेविड रिकार्डो का, उसी से निकला है अतिरिक्त मूल्य। और संपत्ति का श्रम सिद्धांत के जितना आप श्रम करोगे संपत्ति उतनी आपकी होगी, ये है जॉन लॉक का। तो क्या है अतिरिक्त मूल्य? अतिरिक्त मूल्य, उपयोग मूल्य, विनिमय मूल्य में अंतर। जो मजदूर पैदा करता है और जो मजदूर प्राप्त करता है, इन दोनों के मूल में जो अंतर है, जो उसने पसीना बहाया और जो उसकी जेब में आया, उन दोनों के बीच का अंतर क्या कहलाता है? सरप्लस वैल्यू कहलाता है। फिर आया है मजदूरी का लो नियम, आयरन लॉ ऑफ वेज।
मजदूरी का लो नियम क्या है कि एक पूंजीपति हमेशा ये प्रयास करता है कि एक मजदूर को सिर्फ वो कौन सी मजदूरी दे, निर्वाह मजदूरी। निर्वाह मजदूरी का तात्पर्य वो इतना ही दे कि वो खुद जिंदा रह जाए और उसकी औलाद जिंदा रह जाए। खुद जिंदा रह जाएगा, रोटी खा पी के इतना ही देगा कि रोटी बन जाए उसकी, और साधारण सा एक जीवन जी ले, ज्यादा नहीं कि वो महल झुका लेगा, वो अमीर हो जाए, ऐसा नहीं देता उसको। इतना ही देता है कि वो रोज फैक्ट्री आए। अगर उसको ज्यादा दे दे तो फैक्ट्री नहीं आएगा, तो उसको इतना देता है कि वो उस दिन रोटी खा ले, उसके बेटों बेटियों का पेट भर जाए, क्योंकि ताकि वो भी बड़े होकर मजदूर बन पाए, वरना फैक्ट्रियों में काम कौन करेगा। तो ये है मजदूरी का लो नियम कि कभी भी पूंजीपति किसी भी मजदूर को, चाहे वो कितना ही काम कर ले, कितना ही अच्छा हो, उसको निर्वाह मजदूरी से ज्यादा मजदूरी नहीं देता, यानी सिर्फ घर चलाने से ज्यादा मजदूरी नहीं देता। ये है मजदूरी का लो नियम। तो ये भी कार्ल मार्क्स का है। उपयोग मूल्य और विनिमय मूल्य में अंतर कहलाता है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत ये है, ये भी कई बार पूछा गया है। ये किससे प्रभावित है? डेविड रिकार्डो के मूल्य के श्रम सिद्धांत से। तो ये है शोषण का मूल कारण। ऐसे करते हैं पूंजीपति शोषण। अब हम कार्ल मार्क्स के और कुछ विचार करते हैं कि राज्य क्या है। तो राज्य शोषण का यंत्र है, यह वर्ग यंत्र है। जिस वर्ग के पास आर्थिक संसाधन होते हैं उनके हाथ में आया हुआ एक मशीन है जिससे वो औरों का शोषण करता है। जैसे ये अमीरों के हाथ का यंत्र है जिससे ताकि वो गरीबों का शोषण कर सके। तो पुलिस मिलिट्री किसकी होती है? ये अमीरों की होती है। राज्य पूंजीपतियों की कार्य समिति है, ये तो हमने पहले ही चर्चा की थी, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में है ये। और साम्यवाद आने पे राज्य का क्या होगा? लोप होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। दो चीजें होती है, एक होता है खत्म करना, एक होता है लोप होना। आदमी पहले बंदर था, हालांकि भारतीय स्वीकार नहीं करते, तो उसकी पूंछ क्या हुआ? क्या पूंछ काटती गई, उसका लोप हो गया। धीरे धीरे उसकी उपयोगिता खत्म हो गई तो पूंछ का लोप हो गया अपने आप ही। ये हमारे जो कान के बाहरी हिस्से हैं, इनकी कोई उपयोगिता नहीं है, सिर्फ चश्मा अड़ाने के काम आते हैं और कोई काम नहीं आते। तो धीरे धीरे कुछ से जो जीव विज्ञानी ये कह रहे हैं हमारे कान गायब हो जाएंगे, हमारे अपेंडिक्स की नाड़ है वो कोई उपयोगिता नहीं है, वो गायब हो जाएगी। जैसे पूंछ गायब हो गई, कई लोगों की मूंछ गायब हो गई है मेरे जैसों की, तो ये है। तो क्या राज्य समाप्त किया जाता है क्या? एक तो होता है समाप्त करना, एक होता है लोप होना। देखिए जो इससे पूर्व के राज्य थे, दास जो समाज था उस टाइम जो मालिकों का राज्य था वो समाप्त किया गया, सामंती राज्य को, राजतंत्र को समाप्त किया गया, बुर्जुआ को समाप्त किया गया, यानी क्रांति के द्वारा। लेकिन साम्यवाद आएगा तो सर्वहारा का अधिनायकवाद राज्य का अपने आप ही लोप हो जाएगा।
एंजल्स कहता है कि राज्य अजायब घर में चला जाएगा, वैसे ही जैसे हंसिया और हथौड़ा चला गया। जब बिजली से चलने वाली आरी आ गई तो लोगों ने प्रयोग ही छोड़ दिया कुल्हाड़े का, तो कुल्हाड़ा अपने आप ही व्यर्थ हो गया। तो राज्य की उपयोगिता ही नहीं रहेगी तो राज्य का अपने आप ही लोप हो जाएगा। राज्य को समाप्त करने की जरूरत नहीं है। साम्यवाद आने पर राज्य समाप्त नहीं होगा, बल्कि नहीं किया जाएगा, बल्कि राज्य का लोप हो जाएगा अपने आप ही। धर्म अफीम है, यानी धर्म हमारे विचार प्रणाली पे कब्जा कर लेती है। धर्म व दर्शन वास्तविकता नहीं है, बल्कि क्या है, एक सामूहिक भ्रम है। मुसलमान कह रहे हैं कि हम सत्य हैं, हिंदू कह रहे हैं हम सत्य हैं, ईसाई कह रहे हैं हम सत्य हैं। है क्या ये? कोई सत्य नहीं है। ये सब भ्रम पैदा किया है सामूहिक रूप से। क्योंकि हम समूह में मानते हैं विभिन्न बातों को, इसलिए वो सत्य प्रतीत होती है। जैसे आप ये कह दें कि जातियों के मध्य ही शादी होनी चाहिए, रोटी बेटी का संबंध एक ही जाति के मध्य होना चाहिए, तो ये कोई यूनिवर्सल ट्रूथ थोड़ी है। हम सब, हमारे आसपास असंख्य लोग इनको मानते हैं, तो हम इसको सत्य मान लेते हैं। अगर आप दूसरी जाति में शादी कर लोगे तो क्या हो जाएगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अंग्रेज कर ही रहना, मुसलमान कर ही रहना, क्या फर्क पड़ता है इससे? तो धर्म और दर्शन वास्तविकता नहीं है, बल्कि भ्रम है। इस मुद्दे पे लड़ाई हो रही है। कोई कह रहा है कि आत्मा और परमात्मा एक है, कोई कह रहा है कि आत्मा और परमात्मा दो हैं, कोई कह रहा है कि पता नहीं ये क्या है। तो ये है क्या? ये एक भ्रम है। आप जातियां हैं, कानून है, नियम है, समाज के नियम है, ये सब क्या है? ये एक भ्रम है। कार्ल मार्क्स कह रहा है। आप तोड़ने की कोशिश मत करना, दिक्कत हो जाएगी। <laughs> धर्म में पीड़ित लोगों की आह है, बेदर्द दुनिया का दर्द है, और आत्मविहीन स्थितियों में आत्मा है। कि आप दुख पा रहे हैं, गरीब हैं, और ये नहीं देख रहे कि आप गरीब क्यों हैं, आपका कौन शोषण कर रहा है, बल्कि आप कह रहे हैं कि हम गलत हैं, हम पापी हैं, हमने पिछले जन्म में पाप किए थे इसलिए दुख पा रहे हैं। तो धर्म आपकी सोच को कुंद करता है, आप में तर्क बुद्धि को रोकता है। जैसे अफीम आपको झूठे सपने दिखाती है, अफीम खाते ही या ज्यादा शराब पीते ही आपने देखा होगा लोग वीर हो जाते हैं, महान ऐसे बड़ी बड़ी बातें करते हैं, और वो बिल्कुल अंग्रेजों के तुल्य हो जाते हैं, अंग्रेजी बोलने लगते हैं। जैसे ही उतरती है वो वापस अपनी मदर टंग के ऊपर आ जाते हैं, मातृभाषा के ऊपर आ जाते हैं। वैसे ही धर्म है, धर्म अफीम है। तो ये ध्यान रखें, किसने कहा कि धर्म पीड़ित लोगों की आह है, दर्द है, ये सब बोला कार्ल मार्क्स ने। फिर रोमान दोरा ने बोला कि ये मार्क्सवाद है, ये बुद्धिजीवियों की ओपियम है, कि बुद्धिजीवियों के मस्तिष्क पे मार्क्स कब्जा कर लेता है, ये कहता है रोमान दोरा। तो बड़ी जोरदार बात है कि मार्क्सवाद भी अफीम है जो बुद्धिजीवियों के मस्तिष्क पे कब्जा कर लेती है।
तो ये देखा कि धर्म के बारे में क्या सोचता है कार्ल मार्क्स। फिर आगे क्रांति, देखिए ये कहता है कि देखिए प्रेम से कोई काम नहीं हो सकता, कोई भी व्यक्ति संपत्ति को स्वाभाविक रूप से नहीं छोड़ेगा, इसलिए पूंजीपतियों को मारना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है। तो क्या करें? तो ये कहता है कि क्रांति सामाजिक परिवर्तन का अनिवार्य माध्यम है, क्रांति के बगैर काम नहीं होगा, क्रांति हिंसक और लाल होगी, इसलिए साम्यवादियों का झंडे का रंग लाल होता है। क्रांति एक राजनीतिक गतिविधि है जो राजनीतिक सत्ता पर नियंत्रण स्थापित करती है। और फिर इसने एक जगह और चर्चा की, अलग कंसेप्ट है, ये है उत्पादन की एशियाई प्रणाली। ये कहता है भारत जैसे लोग जो गुलाम हैं, ये गुलाम होने चाहिए नहीं होने चाहिए? ये बोला जरूरी है गुलाम होना। ये जो थर्ड वर्ल्ड के ऊपर पाश्चात्य देशों का कब्जा ये अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड के जो देश हैं, हेगल भी यही कहता था और ऐसे कार्ल मार्क्स कह रहा है कि ये ठहरे हुए समाज हैं, यहाँ सालों से सामंतवाद चला रहा है, यहाँ आज तक पूंजीवाद और उद्योगवाद नहीं आया, यहाँ आधुनिक काल आया ही नहीं है। तो जैसे यहाँ पाश्चात्य शक्तियां पहुंचेगी थर्ड वर्ल्ड में, एशिया और अफ्रीकन समाजों में, वैसे ही ये यहाँ जाके और उद्योगों को लगाएंगे, और जैसे उद्योग लगाएंगे तो एक तरफ पूंजीपति हो जाएंगे, दूसरी तरफ मजदूर हो जाएंगे और वहां भी क्रांतियां हो जाएगी। तो इस संदर्भ में वो उत्पादन की एशियाई प्रणाली, ये शब्दावली किसकी है? ये एक इनके खुद का एक वो है लेख है इनका, कार्ल मार्क्स का, कि एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन। ये है चर्चा कि यहाँ जरूरी है क्रांति होने के लिए कि यहाँ की कब्जा हो उनका, फिर उद्योगवाद वहां पनपे, क्योंकि जो ठहरे हुए पिछड़े समाज है, यहाँ बाहर से जाके उद्योग स्थापित करने पड़ेंगे। अब है आलोचना। देखिए कार्ल मार्क्स के जितने प्रशंसक है उतने उनके आलोचक है। इनका जो एक गंभीर आलोचक है वो है कार्ल पोपर। इजाया बर्लिन कहता है कि कार्ल पोपर जिंदा लेखकों में सबसे बड़ा आलोचक है अच्छा कार्ल मार्क्स का। इसकी पुस्तक है open society and its enemies. तीन एनिमीज बताता है ओपन सोसाइटी के, एक है प्लेटो, दूसरा है हेगल और तीसरा है कार्ल मार्क्स। प्लेटो, हेगल और कार्ल मार्क्स, ये तीन हैं खुले समाज के दुश्मन। कार्ल पॉपर ये कहता है कि मार्क्स का कहता है कि मैं वैज्ञानिक समाजवाद है मेरा, तो वो बोलता है ये नहीं सिर्फ समाज के बारे में गलत था बल्कि विज्ञान के बारे में भी गलत था। और इसने जो समाप्त किया है आर्थिक निर्धारणवाद का जो चर्चा की है, तो हर चीज आर्थिक तत्वों से निर्धारित हो जाएगी, फिर तो इतिहास है वो तो गुलाम हो जाएगा आर्थिक तत्वों का। तो इतिहास की जो अपने हिसाब से व्याख्या कर दी प्लेटो ने, या जो इतिहास की कर दी हेगल ने, या इतिहास की जो कर दी कि इसी ऐसे ही बढ़ेगा इतिहास, तो इसका मतलब इतिहास तो आपके विचारों का गुलाम हो गया, फिर स्वतंत्रता कहाँ है? तो ये तो खुले समाज का दुश्मन है। और ऐसी रेडिकल चेंज है वो करता है प्लेटो, ऐसे रेडिकल चेंज कार्ल मार्क्स भी करता है। तो कार्ल पॉपर कहता है परिवर्तन रेडिकल नहीं होने चाहिए, बल्कि परिवर्तन खंडशः होने चाहिए। खंडशः मतलब पीस मिल इंजीनियरिंग। सीधा ही पूछते हैं कि पीस मिल इंजीनियरिंग खंडशः परिवर्तन की चर्चा कौन करता है? वो कार्ल, कार्ल पॉपर ये कहता है कि अगर समाज में आपने रेडिकल चेंज कर दिया, आपको ये कमरा पसंद नहीं आया, और आपने क्या किया, रेडिकल चेंज के इस कमरे को ढा दिया, तो बोले ऐसा मत करो, आप पहले कोई खिड़कियां विड़कियां उनको बदल लो, ताकि अगर कोई गड़बड़ हुई तो खिड़कियां विड़कियां छोटा मोटा खर्चा हुआ कोई दिक्कत नहीं है। कल को आपने कमरा ढा दिया और आपने लगा यार तो गलत हो गया, नया कमरा खड़ा ही नहीं हो रहा, तो वो बताओ क्या करोगे। तो कभी भी रेडिकल चेंज नहीं करना चाहिए, क्योंकि रेडिकल चेंज करने के बाद वापस आने का कोई रास्ता नहीं बचता। तो परिवर्तन धीमे धीमे होना चाहिए कि अगर कोई गलत काम भी हो गया तो उसको वापस सही किया जा सके। तो ये था कार्ल पोपर। फिर है इजाया बर्लिन, वो भी कहता है मार्क्स महान तो बहुत था लेकिन ये बता नहीं पाया। इसने तो ये बताया कि बस साम्यवाद आएगा, इसने कहा साम्यवाद के साथ साथ फांसीवाद भी आ गया, सत्तावाद भी आ गया, और कल्याणकारी राज्य भी आ गया। और कल्याणकारी राज्य आने के बाद मजदूरों का इतना कल्याण हो गया कि मजदूर ने यूरोप में क्रांति नहीं की। तो वो कहता है इजाया बर्लिन कि ये इतिहास की सही व्याख्या नहीं कर पाया Karl Marx. Francis Fukuyama, end of history and the last man, वो कहता है मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकवाद कहाँ चला गया, कूड़ेदान में, क्योंकि नब्बे तक आते आते यूएसएसआर का पतन हो गया, एक विचारधारा के रूप में पिछड़ गई। कौन सी विचारधारा? साम्यवादी विचारधारा। ये कहना है फ्रांसिस फुकुयामा का। कोइसलर कहता है मार्क्स ईश्वर तो था लेकिन उसने निराश किया। और दांते जर्मिनो कहता है कि मार्क्सवाद एक विचारधारा है, सिद्धांत नहीं है। तो ये कई बार पूछा जाता है, ये कोटेशन जो महत्वपूर्ण कोटेशन और आलोचनाएं थी ये मैंने आपको बता दी कार्ल मार्क्स के बारे में। अब हम कार्ल मार्क्स से संबंधित क्वेश्चंस देखते हैं कि कौन सी अवधारणा युवा मार्क्स से संबंधित नहीं है। तो ये सारी तो है, सॉरी, युवा मार्क्स, यंग मार्क्स से संबंधित कौन सी नहीं है? अलगाव है, वस्तुओं की जड़ पूजा प्रैक्सिस है, लेकिन आर्थिक निर्धारणवाद है, ये प्रौढ़ मार्क्स की देन है, युवा मार्क्स की देन नहीं है। ठीक है, आप में से अधिकांश ने शायद उत्तर यही दिया है। सही मिलान नहीं है, ऐसा नहीं करते हैं अपन, ऐसा करते हैं कि सही मिलान कीजिए, ये कर लेते हैं। पेरिस पांडुलिपियों में क्या है आप देखेंगे, आप पहले मिलान करके देखिए फिर मैं करवाता हूं। पेरिस पांडुलिपियों में है अलगाव का सिद्धांत। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में कि अब तक का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है, तो आप बताओ किससे मिलान करें? इससे। राज्य की सापेक्ष स्वायत्तता कौन सी पुस्तक में आप बताओ? वो है अठारहवां लुई बोनापार्ट में, थीसिस ऑन फायरबाख, इसमें आलोचना की है इसने काल्पनिक समाजवादियों की और खुद को बताया है वैज्ञानिक समाजवाद का जनक।
भौतिक द्वंद्ववाद का बुनियादी नियम नहीं है। मैंने तीन नियम बताए थे और ये भौतिक द्वंद्ववाद के जो तीन नियम है या द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के जो तीन नियम है, ये एंजल्स ने बताए हैं, एंटी ड्यूरिंग करके, और इसकी एक पुस्तक थी एंजल्स की, ये ड्यूरिंग करके, और एक बहुत बड़ा दार्शनिक हो चुका है जर्मनी का, उसके खिलाफ ये लिखी गई है एंटी ड्यूरिंग, और एंजल्स ने लिखी थी। इसमें इन्होंने तीन नियम बताए हैं भौतिक द्वंद्ववाद के, क्वांटिटी टू क्वालिटी, परस्पर विरोधी तत्वों की अंतर्व्याप्ति, निषेध का निषेध, नेगेशन टू नेगेशन, लेकिन ये उसमें नहीं है। ये तीन नियम है बुनियादी। इतिहास की निम्नलिखित अवस्थाओं को आप काल क्रमानुसार लगाएं। मुझे सौ प्रतिशत विश्वास है कि आप सारे इसको लगा देंगे। सबसे पहले आया आदिम साम्यवाद, तीन नंबर, तो तीन तो सब में ही है। फिर आया दास समाज, तीन के बाद एक, चलिए। फिर दास समाज के बाद आया सामंती समाज, पांच। फिर सामंती समाज के बाद आया पूंजीवादी समाज, चार। और अंत में इतिहास कहाँ पूर्ण होगा? जब साम्यवाद। तो एक अवस्था कहाँ है? वो संक्रमणकालीन अवस्था, वो है सर्वहारा का अधिनायकवाद। वो किसके बीच में आएगी? पूंजीवाद और साम्यवाद के बीच में एक संक्रमणकालीन अवस्था आ गई थोड़े समय के लिए, हालांकि वो समय निर्धारित नहीं है। तो ये है इतिहास ऐसे आगे बढ़ा। और अंत में चर्चा करते हैं कि कार्ल मार्क्स ने आर्थिक निर्धारणवाद को केंद्रीय स्थान देते हुए उत्पादन प्रणाली को आधार माना। बिल्कुल सही है, उत्पादन प्रणाली आधार है, आर्थिक निर्धारणवाद से चीजें और इतिहास सब कुछ निर्धारित होता है। तो मार्क्स हेगल के विपरीत ये मानता है कि मनुष्य की चेतना उसके सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करती है। नहीं, ये गड़बड़ हो गई। ये वाक्य देखिए कि मार्क्स हेगल के विपरीत यह मानता है कि मनुष्य की चेतना उसके सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करती है। नहीं, मार्क्स उल्टा कहता है। मार्क्स तो कहता है कि सामाजिक अस्तित्व है वो चेतना का निर्धारण करता है, तो चेतना बाद में है, सामाजिक अस्तित्व पहले है। तो ये वाक्य गलत है। तो ए तो सही है और आर गलत है, तो ये सी है। अगर ये व्याख्या कर रहा होता तो उत्पादन प्रणाली को केंद्र माना है, उत्पादन के साधनों पे कब्जा होगा, वही मुखिया होगा, ऐसी अगर बातें होती तो हम कहते ये व्याख्या कर रहा है। लेकिन ये एक वाक्य है जो व्याख्या भी नहीं कर रहा और गलत भी है। ये हेगल के संदर्भ में तो सही है, लेकिन मार्क्स के संदर्भ में सही नहीं है ये। तो ए सही है और आर गलत है।
तो ये हमने एक और ईश्वर की चर्चा की जिसका नाम है कार्ल मार्क्स। गरीबों का, किसानों का, मजदूरों का मसीहा कार्ल मार्क्स। आप भी मसीहा से कम नहीं हैं जो मनोयोग पूर्वक जिन्होंने कार्ल मार्क्स को सुना। आपका तहे दिल से धन्यवाद। कल जो मैं चर्चा करूंगा आपसे, तो कल मैं आपसे जो मुख्य भारतीय विचारक हैं उनकी चर्चा करूंगा, प्रमुख भारतीय विचारक। और इस चर्चा के साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि आप जो पीडीएफ हैं वो आपको मिल जाएगी आज। पीडीएफ मिल जाएगी आपको kalam academy के टेलीग्राम चैनल के ऊपर। kalam academy आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगी, या political science with doctor Beniwal है, वहाँ भी उस टेलीग्राम चैनल पे भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो धन्यवाद, आप सतत रूप लगातार रूप से मेरे साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप भोजन भोजन करो और फिर पढ़ाई शुरू कर दो आप। गुड लक, थैंक यू। आपके सुझाव मैं देख लेता हूँ, बाद में देख लूँगा क्या दिए थे। अच्छा, आपने बहुत बहुत धन्यवाद और ये बोला, चलिए चलिए आपका भी धन्यवाद। पीडीएफ जल्दी उपलब्ध करवा देंगे आप। Thank you, thank you very much, good luck.